हाय एवरीवन, मेरा नाम PRATIK JAGATI और आज हम कंटिन्यू करेंगे financial instruments का रिवीजन। ऑलमोस्ट मैक्सिमम पोर्शन हमने पिछले फर्स्ट रिवीजन वीडियो के अंदर कवर अप कर लिया था, जो कि यूट्यूब में ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वहां से देख सकते हैं, जहां पर हमने यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 4 यानी मेनली सारे पार्ट्स हमने कवर अप कर लिए थे एंड साथ ही साथ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी वहां पर कवर अप हो चुका था। सो, अभी हम यहाँ पर आगे का फर्दर जो मिसलेनियस जो भी पेंडिंग बचा वो वो डिस्कस करेंगे और सबसे पहले भी हम डिस्कस करेंगे recognition and derecognition of financial assets and financial liabilities, इससे रिलेटेड हम डिस्कशन करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले जो टॉपिक हमें डिस्कस करना है, सबसे पहले जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे that is what regular way purchase and sale of financial assets. काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक है एंड ये आपको आना चाहिए अच्छी तरीके से। यहाँ पर हम ट्रेड डेट अकाउंटिंग और सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग की भी बातचीत हम यहाँ पर करेंगे अभी। तो चलिए हम समझते हैं regular way purchase and sale of financial assets. ये समझाने से पहले मैं आपको एक लॉजिक देना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिए मेरी बात। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आज ही आपसे शेयर्स खरीदता हूँ और आपको पैसे भले आज ना दूं, पैसे बाद में फ्यूचर में दूंगा। आज अगर मैं शेयर्स आपसे खरीदता हूँ तो मतलब कोई आपका ये डेरिवेटिव नहीं, नॉन डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है, सिंपल सी बात है। लेकिन सोचिए ना, मैं अगर आपसे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ या फिर मैं आपको ये कहता हूँ कि मैं आपसे शेयर्स आज नहीं खरीदूंगा, मैं आपसे शेयर्स 3 दिन के बाद खरीदूंगा या फिर 1 महीने के बाद खरीदूंगा या फिर 2 महीने के बाद खरीदूंगा, यानी कॉन्ट्रैक्ट आज नहीं हो रहा है, है ना, कॉन्ट्रैक्ट आज, सॉरी कॉन्ट्रैक्ट आज हो रहा है पर एग्जीक्यूशन आज नहीं हो रहा है, एग्जीक्यूशन लेटर ऑन हो रहा है। तो ऐसा सिचुएशन में हम क्या कहते हैं, ये तो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है। हाँ, नॉन फाइनेंशियल आइटम होता तो बात अलग है। यहाँ पर ऐसी भी regular way purchase and sale में हम फाइनेंशियल एसेट्स की बात करें, हम नॉन फाइनेंशियल की बात नहीं करें, फाइनेंशियल एसेट्स की ही बात करें, that is आपका only financial assets, non financial की बात ही नहीं हो रही यहाँ पर। तो यहाँ पर मुझे ये आपको समझाना है कि अगर मान लीजिए जनरल हम कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं जहां पर आपका एग्जीक्यूशन का कॉन्ट्रैक्ट का बाद में लेटर ऑन होता है, तो हम उसे डेरिवेटिव मानते हैं। हम मानते हैं कि हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया, जो भी ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट किया, जो भी किया, हम उसे क्या मानते हैं, डेरिवेटिव मान ले मानते हैं। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट किया है कि मैं आपसे शेयर्स खरीदूंगा, आज नहीं 2 दिन के बाद शेयर्स खरीदूंगा। कब खरीदूंगा? 2 दिन के बाद शेयर्स खरीदूंगा और आपको पैसा दिया जाएगा, जो भी फिक्स प्राइस दिया जाएगा। तो शेयर्स का प्राइस में तो चेंज आएगा, है ना, तो अंडरलाइंग है वो, है ना, और आज तो पैसा दिया नहीं जाएगा, पैसा भी 2 दिन के बाद दिया जाएगा। तो हम ऐसा सिचुएशन में हम कहते हैं कि ये तो अंडरलाइंग पे चेंज होने पर आपका कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यू चेंज होगा, आज इनिशियल इन्वेस्टमेंट कुछ है नहीं, सेटल फ्यूचर डेट में होगा, 2 दिन के बाद होगा, 3 दिन के बाद होगा, आप उसे डेरिवेटिव मान लोगे। बट कुछ कुछ ऐसे सिचुएशंस होते हैं जहां पर आपको लगेगा कि वो डेरिवेटिव है, बट उसे डेरिवेटिव माना नहीं जाएगा। ये क्यों होता है? आप देखिएगा जो स्टॉक एक्सचेंज होते हैं, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात करूं, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की बात करूं, बहुत सारे स्टॉक एक्सचेंजेस रहते हैं जहां पर अगर मान लीजिए मैं अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट खरीदता हूं, सॉरी मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट करता हूं ना शेयर्स या कुछ भी खरीदने का, तो उस कॉन्ट्रैक्ट का execution T plus two days, T plus seven days, T plus five days, यानी उसका एग्जीक्यूशन आज नहीं होता है, 2 दिन के बाद, 5 दिन के बाद, 7 दिन के बाद होता है। वो डिपेंड करता है कि वहां पर क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस है, उसके अकॉर्डिंगली जो एक्सचेंज का रूल्स एंड रेगुलेशन होता है उसके हिसाब से वो लेटर ऑन एग्जीक्यूट होता है। तो जैसे मान लीजिए for example thirtieth of March को थर्टी ऑफ मार्च को मैंने रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज से मैंने 500 शेयर्स खरीदे फॉर रुपीज फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में 500 शेयर्स खरीदे, बट उसका जो सेटलमेंट होना है वो टी प्लस टू डेज में होना है। मतलब टी प्लस टू डेज में सेटलमेंट होने का मतलब क्या है कि मुझे आज पैसे देने नहीं और नहीं मुझे आज पैसे मिलेंगे, सॉरी मुझे आज पैसे नहीं देने और नहीं मुझे आज शेयर्स मिलेंगे। ये सारा काम होगा टू डेज के बाद, टी प्लस टू डेज के बाद। अब मान लीजिए थर्टी ऑफ मार्च को मैंने किया तो इसका सारा एग्जीक्यूशन फर्स्ट ऑफ अप्रैल या सेकेंड ऑफ अप्रैल को होगा, यानी थर्टी फर्स्ट मार्च को तो बीच में आपका रिपोर्टिंग पीरियड एंड आ गया ना। तो अगर आप यहाँ पर, अ, डेरिवेटिव अकाउंटिंग करोगे तो ऐसा सिचुएशन में आप क्या करते हैं, आप डेरिवेटिव अकाउंटिंग करने पर आपको थर्टी फर्स्ट मार्च को पोटेंशियली जो भी फेवरेबल या अनफेवरेबल सिचुएशन है उसका आप डेरिवेटिव अकाउंटिंग करते हैं। फिर बाद में अल्टीमेटली फर्स्ट ऑफ अप्रैल या सेकंड ऑफ अप्रैल को जब आपका फाइनेंशियल एसेट्स रियल में मेरे पास आता तब मैं उसका रिकॉग्निशन करता। तो लेकिन आप खुद सोचिए यहाँ पर क्या मैं कोई सट्टा खेल रहा हूं, मैं तो रियल में स्टॉक एक्सचेंज से शेयर तो खरीद रहा हूं। अब स्टॉक एक्सचेंज वाले की रूल्स एंड रेगुलेशन है जिसके तहत मुझे आज शेयर्स नहीं मिलेंगे, मुझे शेयर्स मिलेंगे दो दिन के बाद। तो क्या मैं सट्टा लगा रहा हूं क्या पर? नहीं, मैं सट्टा नहीं लगा रहा यहाँ पर। ये उपाय नहीं, रेगुलर नॉर्म्स है, यहाँ पर ऐसे ही होता है, T plus two days, T plus five days, T plus seven days में सेटलमेंट होता है। तो आप खुद सोचिए क्या यहाँ पर हमें डेरिवेटिव अकाउंटिंग लगाना चाहिए? नहीं, हमें डेरिवेटिव अकाउंटिंग नहीं लगाना चाहिए। तो वही स्टैंडर्ड हमें कहता है, वो कहता है कि अगर आपका regular way purchase and sale है, जहां पर आप रेगुलेशन के तहत आपका जो विद इन टाइम फ्रेम जो रहता है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज का रेगुलेशन के तहत उसी टाइम फ्रेम में आप सेटलमेंट करवा रहे हो, तो हम उसे डेरिवेटिव्स नहीं मानेंगे। ये ओवरराइड कर देगा डेरिवेटिव्स का जो कंसेप्ट है उसे ओवरराइड कर देगा। हालांकि आपको दिखेगा कि यहाँ पर तो डेरिवेटिव्स का पूरा डेफिनेशन मीट हो रहा है, पर उसके बावजूद भी आप उसे डेरिवेटिव नहीं मान सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एंटिटी की कोई गलती नहीं है, मेरी कोई गलती नहीं है, मैं तो आज ही शेयर्स की डिलीवरी ले लूं, मैं तो आज ही पैसे देने को रेडी हूं, पर स्टॉक एक्सचेंज के नियम कानून है जहां पर वो दो दिन के बाद ही हमें डिलीवरी देंगे और दो दिन के बाद ही वो हमसे पैसे लेंगे। तो एक तरह से देखा जाए तो ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बन गया। जब फ्यूचर में ही सारा सेटलमेंट वगैरह होना, फ्यूचर में पैसा जाना है, तो आपको लगेगा ये तो डेरिवेटिव है, पर ये डेरिवेटिव नहीं। क्यों? क्योंकि मैं मन मर्जी से नहीं कर रहा ये, है ना, और मैं ये रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में ही कर रहा हूँ एंड वहां का ये रूल्स है, वहां का ये नॉर्म्स है, वहां का ये रेगुलेशन है। हाँ, अगर मान लीजिए मैं ब्रोकर के साथ कर रहा हूँ, रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में नहीं कर रहा, मैं वहां के ब्रोकर के साथ कर रहा हूँ और जो विद इन टाइम फ्रेम में जनरली स्टॉक एक्सचेंज में सेटलमेंट होता है वो टाइम फ्रेम में नहीं हो रहा, तब तो फिर मतलब सिंपल सी बात है सट्टाबाजी हो रहा है, तब तो सिंपल सी बात है सट्टाबाजी हो रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, आपको मैं पढ़ा रहा हूँ यहाँ पर, एक बार ध्यान से सुनिए, फिर एग्जाम्पल के साथ अच्छे से समझाऊंगा मैं आपको। देखिए, regular way purchase and sale of financial assets, a purchase और सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट की बात हो रही है under a contract whose term requires delivery of asset within time frame established by regulation, यानी रेगुलेशन ने जो टाइम फ्रेम एस्टैब्लिश किया है उसी टाइम फ्रेम के अंदर, यानी जो भी कन्वेंशन या रेगुलेशन के तहत जो टाइम फ्रेम एस्टैब्लिश किया गया उसी के अंदर ही मुझे शेयर्स मिलेगा, और ये रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज से, यानी जब मैं कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूँ और उनके टाइम फ्रेम के हिसाब से मुझे यहाँ पर डिलीवरी मिलने वाला है, तो यहाँ पर मेरी कोई गलती नहीं है, इसलिए मैं इसे डेरिवेटिव नहीं मानूंगा। आगे देखिए, it follows that if a contract is entered into with a broker, अगर आप मान लीजिए ब्रोकर से कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हो, है ना, फॉर परचेज और sale of securities which is normally Traded on the Bombay stock exchange, यानी ऐसे सिक्योरिटीज मैं खरीद रहा हूं ब्रोकर से जो कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में भी ट्रेड हो रहे, with a settlement period that differs from the norms mention. मतलब कहने का मतलब, मान लीजिए आप ब्रोकर हो, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के आप ब्रोकर हो, अब जो शेयर्स में आप ब्रोकर से मैं खरीद रहा हूं, आप ब्रोकर हो मैं आपसे खरीद रहा हूं मैं शेयर्स, तो जो शेयर्स मैं आपसे खरीदता हूं ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, और ये शेयर्स अगर मैं रिकॉग्नाइज बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज से खरीदता हूं तो वहां का नॉर्म्स ये है कि ये टी प्लस फाइव डेज में सेटलमेंट होता है। मतलब अगर आज खरीदूंगा तो फाइव डेज के बाद डिलीवरी मिलेगा और फाइव डेज के बाद मुझे पेमेंट करना है। तो ब्रोकर के साथ भी अगर यही टर्म्स एंड कंडीशन में मैं खरीद रहा हूं तो माना जाएगा जी हाँ मैं रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज से ही खरीद रहा हूं, और हम इसे regular way purchase and sale मानते हुए डेरिवेटिव अकाउंटिंग नहीं करेंगे, जो कि मैं सिखा दूंगा आगे नीचे आपको अकाउंटिंग। लेकिन सोचिए ना, मैं ब्रोकर के साथ कर रहा हूं पर वहां पर टी प्लस फाइव डेज का सेटलमेंट नहीं हो रहा है, टी प्लस टेन डेज यानी कोई अदर दिन जो रेगुलर नॉर्म्स है उसके अलावा किसी और पीरियड का सेटलमेंट हो रहा है यहाँ पर, तब तो फिर सीधी सी बात ये सट्टाबाजी हो रहा है। यानी कहने का मतलब ये जो टाइम फ्रेम में रेगुलेशन यानी कन्वेंशन, जो टाइम फ्रेम में Bombay stock exchange, national stock exchange जो टाइम फ्रेम रखता है उसी टाइम फ्रेम के अंदर अगर आप कर रहे हो तो मतलब आप यहाँ पर जेन्युइन हो, और ऐसा सिचुएशन में डेरिवेटिव अकाउंटिंग करने की कोई आवश्यकता, कोई जरूरत नहीं है। और अगर आप रेगुलर वे ट्रांजेक्शन करते हो तो ऐसा सिचुएशन में दो मेथड आपको अलाउ किया जाता है, that is one trade date accounting and दूसरा वर्ड सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग। तो इन दोनों में से कोई भी आपके पास चॉइस है, एंटिटी के पास चॉइस है, इन दोनों में से कोई भी अकाउंटिंग वो कर सकता है, जो कि मैं आपको सिखा दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं। तो मैंने एक बार आपको आइडिया दिया, मैंने आपको हिंट दिया कि regular way purchase and sale कैसे वर्क करता है। अब मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगा आपको, मैं अब मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा। अब ध्यान से देखिए, एग्जांपल पे हम आ जाते हैं, एग्जांपल मैं अच्छे से आपको समझाऊंगा। मैं वापस से एक बार फाइनल टच देना चाहता हूं क्योंकि मुझे फील हो रहा है आपको थोड़ा सा कम समझ आया, तो मैं वापस से आपको फाइनल टच देना चाहता हूं कि मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर अब मजबूरी में आपका फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, जहां पर मेरी कोई इच्छा नहीं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करने की, मजबूरी में फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, क्यों? क्योंकि ये रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज का नियम कानून है कि वो आपको सेम डे डिलीवरी नहीं देते, सेम डे आपसे पैसा नहीं लेते, वो आपसे दो दिन पांच दिन जो भी उनका नियम है उस नियम के तहत वो आपसे बाद में ही पैसा लेंगे, बाद में डिलीवरी देंगे। तो यहाँ पर कोई फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रहा है, ये नियम के तहत हमें वेटिंग करना पड़ रहा है, इसलिए हम इसे डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट नहीं मानते हैं और हम इसका लगाते क्या, रेगुलर वे परचेज के तहत हम इसे ट्रेड डेट अकाउंटिंग करेंगे या सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग करेंगे। तो यहां पर मैं इस क्वेश्चन में आपको क्या करूंगा, पहले मैं डेरिवेटिव अकाउंटिंग आपको समझाऊंगा कि मान लो अगर ये regular way purchase and sale नहीं होता तो ऐसा सिचुएशन में आपका क्या अकाउंटिंग होता, और regular way purchase and sale होने की वजह से आप क्या अकाउंटिंग करोगे, ये मैं अच्छे से आपको समझाऊंगा। तो चलिए मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, अच्छे से बने रहिए। देखिए, on thirty March two thousand twenty an entity enters into an agreement to purchase a financial assets for rupees thousand which is the fair value on that date. यानी मैं एंटिटी हूं, मैंने एक कॉन्ट्रैक्ट किया है थर्टीथ मार्च को, मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया थर्टीथ मार्च को खरीदने का एक financial assets for rupees thousand which is the fair value on that date.
On balance sheet date that is thirty first March two thousand twenty, balance sheet date आ गया बीच में थर्टी फर्स्ट मार्च, उस दिन फेयर वैल्यू वन थाउजेंड ट्वेंटी है, and on settlement date that is two four two thousand twenty fair value आपका वन थाउजेंड थर्टी। तो देखिए ना, थर्टीथ मार्च को कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है, थर्टीथ मार्च को कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है, लेकिन आपका सेटलमेंट कब हो रहा है, सेकंड अप्रैल को, यानी फॉरवर्ड डेट में सेटलमेंट हो रहा है। फॉरवर्ड डेट में मुझे फाइनेंशियल एसेट्स मिलेगा और फॉरवर्ड डेट में मैं आपको पैसा दूंगा। तो डेरिवेटिव्स का डेफिनेशन फिर से देख लिया, मैं मीट कर रहा है, क्यों? क्योंकि मैं जो आपसे फाइनेंशियल एसेट्स खरीदूंगा ऑब्वियसली बात है उसका फेयर वैल्यू चेंज हो रहा है, तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट का फेयर वैल्यू चेंज होते रहेगा, है ना, in response to change in underlying. Underlying यहाँ पर क्या, जो फाइनेंशियल एसेट्स खरीद रहा हूं उसका फेयर वैल्यू में चेंज होना है ना, ये आपका चेंज हो रहा है, पहली बात। दूसरा चीज, ये आपका जो है यहाँ पर इनिशियल इन्वेस्टमेंट मेरा थर्टीथ मार्च को कुछ भी नहीं लग रहा है, मेरा जो भी पैसा लगे वो सेकंड अप्रैल को लगे, यानी फ्यूचर डेट में पैसा लगेगा, अभी इनिशियल इन्वेस्टमेंट कुछ नहीं लग रहा है। और तीसरा, ये सेटल्ड होगा फ्यूचर डेट में, यानी सेकंड अप्रैल को सेटल्ड होगा, आज नहीं होने वाला। आज नहीं मुझे शेयर्स मिलेंगे, आज नहीं मुझे पैसे देने। तो आप बोलोगे सर ये डेरिवेटिव्स का अकाउंटिंग को मीट कर रहा है, लेकिन सुनिए मेरी बात, मान लीजिए अगर आप ये कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज से, और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का नियम है, कानून है कि अगर आप थर्टीथ मार्च को कॉन्ट्रैक्ट करते हो तो वो आपको टी प्लस टू डेज यानी दो दिन के बाद ही वो आपको डिलीवरी देंगे, दो दिन के बाद ही वो आपके अकाउंट से पैसा काटेंगे। तो यहाँ पर मेरी कोई गलती नहीं है, ये तो उनका नियम कानून है, मैं कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना चाहता फॉरवर्ड, तो यहाँ पर मेरी कोई गलती है नहीं है। अगर मेरी कोई गलती नहीं तो मतलब मैं इसे डेरिवेटिव नहीं मानूंगा, मैं regular way purchase and sale के तहत ट्रेड डेट अकाउंटिंग या फिर सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग करूंगा। तो अब मैं आपको समझाने को जा रहा हूं कि मान लीजिए अगर ये रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज से कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया हुआ है या फिर उनका नॉर्म्स को मीट नहीं कर रहा है, तब तो आप क्या करते हैं, डेरिवेटिव अकाउंटिंग करते हैं। और डेरिवेटिव अकाउंटिंग करने का मतलब क्या है, यहाँ पर आप देखोगे थर्टीथ मार्च को जिस दिन आपने कॉन्ट्रैक्ट किया उस दिन क्या इसका फेयर वैल्यू कुछ है, हमने देखा इस दिन इसका फेयर वैल्यू नील है, कुछ पैसा भी देना नहीं पड़ रहा है। तो थर्टीथ मार्च को आप देख सकते हो हमारा एंट्री कुछ भी नहीं होगा, नो एंट्री, थर्टीथ मार्च को एंट्री कुछ नहीं होने वाला। अब नेक्स्ट आएगा थर्टी फर्स्ट मार्च, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को हमें फेयर वैल्यू देखना होता है और जो भी फेयर वैल्यू आपका गेन या लॉस होता है वो हम डेरिवेटिव प्रॉफिट दिखाते हैं, है ना। यहाँ पर पोटेंशियली फेवरेबल या अनफेवरेबल हम देखते हैं। तो देखिए थर्टी फर्स्ट मार्च को मैंने क्या देखा कि इस फाइनेंशियल एसेट्स का फेयर वैल्यू वन थाउजेंड ट्वेंटी हो गया, तो मैंने तो कॉन्ट्रैक्ट कर रखा थाउजेंड में खरीदने का, पर आज हो गया थर्टी फर्स्ट मार्च को वन थाउजेंड ट्वेंटी। तो अगर मैं डेरिवेटिव अकाउंटिंग अप्लाई करता, अगर ये regular way purchase and sale का किस्सा नहीं होता, है ना, तो ऐसा सिचुएशन में डेरिवेटिव अकाउंटिंग करने पर मैं थर्टी फर्स्ट मार्च को कहता मेरा ट्वेंटी रुपीज फेवरेबल है, क्योंकि मैंने कॉन्ट्रैक्ट खरीद रखा है थाउजेंड में खरीदने का, आज उसका प्राइस वन थाउजेंड ट्वेंटी हो गया, तो मैं ट्वेंटी प्रॉफिट में हूं। और ट्वेंटी अगर मैं प्रॉफिट में हूं, मैं एंट्री क्या दिखाऊंगा, डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट्स, पैसे आए थोड़े ना, मैं एक एसेट्स क्रिएट करूंगा, derivative financial assets twenty rupees to profit and loss दिखा दूंगा, यानी मेरा थर्टी फर्स्ट मार्च को एंट्री ये रहा, derivative financial assets twenty to profit and loss twenty दिखा दूंगा, बात खत्म। अब आगे, अब आगे क्या होगा, सेटलमेंट डेट। सेटलमेंट डेट कब आ गया, सेकंड अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी। इस सेटलमेंट डेट पे फेयर वैल्यू कितना हो गया, वन थाउजेंड थर्टी का हो गया।
तो देखिए ना 1020 से 1030 हो गया, यानी और टेन रुपीज का फायदा हो गया आपका। तो टेन रुपीज का जो मेरा फायदा हो गया वो मैं क्या दिखाऊंगा, derivative financial assets ten to profit and loss. सबसे पहले तो मैं ये दिखा दूंगा फायदा, फायदा यानी एसेट्स क्रिएट हुआ टू प्रॉफिट एंड लॉस, यानी देखा जाए तो मेरा डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट्स एक ट्वेंटी का क्रिएट हो गया, एक डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट्स थर्टी का क्रिएट हो गया। और मैं ये कह सकता हूं मेरा बैलेंस शीट कैसा दिख रहा होगा, मेरे बैलेंस शीट में इधर डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट्स थर्टी का दिख रहा है और इधर पीएल में फायदा थर्टी का दिख रहा है। ये मेरा बैलेंस शीट ऐसा अभी फिलहाल दिख रहा है। समझ में आया? अब हम क्या करेंगे, अब क्या थर्टी फर्स्ट मार्च को मैं डिलीवरी मिल जाएगा? जी हाँ, हमें डिलीवरी मिल जाएगा। क्या मिलेगा? फाइनेंशियल एसेट्स मिलेगा। आपको पता है अगर अब थर्टी फर्स्ट मार्च को जब मुझे डिलीवरी मिल गया, अब थर्टी फर्स्ट मार्च को तो मैं फाइनेंशियल एसेट्स रिकॉर्ड कर सकता हूं। और आपको पता होगा हम फाइनेंशियल एसेट्स को इनिशियली रिकॉर्ड करते हैं एट व्हाट फेयर वैल्यू. हम फाइनेंशियल एसेट्स को इनिशियली रिकॉर्ड करेंगे एट फेयर वैल्यू। तो मेरा नया नया पहली पहली बार सेकंड अप्रैल को फाइनेंशियल एसेट्स रिकॉग्नाइज होगा किसमें? फेयर वैल्यू में। कितना? थाउजेंड थर्टी में रिकॉग्नाइज होगा, आज का डेट का फेयर वैल्यू, तो थाउजेंड थर्टी में रिकॉग्नाइज होगा। अब मेरी बात सुनिए, क्या पैसे मुझे ब्रोकर को या जिससे भी मैंने खरीदे उसे पैसे मुझे क्या वन थाउजेंड थर्टी देना? नहीं, उसे तो मुझे पैसे देने थाउजेंड रुपीज से, क्योंकि मैंने थाउजेंड में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा हुआ है। मान लीजिए आपसे मैंने थर्टी मार्च को कॉन्ट्रैक्ट कर, करा है कि थाउजेंड रुपीज में खरीदूंगा, तो आपको पैसे कितने चुकाने पड़ेंगे? थाउजेंड ही ना। तो मान लीजिए आज मैं आपको पैसे दे दूंगा, तो आज मैं अगर आपको पैसे दूंगा तो कितने दूंगा? थाउजेंड रुपीज से तो दूंगा मैं आपको। और थर्टी रुपीज का क्या हुआ फायदा? अरे वो फायदा तो ऑलरेडी दिखा दिया हमने, ये देखिए पीएल में ट्वेंटी, पीएल में टेन, ऑलरेडी फायदा दिखा के हमने एसेट क्रिएट कर दिया ना। तो ये एसेट सब ट्रांसफर हो जाएगा कहां पर? फाइनेंशियल एसेट्स में। ये जो डेरिवेटिव एसेट्स है ये ट्रांसफर हो जाएगा कहां पर? फाइनेंशियल एसेट्स में। और ऑलरेडी हमने ट्रांसफर कर दिया है, थाउजेंड की जगह थाउजेंड थर्टी दिखा के ऑलरेडी ट्रांसफर कर दिया। मतलब अब जो आपका डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट्स क्रेडिट किया हुआ था, सॉरी डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट जो आपका डेबिट किया हुआ था, अब वो क्रेडिट हो जाएगा, अब रिवर्स कर दोगे। यानी कहने का मतलब ये, in case of derivative derivative accounting, जब जब जिस पीरियड में आपका प्रॉफिट होगा उस पीरियड में आप पीएल में दिखाओगे, डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट्स क्रिएट कर दोगे। बाद में जब बारी आएगी फाइनेंशियल एसेट्स दिखाने की, तो इनिशियली फाइनेंशियल एसेट्स को आप थाउजेंड थर्टी में दिखाओगे। कब? आज के दिन डिलीवरी हुआ है, सेकंड ऑफ अप्रैल को आज के दिन डिलीवरी हुआ है, तो आज ही के दिन तो फाइनेंशियल एसेट दिखाओगे थाउजेंड थर्टी का। एग्रीड दिखाया, थाउजेंड पैसा देना और थर्टी रुपीज मेरा डीएफए रिवर्स हो जाएगा मेरा। तो अब सुनिए मेरी बात, तो आप यहां पर देखिए क्या हमने यहां पर थर्टीथ मार्च को, हमने थर्टीथ मार्च को फाइनेंशियल एसेट्स को रिकॉर्ड किया? नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि आज तो हमारे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, अगर हम डेरिवेटिव लगाए तो, अगर हम डेरिवेटिव लगाए तो आज तो हमारा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है। हम जब रियल में हमारे पास फाइनेंशियल एसेट्स आएगा कब? सेकंड ऑफ अप्रैल को, तभी तो हम फाइनेंशियल एसेट्स दिखाएंगे। तो आज के दिन फाइनेंशियल एसेट देखेगा। अब जैसे मैंने आपको समझाया था ऑलरेडी पहले कि जब हम पहली पहली बार फाइनेंशियल एसेट्स रिकॉग्नाइज करते हैं तो हम रिकॉग्नाइज करते हैं एट व्हाट फेयर वैल्यू, और सबसेक्वेंटली आगे जाके at the end of each reporting period आगे जाके हम उस पर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड भी लगा सकते हैं, एफबीटीओसीआई भी लगा सकते हैं, एफबीटीपीएल भी लगा सकते हैं, है ना। फाइनेंशियल एसेट्स में सबसेक्वेंटली तो हम तीन में से एक ही लगाते हैं, मैंने आपको ऑलरेडी सिखाया हुआ पहले। और वो डिपेंड करेगा बिजनेस मॉडल। अगर solely payment of principal interest है और मेरा नियत मैच्योरिटी तक होल्ड करने का, मैं एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाऊंगा। अगर मेरा नियत दोनों है, solely payment of principal interest और साथ ही साथ मेरा नियत है मैच्योरिटी तक होल्ड करने का मौका मिलेगा तो अपनी गर्लफ्रेंड बदल सकता हूँ, याद आया कुछ, है ना, तो मौका मिला तो मैं बेच भी दूंगा, तो डेट मीन्स व्हाट, एफबीटीओसीआई। और अगर मान लीजिए ऐसा कुछ नहीं है तो लास्ट में बचा क्या, एफबीटीपीएल। तो अब जाके, अब जाके ये आपका फाइनेंशियल एसेट्स 1030 रिकॉग्नाइज हो गया सेकंड अप्रैल को। अब आगे जाके हम क्या करेंगे, हाँ या इस दिन, इस दिन हम डिसाइड कर लेंगे, डिसाइड तो हम इनिशियल रिकॉग्निशन में कर लेंगे आज के दिन हमें कौन सा मेथड लगाना है, एमोर्टाइज कॉस्ट, एफबीटीओसीआई या एफबीटीपीएल, हमें कौन सा लगाना है, हम ये डिसाइड कर लेंगे। अब आगे जाके थर्टी फर्स्ट मार्च को हम वही अप्लाई करेंगे। तो आपको ये देखिए, मैंने यहाँ पर आपको लिखा हुआ है, आप सेकंड अप्रैल 2020 को आपने फाइनेंशियल एसेट्स दिखा दिया, इसी दिन आप क्लासीफाई करोगे इसे एस एमोर्टाइज कॉस्ट या फिर एफबीटीओसीआई या फिर एफबीटीपीएल एज अप्रोप्रिएट, जो आपका कंडीशन सेटिस्फाई होता है उसके अकॉर्डिंगली। तो देखिए ना, मतलब कहने का मतलब मैं आपको ये समझाना चाहता था कि अगर ये डेरिवेटिव अकाउंटिंग होता तो जब तक फाइनेंशियल एसेट्स का डिलीवरी नहीं होता तब तक मैं उसे डेरिवेटिव अकाउंटिंग करता। उसके बाद जब सेकेंड अप्रैल को फाइनेंशियल एसेट्स आपका रिसीव होगा तब आप क्या करोगे, उसमें एफबीटीपीएल, एफबीटीओसीआई या फिर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाओगे। ये आपको देखना है। लेकिन आपको पता है, अगर मान लीजिए ये केस होता आपका नॉन डेरिवेटिव का, कब ये केस होता जहां पर आप मजबूरी में ऐसा कर रहे हो, अगर ये डेरिवेटिव नहीं होता मतलब आप मजबूरी में ऐसा कर रहे हो क्योंकि रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज का ये नियम कानून है जिसके चलते आपकी मजबूरी है कि आपको फॉरवर्ड फ्यूचर में ही ये T plus two days, T plus five days, जो भी आपका नियम कानून है उसके हिसाब से फ्यूचर में सेटलमेंट होगा। तो उसे फिर हम regular way purchase and sale मानते हुए हम क्या करेंगे, उसका एदर ट्रेड डेट अकाउंटिंग कर सकते हैं। और ट्रेड डेट अकाउंटिंग अगर आप करोगे ना तो आपको पता है क्या फायदा मिल रहा है। आप वेरी बिगिनिंग थर्टी फर्स्ट मार्च को ही आप या तो एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाइए या एफबीटीओसीआई लगाइए या फिर एफबीटीपी लगाइए। यानी कहने का मतलब ये कि अगर हम रेगुलर वे परचेस माने तो ऐसा सिचुएशन में from the very first day thirtieth March को ही मान लिया जाएगा कि ये फाइनेंशियल एसेट्स ही है, ये डेरिवेटिव नहीं है। और थर्टीथ मार्च को ही आप इसे क्लासीफाई करोगे कि ये एमोर्टाइज कॉस्ट है कि ये आपका एफबीटीपीएल है कि आपका एफबीटीओसी है। क्यों? क्योंकि हम थर्टीथ मार्च को ही मान लेंगे कि हमने शेयर्स खरीद लिए, बस डिलीवरी बाद में हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये कंपनी का नॉर्म्स है, सॉरी ये स्टॉक एक्सचेंज का नॉर्म्स है जिसके चलते डिलीवरी बाद में हो रहा है। तो इसलिए आप देखिए इन केस ऑफ डेरिवेटिव, मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको समझा रहा हूं, इन केस ऑफ डेरिवेटिव हम इनिशियली नहीं मानते इसे फाइनेंशियल एसेट्स, हम इनिशियली डेरिवेटिव अकाउंटिंग ही करते हैं। हम बाद में जब डिलीवरी रियल में होता है तब हम उसे फाइनेंशियल एसेट्स मानते हैं और तब हम उसका क्लासिफिकेशन करते हैं एमोर्टाइज, एफबीटीपीएल या एफबीटीओ से। पर अगर रेगुलर पे वे परचेस होता है तो आपको फायदा क्या मिल रहा है, मतलब एंटिटी को ये फायदा मिल रहा है कि एंटिटी को इसे डेरिवेटिव अकाउंटिंग करने की कोई आवश्यकता नहीं है। एंटिटी शुरुआत से ही एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड, एफबीटीओसीआई या फिर एफबीटीपीएल दिखा सकता है शुरुआत से। तो यहां पर आप देखिए, अब मैं आपको समझाने को जा रहा हूं क्या कि अगर रेगुलर वे परचेस होगा तो हम क्या करते। तो आप देखिए रेगुलर वे परचेस के केस में आप देखिए थाउजेंड रुपीस में आपने कॉन्ट्रैक्ट करा है खरीदने का, मैंने आपसे कॉन्ट्रैक्ट करा है थाउजेंड रुपीस में खरीदने का फाइनेंशियल एसेट्स, है ना। डिलीवरी नहीं मिला उसमें मेरी क्या गलती, वो तो नियम कानून है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज का, वो बाद में देते, मेरी कोई गलती नहीं। तो मैं आज के दिन फाइनेंशियल एसेट्स रिकॉग्नाइज कर दूंगा एट व्हाट फेयर वैल्यू। आज के डेट का फेयर वैल्यू कितना है, थाउजेंड रुपीस में कॉन्ट्रैक्ट है, थाउजेंड फेयर वैल्यू है। तो आज ही मैं फाइनेंशियल एसेट्स को थाउजेंड रुपीस में रिकॉग्नाइज कर दूंगा। क्या मैंने पैसे आज दे दिए? नहीं दिए मैंने पैसे, मेरे पैसे तो बाद में दो तारीख को कटेंगे।
फ्यूचर में पैसे कटेंगे तो ठीक है, पेबल दिखा दूंगा, लाइबिलिटी दिखा दूंगा। तो इसलिए आप देखिए in case of trade date accounting, जहां हम पहले कोई एंट्री ही पास नहीं करते थे थर्टी मार्च को, अब देखिए डेरिवेटिव में तो कोई एंट्री हमने पास नहीं किया था, यहां पर ट्रेड डेट अकाउंटिंग की मदद से हम थर्टी मार्च को एंट्री पास करें क्या, financial assets account debit thousand to payable thousand. अब ये इनिशियल रिकॉग्निशन तो मैंने आपको कहा था, इनिशियली जब पहली पहली बार फाइनेंशियल एसेट्स का जन्म होता है तब हम फेयर वैल्यू देखते हैं, हम एमोटाइज एफबीटीपीएल एफबीटीओ से नहीं देखते। तो भले आप एमोटाइज कॉस्ट मेथड लगाइए, भले आप एफबीटीओ से लगाइए, एंट्री सेम हो रहा है, भले आप एफबीटीपी लगाइए, देखिए एंट्री सेम हो रहा है, फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल, यानी यहाँ पर भी financial assets to payable thousand है, यहाँ पर भी financial assets to payable thousand है, और यहाँ पर भी financial assets to payable thousand है। ये मैंने आपको समझाया। तो चलिए ये आपको समझ में आया। अब आगे जाके, अब आगे थर्टी फर्स्ट मार्च आएगा। अब हमें पता है थर्टी फर्स्ट मार्च को हम फाइनेंशियल एसेट्स को सब्सिक्वेंटली रीमेजर करते भी है और नहीं भी करते। अगर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाओगे तो फेयर वैल्यू चेंजेस हम कंसीडर नहीं करते। अगर एफबीटी पे लगाओगे तो जो भी फेयर वैल्यू चेंज होगा वो पीएल में जाएगा। अगर आप एफबीटीओसीए लगाओगे तो जो भी फेयर वैल्यू चेंज होगा वो ओसीआई में जाएगा। तो आप सुनिए मेरी बात, जब मैं एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड फॉलो करूंगा तो क्या मुझे फेयर वैल्यू चेंजेस से लेना देना है? नहीं है। तो आप सोचिए थर्टी फर्स्ट मार्च को कोई एंट्री नहीं होगा क्योंकि फेयर वैल्यू चेंज को हम इग्नोर करते हैं। तो यहां पर भले ही आप देखिए, भले ही आपका थर्टी फर्स्ट मार्च को ये थाउजेंड से हो गया थाउजेंड ट्वेंटी, थर्टी फर्स्ट मार्च को थाउजेंड से कितना हो गया, थाउजेंड ट्वेंटी हो गया, लेकिन जबकि हम एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड फॉलो कर रहे हैं इसलिए हमें फेयर वैल्यू चेंज को इग्नोर करना होता है। तो ये आपका थाउजेंड में ही पड़ा रहेगा, थाउजेंड में ही पड़ा रहेगा थर्टी फर्स्ट मार्च को, आपको चेंज को कंसिडर नहीं करना है। और आगे जाके सेटलमेंट डेट पे, आगे जाके सेटलमेंट डेट पे भी आप देखिए फेयर वैल्यू चेंज हुआ वन थाउजेंड थर्टी हो गया, पर मुझे पैसा कितना देना आपको, आप बताइए मुझे आपको पैसे कितने देने हैं? मैंने तो थाउजेंड में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है, मुझे तो आपको पैसे थाउजेंड ही देना है। तो मैं यहां पर पता है एंड में क्या करूंगा, एंड में थाउजेंड रुपीज देना है, ये पेबल था, लाइबिलिटी दिखाया था थाउजेंड का, ये पे कर दूंगा, पेबल को डेबिट कर दूंगा। पहले पेबल क्रेडिट किया था, लाइबिलिटी था, अभी लाइबिलिटी डिस्चार्ज हो रहा है बाय पेमेंट, तो पेबल टू कैश कर दिया। तो आप देखिए यहां पर एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड में जो financial assets initially fair value में जो रिकॉग्नाइज होता वो होगा, आगे जाके सब्सिक्वेंटली फेयर वैल्यू चेंज हम कंसिडर नहीं करते हैं। इंटरेस्ट वगैरह जो चढ़ाना वो चढ़ेगा, अलग बात है, पर आपका इसके अलावा फेयर वैल्यू चेंज कंसिडर नहीं होगा। तो सोचिए ना एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड कितना सिंपल है, शुरुआत में आप फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल दिखा दीजिए, फेयर वैल्यू चेंज तो आपको कोई मतलब होगा नहीं, आप लास्ट में दिखा देंगे पेबल टू कैश, बात खत्म यहां पर। और अगर आप बोलोगे सर इसका बैलेंस शीट भी बताइए ना फटाफट से, तो लीजिए जल्दी जल्दी से बता देता हूं। ये देखिए बैलेंस शीट अगर मैं यहां पर बनाऊं तो आप देखिए मैं इनिशियली दिखा दूंगा फाइनेंशियल एसेट थाउजेंड का, कोई फेयर वैल्यू चेंज कंसिडर नहीं करूंगा, और पेबल दिखा दिया मैंने इधर थाउजेंड का, और फिर बाद में मैं क्या करूंगा, पेमेंट जब कर दूंगा थाउजेंड तो पेबल आपका नील हो जाएगा और कैश से मेरा थाउजेंड रुपीज कम हो जाएगा, बस बात खत्म। इतना ही तो मुझे करना है, सिंपल। तो एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड में क्या फायदा मिला, कुछ फायदा मिला? जी हाँ, ये फायदा मिला मुझे एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड में, यहां पर रेगुलर वे परचेस होने की वजह से मुझे ये फायदा मिला। क्या हो गया?
रुक जाओ। तो स्क्रीन में थोड़ा सा प्रॉब्लम था, अभी सॉर्टेड हो गया सारा चीज। एंड जैसे मैंने आपको समझाया था कि एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाने का क्या फायदा मिला, ये फायदा मिला हमें कि सोचिए ना, हम तो सीधे साधे इंसान, हम तो चाहते थे एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाना, हम तो चाहते थे शेयर ही खरीदना और उसे लंबे समय तक रखना, हमारा तो कोई नियत खराब नहीं था। लेकिन जबकि यहाँ पर अगर सोचो ना, अगर ये नियम नहीं आता तो आप स्टॉक एक्सचेंज का जो टी प्लस टू डेज का नियम है या टी प्लस थ्री डेज का नियम के चलते आप फंस जाते और आपको डेरिवेटिव अकाउंटिंग करना पड़ता। डेरिवेटिव अकाउंटिंग करते तो आप थर्टी फर्स्ट मार्च को प्रॉफिट या लॉस दिखाते आप यहाँ पर। तो ये सारे जंजाल पे, ये सारे झंझट में आप फंस जाते। तो स्टैंडर्ड ने कितना अच्छा काम किया, उन्होंने बोला कि जी नहीं, आप सच्चे इंसान हो, हम आपके साथ नाइंसाफी नहीं करेंगे, हम आपको बोल रहे हैं कि आप डेरिवेटिव अकाउंटिंग मत लगाइए क्योंकि आपकी ये मजबूरी है, आप किसी प्रकार का सट्टा नहीं खेल रहे हो। ये ये और ये उन ऑर्गेनाइजेशन इन स्टॉक एक्सचेंज का नियम है जिसके चलते आपका settlement T plus two days, T plus five days में हो रहा है। हम इसकी कदर करते हैं और हम इसे डेरिवेटिव नहीं मानेंगे। आप क्या कीजिए, शुरुआत से ही एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड लगाइए और थर्टी मार्च को जिस दिन आपने कॉन्ट्रैक्ट किया उसी दिन आप क्या करोगे, फाइनेंशियल एसेट रिकॉर्ड कर लोगे, भले आपको नहीं मिला, मिलेगा ना, क्योंकि ये तो उनका नियम के चलते आपको नहीं मिला। तो आप फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल दिखाइए और बाद में लास्ट में पेबल टू कैश दिखाइए। कोई फेयर वैल्यू का जंजाल नहीं, कोई डेरिवेटिव का जंजाल नहीं, कुछ भी नहीं करना, कोई पीएल वगैरह नहीं है। तो कितना मजा आया ना, काफी मजा आया। तो अब देखिए, अब आगे एफबीटीओसीआई की बात करेंगे। अब मेरी बात सुनिए, हम अभी यहाँ पर क्या करना चाहते हैं, एफबीटीओसीआई अकाउंटिंग करना चाहते हैं। तो पहले समझा देता हूँ। थर्टीथ मार्च को वही फाइनेंशियल एसेट्स हम रिकॉर्ड करेंगे to payable, financial assets to payable हम दिखा देंगे, बात खत्म। फिर आगे थर्टी फर्स्ट मार्च को बैलेंस शीट डेट में इस बारी फेयर वैल्यू से मुझे लेना देना है, मुझे फेयर वैल्यू से मतलब है इस बारी, इस बारी थर्टी फर्स्ट मार्च को मुझे फेयर वैल्यू से मतलब है क्योंकि मैं एफबीटीओसीआई अकाउंटिंग कर रहा हूँ। जो भी फेयर वैल्यू चेंज होगा वो कहाँ जाएगा, ओसीआई में जाएगा। तो आप देखिए ना जरा, थर्टी फर्स्ट मार्च को वैल्यू कितना हो गया, थाउजेंड ट्वेंटी, यानी थाउजेंड से पहुंच गया थाउजेंड ट्वेंटी में, यानी ट्वेंटी रुपीज का फायदा हो गया। तो ये जो एफबीटीओसीआई अकाउंटिंग करोगे तो जो भी फेयर वैल्यू चेंज होगा वो ओसीआई में जाएगा, उसका कॉरेस्पॉन्डिंग इंपैक्ट फाइनेंशियल एसेट्स में पड़ेगा, है ना। ये डेरिवेटिव नहीं है, ये हमने जो नॉर्मल एफबीटीओसी अकाउंटिंग करना सीखा हुआ है पहले से, वो हम कर रहे हैं। तो सबसे हम मेजर कर रहे हैं ओसीआई में, तो आपका फाइनेंशियल एसेट्स ट्वेंटी से बढ़ा, ट्वेंटी से आप बढ़ाओगे क्योंकि फेयर वैल्यू में फाइनेंशियल एसेट्स मेजर होगा आपका। अब थाउजेंड के साथ थाउजेंड ट्वेंटी हो गया फाइनेंशियल एसेट्स और ओसीआई में दिखा दोगे ट्वेंटी रुपीज। एंड फिर बाद में सेकेंड अप्रैल को सेटलमेंट डेट पे, सेकेंड अप्रैल को आपको पैसे कितने देने हैं, जो पेबल है ना आपका ये थाउजेंड, थाउजेंड ही तो पैसे देने हैं। अरे फेयर वैल्यू चेंज हो गया तो पैसे तो हम थाउजेंड ही देंगे, उसमें तो हमने खरीदा है। तो पेबल टू कैश हो गया थाउजेंड, और आपका इस दिन भी आपका क्या हो रहा है, जबकि फेयर वैल्यू थाउजेंड थर्टी हो गया। तो ध्यान रहे सेटलमेंट डेट पे भी आप क्या करोगे, उसे रिपोर्टिंग पीरियड की तरह मानते हुए in case of trade date accounting जब भी आप करोगे तो सेटलमेंट डेट पे भी हमें सिर्फ फेयर वैल्यू में लिख के जाना होता है। तो वापस हम फाइनेंशियल एसेट्स को क्या करेंगे, ट्रांसफर कर देंगे टू ओसीआई। यानी पहले से थाउजेंड ट्वेंटी का फाइनेंशियल एसेट्स रिकॉर्ड है, आज का फाइनेंशियल एसेट्स का फेयर वैल्यू थाउजेंड थर्टी है, तो टेन रुपीज से फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ गया और ओसीआई आपका टेन रुपीज से चला गया। तो यहाँ पर फिर से आपको क्या फायदा मिला, देखिए अगर आप डेरिवेटिव अकाउंटिंग करते तो डेरिवेटिव अकाउंटिंग में तो आपको एक ही उपाय है एफबीटीपीएल। अब डेरिवेटिव अकाउंटिंग करते तो जो भी ट्वेंटी रुपीज और टेन रुपीज है ये आपका जाता कहां पर, पीएल अकाउंट में जाता है, यानी ये थर्टी रुपीज आपके जाते पीएल अकाउंट में। और फिर बाद में आपको सेकंड अप्रैल के बाद सब्सिक्वेंटली रिपोर्टिंग पीरियड एंड में बाद में कोई चेंज होता तो वो ओसीआई में जाता। पर जबकि हम यहाँ पर रेगुलर वे परचेज के चलते हम बच गए, हम शुरुआत से ही जितना डिफरेंसेस है जो भी आपका फेयर वैल्यू चेंज है वो ओसीआई में दिखा रहे हैं। हाँ, और आगे जाके मान लीजिए फाइनेंशियल एसेट्स मेरा इक्विटी सेट्स का है, तो आगे जाके तो ये आपका ओसीआई का ओसीआई में पड़ा रहेगा, इरिवोकेबल चॉइस ही हमारे पास रहता है, वो सारी चीजें आपको पता है। हाँ, डेट इंस्ट्रूमेंट के केस में हम रिसाइकलिंग कर सकते हैं। तो चलिए एफबीटी ओसीआई में भी आपको मजा आया। हाँ, ये मजा आया कि सर कि अगर हम डेरिवेटिव अकाउंटिंग करते तो आपका जब तक सेटलमेंट नहीं होता तब तक का डिफरेंसेस जो भी रहता वो पीएल में जाता, लेकिन जबकि हम रेगुलर वे परचेस में हमें ट्रेड डेट अकाउंटिंग का मौका मिला जहां पर हम जो भी डिफरेंसेस आ रहे हैं शुरुआत से ही जो भी चेंजेस आएगा फेयर वैल्यू चेंज, हम ओसीआई अकाउंटिंग करना चाहते हैं तो शुरुआत से हम ओसीआई अकाउंटिंग लगाते हुए जो भी चेंज है वो हम ओसीआई में दिखाएंगे। तो कितना मजा आया? हाँ जा, बहुत ज्यादा मजा आया। अब आगे देखते हैं, अब एफबीटीपीएल के केस में आप कह सकते हो हाँ लगभग दोनों इंपैक्ट सेम ही पड़ते हैं, क्योंकि डेरिवेटिव में भी एफबीटीपीएल जाते हैं और यहाँ पर भी आप एमोट, यहाँ पर भी आप सॉरी आप एफबीटीपीएल अकाउंटिंग करोगे तो लगभग इंपैक्ट सेम ही जाएगा। बस फर्क इतना है कि शुरुआत में वहां पर हम डेरिवेटिव फाइनेंशियल एसेट दिखाते थे, अब यहाँ पर लेकिन हम शुरुआत में फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल हम रिकॉर्ड कर देंगे और शुरुआत में हम फाइनेंशियल एसेट रिकॉर्ड कर देंगे टू पेबल के नाम का। थर्टी फर्स्ट मार्च को आपका फेयर वैल्यू चेंज हो रहा है, जो भी फेयर वैल्यू चेंज होगा पीएल में जाएगा, यानी फाइनेंशियल एसेट्स टू पीएल हो जाएगा। और सेटलमेंट डेट पे पेबल टू कैश आप थाउजेंड रुपीज दे दोगे और आपका फाइनेंशियल एसेट्स टू पीएल फिर से चला जाएगा टेन रुपीज में। तो यहाँ पर ये आपको अकाउंटिंग मुझे समझाना था, मैंने आपको डेरिवेटिव अकाउंटिंग भी समझाया, वापस से रिपीट कर रहा हूँ। डेरिवेटिव अकाउंटिंग में मैंने ये कहा कि सेटलमेंट डेट पे आप ये डिसाइड करोगे कि कौन सा आप मेथड चूज करने वाले हो, एमोटाइज, एफबीटीओसीआई या फिर एफबीटीपीएल। और उसके बाद आगे जाके सब्सिक्वेंटली यानी सेकंड अप्रैल के बाद सब्सिक्वेंटली जब रिपोर्टिंग पीरियड एंड आएगा तब आप उस पर एफबीटीओसीआई के हिसाब से ओसीआई का चेंज, एमोटाइज कॉस्ट के हिसाब से फेयर वैल्यू को इग्नोरेंस, वो सारी चीजें आप करोगे। लेकिन लेकिन आप देखिए यहाँ पर जब हम ट्रेड डेट अकाउंटिंग करें तो शुरुआत में हमने थाउजेंड में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया ना, तो थाउजेंड ही रह जाएगा फाइनेंशियल एसेट्स, ये बदलने वाला नहीं है और सारा फेयर वैल्यू चेंज इग्नोर हो रहा है। एफबीटीओसी में सारा फेयर वैल्यू बिगिनिंग से ओसीआई में जा रहा है, हाँ एफबीटीपीएल में पीएल में जा रहा है। तो उम्मीद है आपको समझ में आया। अब यहाँ पर वापस एक लास्ट रिकैप दे रहा हूं मैं आपको ताकि आपके दिमाग में अभी फिक्स कर दूं और दो मिनट लूंगा। मैं ये कहना चाहता था एमोटाइज कॉस्ट मेथड में शुरुआत में आप फाइनेंशियल एसेट्स को रिकॉर्ड करोगे, फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ा, फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ा, लाइबिलिटी बढ़ा, फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल दिखा दिया हमने। फिर फेयर वैल्यू चेंज का कोई एंट्री होगा नहीं, लास्ट में बस एक ही चीज बचेगा, जब पेमेंट कर दोगे तो लाइबिलिटी गिराओगे और कैश गिरा के पेमेंट कर दिया।
एफबीटीओसीआई में शुरुआत में फाइनेंशियल एसेट बढ़ाओगे, लाइबिलिटी बढ़ाओगे, पेएबल बढ़ा दिया, बाद में फेयर वैल्यू चेंज जब भी होगा तो फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ाओगे और ओसीआई को बढ़ाओगे, फाइनेंशियल एसेट बढ़ाओगे, ओसीआई को बढ़ाओगे, आगे जाके भी फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ाओगे, ओसीआई को बढ़ाओगे, ये वाला, और पेमेंट करोगे तो लाइबिलिटी घटेगा, कैश घटेगा, थाउजेंड थाउजेंड का बात खत्म। अब एफबीटीपीएल में भी फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ा, पीएल, फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ा, पेएबल बढ़ा, और आगे जाके फेयर वैल्यू चेंज होगा तो फाइनेंशियल एसेट्स बढ़ेगा, पैसा थोड़ा देना है, ये तो फेयर वैल्यू गेन है, फाइनेंशियल एसेट बढ़ा, पीएल बढ़ा, आगे जाके फाइनेंशियल एसेट बढ़ा, पीएल बढ़ा, जब पेमेंट कर दोगे लाइबिलिटी घटेगा, कैश घटेगा। ये सारी एंट्री मैंने आपको समझा दी अच्छे तरीके से। तो यहां पर आपको पता है regular way purchase and sale of financial assets में ट्रेड डेट अकाउंटिंग का ही मजा है, मजा तो ट्रेड डेट अकाउंटिंग का ही है, और ज्यादातर केस में बता रहा हूं रियल में प्रैक्टिकली ट्रेड डेट अकाउंटिंग ही फॉलो किया जाता है in case of regular way purchase and sale. लेकिन स्टैंडर्ड आपको एक और मौका देता है, वो कहता है कि अगर आपको ट्रेड डेट अकाउंटिंग फॉलो नहीं करना है ना तो आप सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग फॉलो कर सकते हो। सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग फॉलो करने का मतलब जिस दिन आप ट्रेड कर रहे हो थर्टीथ मार्च को, उस दिन आपको इसका कोई अकाउंटिंग नहीं करना, आप सेटलमेंट डेट पे फाइनेंशियल एसेट्स को रिकॉग्नाइज कीजिए, ये भी आपको अलाउड है, पर मजा तो ट्रेड डेट अकाउंटिंग का, पर आपके स्टडी का पार्ट है तो मैं ये भी आपको समझाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए सेम क्वेश्चन ही मैंने लिया है, और अगर डेरिवेटिव होता तो वो मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया, डेरिवेटिव होता तो क्या होता, ये सारी चीजें मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर समझा दी, इसका आपको पीडीएफ हमारे telegram channel में मिल जाएगा ऐसे भी। और आगे जाके अगर सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग करेंगे तो ध्यान से सुन लीजिए, थर्टीथ मार्च 2020 को ट्रेड डेट पे आप जिस दिन आप ट्रेडिंग कर रहे हो थर्टीथ मार्च 2020 को कोई एंट्री नहीं हो रहा, आप देखिए, लेकिन ट्रेड डेट अकाउंटिंग में एंट्री हो रहा था फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल, यहाँ पर कोई एंट्री नहीं हो रहा है। यहाँ पर देखिए हर जगह में financial assets to payable entry हो रहा था, पर यहाँ पर कोई एंट्री नहीं हो रहा, कोई भी एंट्री नहीं हो रहा, पर नो एंट्री। क्यों? क्योंकि हम अकाउंटिंग हमने चूज किया सेटलमेंट डेट में करने का, और यहां पर हमने अकाउंटिंग चूज किया था ट्रेड डेट में करने का। ट्रेड डेट कौन सा? थर्टीथ मार्च, जिस दिन आपने ट्रेडिंग किया, और सेटलमेंट डेट किया सेकंड अप्रैल, जिस दिन आपका सेटलमेंट होगा, इसलिए थर्टीथ मार्च को कोई भी अकाउंटिंग नहीं हो रहा। अब आगे जाके थर्टी फर्स्ट मार्च को आ गया बैलेंस शीट डेट। तो मेरी बात सुनिए जरा, बैलेंस शीट डेट में एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड में तो फेयर वैल्यू को इग्नोर किया जाता है, इसलिए यहां पर भी कोई एंट्री नहीं हुआ। अब एंड में सेकंड अप्रैल को अल्टीमेटली मेरे पास शेयर्स आएंगे, जो भी फाइनेंशियल एसेट तो फाइनेंशियल एसेट मेरे पास आएंगे और मुझे पैसे देने। तो मैं यहाँ पर सिंपल सी बात, यहाँ पर लाइबिलिटी की एंट्री क्यों करूं? क्योंकि इसी दिन मेरे पास शेयर आना और इसी दिन सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग होना, क्योंकि पहले तो हमने अकाउंटिंग किया नहीं यहाँ पर, है ना। तो आज ही के दिन मैं फाइनेंशियल एसेट्स रिकॉग्नाइज करूंगा थाउजेंड का। मैं चाहूं तो यहाँ पर दो एंट्री पास कर सकता हूँ, फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल दिखा दूंगा और फिर पेबल टू कैश दिखा दूंगा। मैं चाहूँ तो दो एंट्री कर सकता हूँ, पर क्या मतलब, सेम डे में पेबल खड़ा करोगे, सेम डे में आपको पेबल से फिर कैश करोगे, इससे अच्छा सीधा फाइनेंशियल एसेट्स टू कैश दिखा दीजिए ना थाउजेंड का, क्योंकि पैसे भी आज ही जाने। अदरवाइज आपका मन करे financial assets to payable, payable to cash, दोनों इसी दिन एंट्री आ जाएगा। यानी ट्रेड डेट अकाउंट में जो अलग अलग डे में एंट्री आ रहा था, ट्रेड डेट में ये फाइनेंशियल एसेट्स टू पेबल आ रहा था, यहाँ पर पेबल टू कैश आ रहा था, हम यहाँ पर सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग करने की वजह से हम एक ही दिन सारा किस्सा कर देंगे।
फाइनेंशियल एसेट्स टू कैश हम कर देंगे, बात खत्म। या फिर financial assets to payable, payable to cash कर देंगे। चलिए एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड तो समझ में आ गया। अब एफ बी टी ओ सी आई में ध्यान देना थोड़ा सा, यहाँ पर अच्छे से ध्यान देना, मैं स्टार दे रहा हूँ, आप यहाँ पर दोनों जगह पे ध्यान नहीं दोगे तो फंस जाओगे। अब मेरी बात सुनिए जरा, यहाँ पर आप ट्रेड डेट अकाउंटिंग नहीं कर रहे हो, आप कर रहे हो क्या सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग। पर है तो ये ट्रेड डेट थर्टी मार्च तो ट्रेड डेट है, आप सेटलमेंट अकाउंटिंग कर रहे हो तो आपको कोई एंट्री नहीं करना। पर मेरी एक बात सुन लीजिए, भले आप एंट्री नहीं कर रहे हो, भले ही आप एंट्री नहीं करो, पर फिर भी माना जाएगा कि थर्टी मार्च को इनिशियल रिकॉग्निशन हो गया फाइनेंशियल एसेट्स का। आप भले एंट्री नहीं कर रहे हो, ये डेरिवेटिव तो नहीं है क्योंकि डेरिवेटिव का अकाउंटिंग अलग ही है, ये है तो आपका रेगुलर वे परचेज का एंट्री, बस ट्रेड डेट अकाउंटिंग की जगह आप सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग करो। तो आप ये समझ लीजिए, भले आप थर्टी मार्च को फाइनेंशियल एसेट्स को रिकॉग्नाइज नहीं करो, पर माना जाएगा कि आपने फाइनेंशियल एसेट्स थर्टी मार्च को ही खरीद लिए। और आगे जाके थर्टी फर्स्ट मार्च को, थर्टी फर्स्ट मार्च को आगे जाके जो भी चेंज होगा, फेयर वैल्यू में चेंज होगा। क्या फेयर वैल्यू में चेंज हो रहा है? जी हाँ, थाउजेंड से थाउजेंड ट्वेंटी हो जा रहा है, थाउजेंड से थाउजेंड ट्वेंटी हो जा रहा है, तो फेयर वैल्यू गेन हुआ हमारा ट्वेंटी रुपीज का। तो ओसीआई अकाउंटिंग करोगे ना तो फेयर वैल्यू गेन आप कहाँ दिखाओगे? ओसीआई में दिखाओगे। अब आप कहते हैं सर हमें तो यहाँ पर ये दिखाना चाहिए था फाइनेंशियल एसेट्स टू ओसीआई, हमें ये दिखाना चाहिए था क्या financial assets debit to OCI, क्योंकि हमने ट्रेड डेट अकाउंटिंग में ये दिखाया था फाइनेंशियल एसेट्स टू ओसीआई दिखाया था। तो यहाँ पर भी आपका कहना रहेगा सर यहाँ पर भी फाइनेंशियल एसेट्स टू ओसीआई क्यों नहीं दिखाया? क्योंकि आप सोचिए जब मेन ही फाइनेंशियल एसेट्स आपने नहीं दिखाया, अभी तक आपने फाइनेंशियल एसेट्स का जन्म किया नहीं किया, तो मैं एक सस्पेंस अकाउंट बना के वहां पर डाल दीजिए। मैंने कहा अभी जन्म नहीं किया, अभी इसे अलग से रखता हूँ, जब फाइनेंशियल एसेट्स का जन्म करूंगा तब इसे उसमें डाल दूंगा। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये, यहाँ पर फाइनेंशियल एसेट्स टू ओसीआई आप नहीं दिखा सकते, क्यों? क्योंकि आपने अभी तक उसका जन्म नहीं किया, आपने सेटलमेंट डेट अकाउंटिंग चूज किया, मतलब सेकंड अप्रैल को फाइनेंशियल एसेट्स का जन्म करोगे, भले उसका जन्म हो चुका है, उसका जन्म हो चुका है, पर अभी तक हमने उसको लोगों के सामने पेश नहीं किया है ना, उसे हम पेश करेंगे सेकंड अप्रैल को लोगों के सामने अपने बैलेंस शीट में। तो इसलिए जब तक उसे लोगों के सामने हम पेश नहीं करेंगे तब तक उसका रिलेटेड फायदा भी हम कैसे दिखा सकते हैं? समझ में आपको? जैसे समझ लीजिए फॉर एग्जांपल आपके पिताश्री ने या किसी ने आपके नाम पे करोड़ों की जायदाद छोड़ दी और कहा कि 18 साल के बाद ही आपको जायदाद मिलेगी, बड़ी सारी प्रॉपर्टी आपके नाम रख रखी हुई है सिंगापुर में अलग अलग जगह पे, और कह दिया 18 साल की उम्र पर ही आपको ये प्रॉपर्टी मिलने वाली है। अब वो बहुत सारी जो प्रॉपर्टी थी उसमें फायदा हुआ आपको, या फिर मान लीजिए बहुत सारे शेयर्स आपके नाम खरीद के रख दिया और कहा कि 18 साल के बाद ही आपको मिलेगा। अब 18 साल आपकी एज हुई नहीं है, उससे पहले आपको मिलेगा नहीं, तो उससे रिलेटेड मान लीजिए कोई इंटरेस्ट का प्रॉफिट वगैरह कुछ कमाए तो वो भी तो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि मेन ही नहीं मिला तो वो कहां से मिलेगा। तो इकट्ठा करके बाद में देखिए ना 18 साल के बाद। तो वैसे यहाँ पर फाइनेंशियल एसेट्स का जन्म ही नहीं किया तो उससे रिलेटेड गेन तो हुआ है, ये होना चाहिए था फाइनेंशियल एसेट्स टू ओसीए, पर हम दिखाएंगे सस्पेंस टू ओसीए और उसी सस्पेंस को नाम देते हैं fair value change, fair value change का नाम दे देते और ओसीए में डाल देते।
फिर सेकेंड अप्रैल को वापस से, अभी तक जन्म नहीं किया, तो जो फेयर वैल्यू चेंज फिर से हुआ ना 1020 से 1030 हुआ, तो हम उसका नाम दे देंगे, यानी इंस्टेड ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स हम फेयर वैल्यू चेंज दिखाते हैं। फाइनेंशियल एसेट टू ओसीआई की जगह पे हम फेयर वैल्यू चेंज दिखा देते हैं, टू ओसीआई टेन रुपीज दिखा दिया। अब हम जन्म करेंगे किसका, देखिए फाइनेंशियल एसेट्स 1030 का हमने जन्म कर दिया। अब हम जन्म जब करेंगे ना तो ये जो सस्पेंस अकाउंट है ना टेन का ट्वेंटी का फेयर वैल्यू चेंज का जो सस्पेंस अकाउंट हमने क्रिएट किया था, ये हम अब इसमें एडजस्ट कर देंगे। तो देखिए financial assets to fair value change thirty rupees आ गया आपका, और हमने कैश पेमेंट कर दिया थाउजेंड का, थाउजेंड का कैश पेमेंट कर दिया और फेयर वैल्यू चेंज के नाम पे थर्टी आ गया। इससे फायदा क्या है कि जो ओसीआई जिस डेट में जाना चाहिए था उस डेट में चला जाएगा। थर्टी फर्स्ट मार्च को ओसीआई में इतना बैलेंस चला जाएगा, सेकंड अप्रैल को ओसीआई में इतना बैलेंस चला जाएगा, और इसका नाम का जो फेयर वैल्यू चेंज है यानी fair value change debit debit, और ये आपका फेयर वैल्यू चेंज क्रेडिट कट गया आपका, अल्टीमेटली ट्रांसफर हो गया कहां पर, फाइनेंशियल एसेट्स में ट्रांसफर हो गया। तो हमने फाइनेंशियल एसेट थाउजेंड थर्टी का दिखा दिया, to cash to fair value change हमने दिखा दिया। एक बार प्रैक्टिस जरूर से कर लीजिए, नहीं तो भूल जाओगे। सेम वही कहानी एफबीटीपीएल में भी होना है। यहां पर होता क्या, फाइनेंशियल एसेट्स टू पीएल होता, पर आपने जन्म नहीं किया, इसलिए आप सस्पेंस टू पीएल दिखाओगे, यानी fair value change to PL दिखाओगे। बाद में वापस से fair value change to PL दिखा दिया, टेन रुपीज का और फायदा हुआ। अब हम फाइनेंशियल एसेट्स का जन्म करेंगे तो एक साथ जन्म कर दिया, थाउजेंड थर्टी दिखा दिया, और ये जो थर्टी आपका फेयर वैल्यू चेंज का डेबिट हुआ वो यहाँ पर क्रेडिट करके इसे एडजस्ट कर देंगे, एडजस्ट कर दिया तो कैश दिखा दिया। सिंपल सी बात है यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर मुझे उम्मीद है अब आपको ये समझ में आ गया। हालांकि ज्यादा मजा, ज्यादा लॉजिक, ज्यादा मजा ट्रेड डेट अकाउंटिंग का है, मैं एग्री करता हूँ। एंड यहाँ पर भी देखिए इसमें कुछ दम ही नहीं है, सारी चीजें सेम ही है, बस एक ही बात है कि आप ट्रेड डेट में फाइनेंशियल एसेट्स को रिकॉर्ड नहीं करो, बस एक ही बात है। अदरवाइज जो जिस पीरियड में ओसीआई में जहां जा रहा था वहां पर भी वही जा रहा है, सारी चीजें लगभग सेम है। आप अगर इसे प्रॉपर एनालिसिस करोगे तो आपको पता चलेगा सारी चीजें सेम ही है, कुछ बदला नहीं है, सब कुछ लगभग सेम ही है, और आराम से आपका ये मैनेज हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको regular way purchase and sale आपको अच्छी तरीके से भी समझ में आ चुका है, एंड हमने regular way purchase and sale अच्छी तरीके से समझ लिया। Trade date accounting, settlement date accounting, accounting मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। इससे रिलेटेड एक दो थ्योरी के क्वेश्चन भी है जिसका आपको ऑडियो क्लिप मिल जाएगा हमारे मोबाइल एप्लीकेशन Jagati Digital Education में जाइए, वहां पर आपको फ्री रिसोर्सेज के अंदर फाइनेंशियल एसेट्स का ऑडियो क्लिप मिलेगा एंड उसके अंदर आपको इसके क्वेश्चंस हम ऑडियो डिस्कशन में मैं आपको क्लियर करा दूंगा, तो आप वो देख लीजिएगा, फटाफट रिवाइज हो जाएगा। तो चलिए, उम्मीद है आपको regular way purchase and sale अब अच्छे से क्लियर हो चुका है। एंड अब आगे हम डिस्कस करेंगे de recognition of financial assets. चलिए समझते हैं de recognition of financial assets. तो अब समझ ही रहो, पहले हम बाद में फाइनेंशियल लायबिलिटी की बात करेंगे, फिलहाल हम फाइनेंशियल एसेट्स की ही बात कर रहे हैं। तो देखिए रिकॉग्निशन वगैरह हमने सारा समझा, एफबीटीपीएल वगैरह से रिकॉग्नाइज करते हैं, trade date accounting, settlement date accounting, सारी चीज़ें हमने समझी, है ना। सारी चीज़ें हम समझ गए कि फाइनेंशियल एसेट्स को हम कैसे रिकॉग्नाइज करते हैं, अलग अलग मेथड से हम रिकॉग्नाइज करते हैं, इनिशियल रिकॉग्निशन, सब्सिक्वेंटली, वो सारा चीज़ हम समझ चुके हैं अभी।
अब हम बात करेंगे कि फाइनेंशियल एसेट्स को हम कब डी रिकॉग्नाइज करें, यानी कब अपने बैलेंस शीट से हम उसे रिमूव करें, ये हमें समझना। यानी कितनी बार ऐसा सिचुएशन आ जाता है जब हम उसे फाइनेंशियल एसेट से रिमूव करते हैं। तो आपका तो सबसे पहला पॉइंट ये रहेगा सर जब सारे पैसे मिल जाएंगे, मैच्योरिटी हो जाएगा, फाइनेंशियल एसेट्स अपने आप रिमूव हो जाएगा। ये तो ये भी तो आपने बताया था कि एंड में क्या होता था, फाइनेंशियल एसेट्स का वैल्यू नील हो जाता था, इंटरेस्ट पैसा चढ़ाते थे, इंटरेस्ट इनकम चढ़ाते थे और हमें पेमेंट मिलता था, एंड ओवरऑल लास्ट में जाके वो क्या हो जाता था, नील हो जाता था। हाँ, एग्री करता हूँ कि सेटलमेंट जब एंड में मैच्योरिटी हो जाता है तब भी आपका रिमूव हो जाता है फाइनेंशियल एसेट्स, पर इसके बावजूद भी कभी-कभी बीच में भी, है ना, बिफोर मैच्योरिटी भी कितने बार क्या होता है, आपका फाइनेंशियल एसेट्स हमें रिमूव करना होता है। तो ओवरऑल अभी हम ये समझेंगे कि फाइनेंशियल एसेट्स को हम कब कब डी रिकॉग्नाइज करेंगे, यानी अपने बैलेंस शीट से कब हम हटा देंगे। तो अलग अलग सिचुएशन है जब हम अपने बैलेंस शीट से हटा देंगे। जैसे right to cash flow from asset expire, जब आपका मेरा अधिकार है, मान लीजिए मुझे आपसे पैसे मिलने हैं, मैंने आपकी कंपनी का बॉन्ड्स खरीद के रखा हुआ है, मुझे आपसे पैसे मिलने, ऑब्वियस सी बात है। अब आपने सारे पैसे दे दिए, upon payment of entire due amount, जैसे मैंने कहा ना मैच्योरिटी हो गया, जो भी हो गया, आपसे जो पैसे मुझे मिलने थे वो आपने मुझे दे दिए। या फिर मान लीजिए मैंने आपको गुड्स सेल किया ऑन क्रेडिट, रिसीवेबल था, receivable is also financial asset, और आपने मुझे पैसे दे दिए तो मेरे पास पैसे आ गए, तो that means what, right to cash flow expire हो गया। पैसे आ गए तो थोड़ा ना वापस जाके मांगूंगा आपसे मैं। तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, फाइनेंशियल एसेट्स को अब हम डी रिकॉग्नाइज कर देंगे। पैसे आ गया, कैश आ गया, कैश मान लीजिए फाइव थाउजेंड रुपीज कैश मिलना था तो फाइव थाउजेंड रुपीज कैश आ गया, और ना मैं क्या करूंगा, कैश को कैश को बढ़ा दूंगा, कैश को बढ़ा दूंगा, फाइनेंशियल एसेट्स को फाइव थाउजेंड से कम कर दूंगा, बात खत्म। पर कभी कभी ऐसा भी सिचुएशन आता है जब मान लीजिए फॉर एग्जांपल मुझे आपसे फाइव थाउजेंड रुपीज मिलना है और आपने मुझे थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज दिया और कहा कि सेटलमेंट कर दीजिए, अब हम और नहीं दे सकते, और मैंने आपको लीगली रिलीज कर दिया, चल ठीक है कोई बात नहीं, साढ़े तीन हजार रुपये में डन कर दे, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज में डन कर दे, अब आगे कुछ देने की बात नहीं। मैं अपना ही किस्सा सुना रहा हूँ अभी फिलहाल, हाल ही फिलहाल में मेरे एक फ्रेंड के साथ मेरा ये किस्सा हुआ था, जहां पर मुझे अराउंड उससे करीबन करीबन टू पॉइंट फाइव लाख मुझे मिलना था। फिर काफी रूल आने पर कभी कुछ कभी कुछ देते देते अराउंड अराउंड one point four five something मुझे मिलना था। एंड फिर बाद में वापस से उसने करीबन टेन या फिर है ना कुछ ऐसे करके पेमेंट किया, एंड फिर बाद में दे नहीं रहा था। तो मैंने उसे कहा चल ठीक है काम करते, वन में डन करते, है ना, मैंने कहा वन में डन करते, ये दे। वो भी कह रहा था कि ये हिसाब नहीं मिल रहा है ऐसा वैसा। मैंने कहा चल ठीक है छोड़ सारी बातों को, हम वन में डन करते। तो मैंने उसे वन में डन किया, हालांकि वो आए नहीं है, पर फिर भी आप समझ जाइए कि मान लीजिए वन पॉइंट थ्री फाइव मुझे किसी से मिलना है और उसने वन लाख ही मुझे देने का दे दिया, तो और मैंने लीगल रिलीज कर दिया, भले मेरे को पॉइंट थ्री फाइव नहीं मिला, पर फिर भी मैंने क्या किया, लीगली उसे रिलीज कर दिया कि चल ठीक है जा अपनी जिंदगी जी ले, मैं तेरे से पैसे नहीं मांगने वाला। तो सोचिए ना one point three five lakh rupees मुझे मिलना था और मुझे मिला मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल वन लाख रुपीज, तो ऐसा सिचुएशन में क्या होगा, पॉइंट थ्री फाइव मेरा नुकसान होगा। तो मैं इसका एंट्री क्या करूंगा, मैं क्या पूरा डी रिकॉग्नाइज कर दूंगा? जी हाँ, क्योंकि अब मुझे और पैसे नहीं मिलने वाले। तो फाइनेंशियल एसेट तो पूरा का पूरा वन पॉइंट थ्री फाइव लाख का डी रिकॉग्नाइज हो जाएगा, जबकि पैसे तो वन लाख ही है, तो कैश तो वन लाख से बढ़ेगा, पर फाइनेंशियल एसेट वन पॉइंट थ्री फाइव का पूरे डी रिकॉग्नाइज होगा क्योंकि मैंने तो उसे लीगली रिलीज कर दिया। तो ये पॉइंट थ्री फाइव मैं क्या करूंगा, प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा दूंगा, बात खत्म।
तो इसलिए आप देखिए right to cash flow from asset expire, कितने बार पेमेंट आ जाने पर एक्सपायर हो जाता है और कितने बार हम ही उसे लीगली रिलीज कर देते हैं फ्रॉम ऑब्लिगेशन टू पे। कभी कभी ऐसा भी हो जाता है, मान लीजिए मुझे आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है और आपने मुझे फूटी कौड़ी भी नहीं दिया और मैंने कहा चल ठीक है छोड़, नहीं देना, जा छोड़ दिया, माफ किया तुझे, तो यानी वहां पर भी मैंने आपको लीगली रिलीज कर दिया। तो मतलब अब मैं फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज करूंगा, क्योंकि एसेट का मतलब ही होता है फ्यूचर में वो आपको बेनिफिट दे। अगर आपको फ्यूचर में पैसे नहीं मिलेंगे तो उसे सजा के क्यों रख रहे हो अपने बैलेंस शीट में, हटाओ उसे, हटा देना चाहिए आपको उससे। तो वही बात है, तो आपको समझ में आया कि यहाँ पर right to cash flow from asset expire जब हो जाएगा, यानी जब आप आपका राइट नहीं, अब आपको फ्यूचर में कोई पैसा नहीं मिलने वाला है, तो वो एसेट काम करनी है, उस फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज कर देना चाहिए, और कोई भी लॉस या प्रॉफिट होता है तो वो प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। चलिए समझ में आ गया अच्छी तरीके से। अब हम एक और बात करेंगे, दूसरा, entity transfer its right to receive cash flow and transferred substantially all risk and reward. समझ में आ रहा है? सुनिए मेरी बात, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मुझे आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना था, मुझे आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना था और मैंने क्या किया, जो मेरा फ्रेंड राजीव है, मैंने उस राजीव से कहा ये काम कर, ये बंदे से मुझे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है, एक स्टूडेंट है जिससे मुझे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है, राजीव एक काम कर, मैं तुझे ट्रांसफर करता हूँ, तू उसे ले जा, तू एक काम कर, तू मुझे आज थर्टी थाउजेंड रुपीज दे दे और तू ये पूरा का पूरा फाइनेंशियल एसेट्स ले जा मेरा। तो वो लेके जाएगा, जी हाँ वो लेके जाएगा, क्योंकि उसे मुझे आज थर्टी थाउजेंड ही देना है राजीव को, और उसे आपसे कितना मिलेगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलेगा, उसे आपसे कितना मिलेगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलेगा। और मैंने राजीव को साफ साफ कह दिया है कि आगे जाके अगर ये पार्टी, ये स्टूडेंट अगर डिफॉल्ट करता है, आगे जाके ये स्टूडेंट आपको पैसे नहीं देता अगर, तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं। मतलब मैंने क्या किया, मैंने मुझे आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलने थे, मैंने इसे डिस्काउंटिंग वगैरह करा लिया, फिर कुछ भी करा के मैंने दूसरे पार्टी को, मान लीजिए राजीव को मैंने ये ट्रांसफर कर दिया। तो मतलब मैंने, मेरे को जो अधिकार था आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलने का, ये अधिकार मैंने राजीव को ट्रांसफर कर दिया और साथ ही साथ रिस्क एंड रिवार्ड भी मैंने ट्रांसफर कर दिया। मैंने कहा कि फिफ्टी थाउजेंड पूरा मिला तो भी तेरा, जीरो मिला तो भी तेरा, मुझे लेना देना नहीं है। मतलब मैंने तो उससे थर्टी थाउजेंड लिया ना, अब अगर उससे थर्टी थाउजेंड से ज्यादा मिल रहा है, फिफ्टी थाउजेंड आपसे मिलेगा तो भी उसका, अगर उसे टेन थाउजेंड मिल रहा है तो भी उसका, तो मतलब मेरी कोई जिम्मेदारी यहाँ पर नहीं। तो मतलब कहने का मतलब कितने बार मैं क्या करता हूँ, राइट टू कैश फ्लो मैंने एक्सपायर नहीं हुआ है, मैंने आपको लीगली रिलीज नहीं किया है, नहीं आपने मुझे पैसे दिए, मैंने क्या किया, मेरा अधिकार जो किसी और को ट्रांसफर कर दिया और साथ ही साथ रिस्क वगैरह भी उसको मैंने ट्रांसफर कर दिया। तो ऐसे सिचुएशन में भी अब मैं, मुझे तो पैसे मिलने से रहे, मैं फाइनेंशियल एसेट को क्या करूंगा, डी रिकॉग्नाइज कर दूंगा। कितनी बार हम क्या करते हैं, सीधा सेल कर देते हैं, डिस्काउंटिंग कराते हैं, बैंक के पास जाते हैं, बैंक को कहते हैं कि सुनना एक स्टूडेंट है उससे मुझे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है, अब तेरे पास तो बहुत सारे बंदे रहते हैं स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग एकदम, एक होता है ना बाउंसर टाइप के बंदे रहते हैं, एक काम करना उनको भेजना और पैसे निकाल लेना, वो स्टूडेंट डर जाएगा, वो पैसे दे देगा। तो मैंने बैंक को कहा कि आप उससे रिकवरी कर लेना, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मुझे मिलना है, मैं उनको बिल्स वगैरह सब कुछ दिखा दूंगा। अब बैंक ने मुझे कहा कि वो मुझे फोर्टी थाउजेंड रुपीज देगा।
मानना मान, नहीं मानना मत मान। मैंने बोला चल ठीक है, झंझट खत्म करते हैं। फोर्टी थाउजेंड मैंने इमीडिएटली बैंक से ले लिया, है ना, इमीडिएटली मैंने बैंक से फोर्टी थाउजेंड रुपीज ले लिया और अधिकार जो मेरा था वो मैंने ट्रांसफर कर दिया बैंक को। तो अब मैं क्या करूंगा, फाइनेंशियल एसेट्स तो पूरा का पूरा हटाना मुझे, क्योंकि अब पूरा का पूरा अधिकार बैंक के पास है और बैंक को मैंने कह दिया कल को डिफॉल्ट वगैरह कुछ करता तेरी जिम्मेदारी, मेरी जिम्मेदारी नहीं है। तो यहाँ पर रिस्क एंड रिवार्ड मैंने बैंक को ट्रांसफर कर दिया, फोर्टी थाउजेंड उसे आज ले लिए। तो फोर्टी थाउजेंड का फाइनेंशियल एसेट था, सॉरी फिफ्टी थाउजेंड का मेरा फाइनेंशियल एसेट था जो आपसे मिला था, पूरा का पूरा कम कर दूंगा। पैसे तो फोर्टी थाउजेंड ही है, तो टेन थाउजेंड रुपीज का नुकसान मैं पीएल में दिखा दूंगा। समझ आया? अब कितनी बार ऐसे भी होता है कि हम बैंक से डिस्काउंटिंग तो कराते, बैंक से मैंने डिस्काउंटिंग कराया, बैंक से मैंने फोर्टी थाउजेंड रुपीज लिया, पर बैंक को मैंने ये कहा कि कल को ये पार्टी डिफॉल्ट करता है तो मेरी जिम्मेदारी है। तो ऐसा सिचुएशन में क्या मैंने रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर किया? जी नहीं। तो यहां पर आप खुद सोचिए क्या मुझे फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज करना चाहिए? नहीं, मैंने बेचा नहीं है, क्योंकि आगे जाके पैसे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे वो मेरी जिम्मेदारी। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा सर कि आपने जो बैंक से फिर पैसे लिए फिर उसका क्या करना, उसे हम अलग से लोन मानेंगे। मतलब कहने का मतलब ये, इस बार मैं बैंक के पास गया, मैंने बैंक को कहा कि फोर्टी थाउजेंड रुपीज में डिस्काउंटिंग कराना चाहता हूँ, पर बैंक ने मुझे शर्त रख दिया कि अगर कल को कस्टमर डिफॉल्ट करता है, अगर कल को ये स्टूडेंट डिफॉल्ट करता है तो मेरी जिम्मेदारी है, बैंक की जिम्मेदारी नहीं है। तो ऐसा सिचुएशन में जो मेरा फाइनेंशियल एसेट्स फिफ्टी थाउजेंड का वो वैसा का वैसा ही पड़ा रहेगा। हाँ, उसमें कुछ इंपेयरमेंट वगैरह होना है तो हमने जैसे पढ़ा हुआ है, इंपेयरमेंट का मैंने एक सेपरेट वीडियो डाला हुआ, पूरा फुल थ्री आवर्स का वीडियो वहां पर अच्छी तरीके से समझा है। उसमें हम एक्सपेक्टेड क्रेडिट लॉस वगैरह निकाल के लॉस अलाउंस वगैरह बुक करते हैं, वो अलग बात है, वो प्रोविजन बनाना वो अलग बात है। पर फिफ्टी थाउजेंड अगर मुझे आपसे मिले तो मेरा फाइनेंशियल एसेट फिफ्टी थाउजेंड का दिखेगा। और अगर मैं ये बैंक को डिस्काउंटिंग कराता हूँ, पर अगर मैंने रिस्क एंड रिवार्ड बैंक को ट्रांसफर नहीं किया, तो ऐसे सिचुएशन में मैं फिफ्टी थाउजेंड का अपना डी रिकॉग्नाइज नहीं करूँ। अब बैंक से तो मैं पैसा लेके आ रहा हूँ फोर्टी थाउजेंड रुपीज, उसका क्या करना है? तो जो मैं बैंक से पैसे लेके आ रहा हूँ फोर्टी थाउजेंड रुपीज, मैं मानूंगा कि बैंक ने मुझे उधार दिए, तो मेरा बैंक में फोर्टी थाउजेंड आएगा, फाइनेंशियल एसेट डी रिकॉग्नाइज नहीं होगा, बैंक में फोर्टी थाउजेंड आएगा और मैं लोन लाइबिलिटी दिखाऊंगा फोर्टी थाउजेंड रुपीज का, और एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल एसेट्स वैसा का वैसा ही चलते रहेगा। क्यों? क्योंकि मैंने उसे अभी तक रियल मायने में बेचा नहीं है, क्योंकि उससे रिलेटेड जो भी रिस्क एंड रिवार्ड है वो स्टिल मेरे पास ही है, तो इसलिए यहां पर हम डी रिकॉग्नाइज नहीं करते। और एक एग्जांपल ले रहा हूं फैक्टरिंग का, आपने एग्जांपल सुना होगा। फैक्टरिंग में आप देखिएगा रिकोर्स होता है और नॉन रिकोर्स होता है। ये आपको पता है SFM में एक बहुत ही अच्छा चैप्टर हुआ करता था ओल्ड सिलेबस में, अब नहीं रहा आपके न्यू सिलेबस में, फाइनेंशियल सर्विसेज, मजेदार चैप्टर था, पढ़ा के बहुत मजा आता था। वहां पर हम फैक्टरिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस भी करते थे। मुझे पता है आपको नहीं पता होगा। तो फैक्टरिंग बेसिकली क्या होता है, जहां पर एक फैक्टरिंग कंपनी होती है, वो क्या करती है हमसे, हमारा वो एसेट मैनेजमेंट कंपनी होती है, मतलब वो डेटर्स वगैरह सबको मैनेज करती है, वो हमसे खरीद लेती है लमसम पैसा देके और बाद में वो रिकवर करती है। तो यहाँ पर वही सेम कहानी, अगर मान लीजिए मैंने फैक्टरिंग अरेंजमेंट किया जहां पर मैंने अपने फाइनेंशियल एसेट्स उनको बेच दिए, और बेचने के साथ साथ मुझे देखना पड़ेगा क्या मैंने रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर कर दिया। अगर रिस्क एंड रिवार्ड मैंने ट्रांसफर कर दिया तब तो मैं फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज कर दूंगा, अगर मैंने रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर नहीं किया तो मैं फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा। ये कैसे पता चले? मैं देखूंगा कि क्या मैंने फैक्टरिंग वाले को ये साफ साफ कह दिया है कि कल को कस्टमर डिफॉल्ट करता है, कल को मेरा स्टूडेंट डिफॉल्ट करता है तो आपकी जिम्मेदारी, मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। अगर मैंने ऐसा कह दिया है तब तो मतलब मैंने रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर कर दिया।
और अगर मान लीजिए मैंने ऐसे कहा है पर वो माना नहीं, उसने कहा नहीं कल को स्टूडेंट डिफॉल्ट करता है तो मुझे पैसे भरने पड़ेंगे, तो ऐसा सिचुएशन में मतलब मैं डी रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा। तो यहां पर वर्ड आता है नॉन रिकॉर्ड्स और रिकॉर्ड्स। नॉन रिकॉर्ड्स का मतलब ये होता है कि मैंने रिस्क एंड रिवार्ड सब कुछ ट्रांसफर कर दिया, <clears throat> नॉन रिकॉर्ड्स मेरी आपको जिम्मेदारी, तू जाने तेरा काम जाने। रिकॉर्ड्स मतलब मैंने रिस्क तो ट्रांसफर किया विद रिकॉर्ड्स, मतलब आगे कल को आप डिफॉल्ट करोगे तो मेरी जिम्मेदारी, यानी रिकॉर्ड्स के केस में हम मानेंगे रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर नहीं हुआ है। नॉन रिकॉर्ड्स में मानेंगे रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर हो गया है और अकॉर्डिंगली हम फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज करेंगे या नहीं करेंगे, आपको मैंने समझा दिया। यानी रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर होना बहुत ही मायने रखता है, तभी आप क्या करोगे, फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज करोगे। उम्मीद है आपको ये पॉइंट समझ में आया। जैसे कि मान लीजिए फाइनेंशियल एसेट्स को मैंने इकट्ठा भेज दिया एंड रिस्क एंड रिवार्ड भी ट्रांसफर कर दिया, फैक्टरिंग अरेंजमेंट वगैरह पे आना मैंने आपको समझाया। तो यहां पर आपको देखना फैक्टरिंग अरेंजमेंट अगर आप करोगे तो वो नॉन रिकॉर्ड्स होना चाहिए। नॉन रिकॉर्ड्स मतलब नॉन रिकॉर्ड्स में मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं, वो सारी जिम्मेदारी फैक्टरिंग कंपनी की है। तो ऐसा सिचुएशन में भी हम डी रिकॉग्नाइज करेंगे। यानी डी रिकॉग्नाइज करने के लिए एक तो मैंने ट्रांसफर किया मेरा अधिकार और साथ ही साथ मैंने सब्सटेंशियली सब्सटेंशियली मैंने रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर किया। यहां पर सब्सटेंशियली का मतलब कि आपको मैं समझा देता हूं, मतलब 95% मान लीजिए 90% रिस्क एंड रिवार्ड मैंने ट्रांसफर कर दिया, 10% मैंने कोई गारंटी दे दिया और डिफॉल्ट का, यानी कोई छोटा मोटा गारंटी दे दे कि कल को चलो ठीक है 5 करोड़ तक का, मान लीजिए मुझे आपसे 50 करोड़ रुपीस मिलने हैं, मैंने फैक्टरिंग को कहा कि चल ठीक है तुझे बेचता हूं मैं, बस 5 करोड़ तक की जिम्मेदारी लेता हूं, 5 करोड़ रुपीस तक की जिम्मेदारी लेता हूं, अगर 5 crore to the extent of 5 crore मैं भरपाई करूंगा। तो यहाँ पर भी देखा जाए मैंने बेच ही दिया ना, एक अलग से 5 करोड़ की तो जिम्मेदारी ले रहा हूँ, मतलब 45 करोड़ की तो मैं जिम्मेदारी ले नहीं रहा, सिर्फ 5 करोड़ रुपीज की जिम्मेदारी ले रहा हूँ। तो यहाँ पर सब्सटेंशियली तो देखा जाए मैंने बेच ही दिया। तो अब क्या होगा, ये 5 करोड़ का सर आप बोलोगे क्या करना, ये 5 करोड़ को हम अलग से कंटिन्यूइंग इन्वॉल्वमेंट एसेट के नाम पे दिखा देंगे, अलग से एसेट दिखा देंगे, अलग से एसेट और लाइबिलिटी दिखा देंगे। इसको समझना है आपको, ये जो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, आपको पढ़ना है इलस्ट्रेशन 12 ए बी सी। मैंने अपने रेगुलर वाले वीडियो में इलस्ट्रेशन 12 ए बी सी अच्छे से कराया, आप हमारा रेगुलर वीडियो देखिएगा, वहां पर आपको समझ में आ जाएगा। ये इससे इसको समझने के लिए बेटर क्वेश्चन वो है जहां पर मैंने लॉजिकली समझाया है, रट्टा फाई कुछ नहीं करा, लॉजिकली समझाया मैंने आपको। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया। अब साथ ही साथ पता है मैं क्या करूंगा, मैं साथ ही साथ आपको अभी कुछ कुछ एग्जांपल्स बताऊंगा जहां पर हमें पता चलेगा कि क्या substantially risk and reward transfer हुआ। क्या आप बोलोगे सर अभी तो बताया, और भी है कुछ कुछ जो आपको और क्लियर करेगा। तो यहां पर हम डिस्कस करेंगे कुछ कुछ एग्जांपल जहां पर आपको लगेगा कि हाँ एंटिटी ने सारे सब्सटेंशियली सारे रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर कर दिए, और कुछ कुछ ऐसे भी एग्जांपल्स होंगे जहां पर एंटिटी ने substantially risk and reward transfer नहीं किए, रिटेन किए। तो आप बताइए अगर ट्रांसफर हो गया, अगर सब्सटेंशियली ट्रांसफर हो गया है ना, अगर ट्रांसफर हो गया सब्सटेंशियली, तब तो आप क्या करोगे, डी रिकॉग्नाइज करोगे।
फाइनेंशियल एसेट्स को। और अगर मान लीजिए सब्सटेंशियली ट्रांसफर नहीं हुआ है, रिटेन करके रख रहे हो आप, तब आप क्या करोगे? कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज। आप डी रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते, आप कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज करोगे फाइनेंशियल एसेट को। उम्मीद है यहां तक समझ में आ गया अच्छे से। तो चलिए फटाफट देखते हैं। पहला example, an unconditional sale of a financial asset, मतलब मैंने राजीव को बेच दिया, अनकंडीशनल सेल है, कोई कंडीशन नहीं है, मैंने बेच दिया, अब तू जाने तेरा काम जाने, मुझे कोई मतलब नहीं है, सारा रिस्क एंड रिवार्ड मतलब ट्रांसफर हो गया, मतलब अनकंडीशन, कोई सेल के साथ कोई कंडीशन अटैच नहीं है, अनकंडीशनली मैंने बेच दिया, अब वो चाह कर भी मुझे आ, मेरे सर पे कोई रिस्क नहीं छोड़ सकता, तो that means what, risk and reward है, ट्रांसफर कर दिया यहाँ पर। दूसरा अच्छा पॉइंट है, स्टार देना भी इसे। तीसरा भी अच्छा पॉइंट है, ये दोनों अच्छे से स्टार देना। देखिए यहां पर दूसरे पॉइंट में, a sale of a financial asset, मैंने फाइनेंशियल एसेट्स को बेचा है together with an option to repurchase the financial assets at its fair value at the time of repurchase. ये क्या कहना चाहता है, मतलब मैंने क्या किया, मुझे आपसे पैसे मिलने, मुझे आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है, ये मेरे लिए क्या फाइनेंशियल एसेट्स है, आपके लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी है। मैंने ये फाइनेंशियल एसेट्स राजीव को बेच दिया, लेकिन राजीव को जब मैंने फाइनेंशियल एसेट्स बेचा ना, साथ ही साथ में एक कंडीशन भी है, एक ऑप्शन भी मैंने राजीव को दिया है, जहां पर मैं क्या करूंगा, इसे रीपर्चेज कर सकता हूं, या मान लीजिए मेरे पास अधिकार है, मेरे पास ही अधिकार है कि मैं रीपर्चेज कर सकता हूं। वापस से रिपीट करूं, मुझे आपसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है, मेरा फाइनेंशियल एसेट्स है, मैंने राजीव को ये एसेट्स बेच दिए और मेरे पास ऑप्शन है रीपर्चेज करने का, लेकिन जो मैं रीपर्चेज करूंगा ना वो फेयर वैल्यू में रीपर्चेज करूंगा, वो ऐसा नहीं कि कोई फिक्स प्राइस में रीपर्चेज करूंगा, फेयर वैल्यू में। तो फील कीजिए मेरी बात को। देखिए अब मान लीजिए मेरे पास एक आईपैड पड़ा हुआ है, लॉजिकली समझाने की कोशिश करो, ये आईपैड का आज का फेयर वैल्यू है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज, तो ये आईपैड में सिक्सटी थाउजेंड रुपीज में राजीव को बेच दूंगा, फेयर वैल्यू में बेच दिया मान लीजिए। अब मैंने राजीव को ये कहा कि तू बाद में मुझे बेचना ये आईपैड को, लेकिन फेयर वैल्यू में बेचना। तो अगर आगे जाके राजीव मुझे इस आईपैड को फेयर वैल्यू में बेचेगा तो उससे राजीव का कोई नुकसान नहीं है। ऐसे तो मैं मार्केट से भी खरीद सकता हूँ, मार्केट में ओएलएक्स में सर्च कर लूंगा, क्विकर में सर्च कर लूंगा, अलग अलग जगह पे फेयर वैल्यू में तो मुझे मिल ही जाएगा, तो कोई बुराई नहीं है। आप फेयर वैल्यू में खरीद रहे हो उसमें कोई बुराई नहीं है। हाँ अगर मान लीजिए मैंने राजीव को कहा कि नहीं मैं फिक्स प्राइस में तुझसे खरीदूंगा, जब जो फिक्स प्राइस है उसमें कोई इंटरेस्ट वगैरह लगा के तुझसे खरीदूंगा, तो माना जाएगा वो सेल नहीं देखा जाए, तो आंखों का धोखा है, सेल नहीं है। पर अगर मान लीजिए मैं आईपैड उससे बेचता हूं और बाद में सब्सिक्वेंटली अगर मैं फेयर वैल्यू में खरीदता हूं, तो उससे ना खरीद के मैं किसी और से भी तो खरीद सकता हूं फेयर वैल्यू में, तो फेयर वैल्यू में खरीदने में तो कोई बुरा ये नहीं, आपको समझिए। और जनरली जो फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं, जनरली जो फाइनेंशियल एसेट्स की बात करते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट फाइनेंशियल एसेट्स आईपैड थोड़ा होते हैं, तो नॉन फाइनेंशियल एसेट, financial asset होते हैं क्या, जैसे शेयर्स, डिबेंचर्स वगैरह, और जनरली एक्टिवली ट्रेड होते हैं मार्केट में। अब मार्केट से ऐसे भी फेयर वैल्यू में खरीद सकते हो। तो इसलिए कहने का मतलब ये कि अगर मैं कोई फाइनेंशियल एसेट्स बेचता हूं और बदले में कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं इसे रीपर्चेज करता हूं एट फेयर वैल्यू, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, आप फेयर वैल्यू में खरीद रहे हो, उससे किसी का घाटा नहीं है, और इसलिए इसे सेल ही माना जाएगा। इसे हम क्या मानेंगे, सेल मानेंगे, together with risk and reward transfer. क्यों पता है? क्योंकि सोच लीजिए मैंने आज कोई बॉन्ड राजीव को बेचा है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज में आज का फेयर वैल्यू में, और कल को बॉन्ड का फेयर वैल्यू फाइव थाउजेंड हो जाएगा, तो मैं सिर्फ फाइव थाउजेंड में ही राजीव से खरीदूंगा।
समझ रहे हो? अगर कल को 2000 होगा तो मैं 2000 में ही राजीव से खरीदूंगा, अगर कल को 1 लाख हो गया तो 1 लाख में राजीव से मुझे खरीदना पड़ेगा। यानी that means what, risk and reward तो राजीव को मैंने ट्रांसफर कर दिया ना। कल को उसका फेयर वैल्यू बढ़ेगा तो रिवार्ड राजीव को ही मिलेगा, कल को उसका रिस्क आएगा यानी उसका फेयर वैल्यू घट जाएगा तो उसका भी रिस्क राजीव का ही है, यानी जो भी घाटा या फायदा होगा वो राजीव का होना है। क्यों? क्योंकि फेयर वैल्यू में आगे जाकर रिपर्चेस होगा, तो जो भी वैल्यू में चेंज आएगा उसका इंपैक्ट मुझे पड़ेगा? बिल्कुल नहीं, उसका इंपैक्ट राजीव को पड़ेगा। एग्रीड, समझ में आया? तो इसलिए अगर हम सेल करेंगे financial assets together with an option to repurchase at fair value, at fair value, at fair value, अगर हम फेयर वैल्यू में करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे क्या करोगे, आप डी रिकॉग्नाइज कर सकते हो फाइनेंशियल एसेट्स को। लेकिन हाँ, अगर मान लीजिए ऐसा होता कि जहां पर मैं राजीव को कह रहा हूं कि देख मैं तुझे आज फाइनेंशियल एसेट बेच रहा हूं 50,000 में, कल मैं तेरे से 40,000 में खरीद लूंगा, आप सोचिए ना, अब उसका प्राइस बढ़ेगा भी, 80,000 होगा तो भी मुझे फायदा मिलेगा, क्योंकि मैं तो 40,000 में खरीदूंगा, 80,000 में खरीदने से रहा मैं तो 40 में खरीदूंगा उससे। तो अगर कल को 80,000 हो भी गया तो उसका फायदा क्या राजीव को मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि मैं फिक्स प्राइस में उसे खरीदने वाला हूं। और अगर मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल प्राइस घटा 10,000 हो गया तो भी मेरा ही घाटा है, राजीव को इसका रिस्क नहीं उठाना। क्यों? क्योंकि 40,000 में ही उससे मुझे खरीदना पड़ेगा और मार्केट में फिर मैं 10,000 में बेच पाऊंगा। यानी फिक्स प्राइस जहां पर रहेगा वहां पर मेरे पास ही रिस्क एंड रिवार्ड है, ट्रांसफर नहीं हुआ है। और जहां पर फेयर वैल्यू वहां पर रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर हुआ। इसलिए यहां पर आप देखिए, अगर आप नीचे देखोगे, नीचे यहां पर एक लाइन लिखा हुआ है, कहां गया कहां गया कहां गया, ये रहा, A sale of and repurchase transaction, वही sale of a financial assets together with repurchase option, जहां पर repurchase price जो है ना वो फिक्स प्राइस रहेगा। फिक्स प्राइस मतलब रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर नहीं हुआ है। और या फिर sale price plus lenders return, तो यहां पर देखिए ना, sale price plus lenders return का मतलब समझ रहे हो आप, मतलब कहीं ना कहीं मैं उससे लोन ले रहा हूं। जैसे मैंने राजीव को क्या कहा कि देख मैं तुझे आज 50,000 में बेच रहा हूँ, मेरा एक फाइनेंशियल एसेट्स मुझे एक स्टूडेंट से मिलना है, मैं तुझे 50,000 रुपीज में बेच रहा हूँ, बाद में मैं तेरे से खरीदूंगा 50,000 प्लस इंटरेस्ट, 50,000 प्लस इंटरेस्ट, मान लीजिए 50,000 में खरीदूंगा, है ना, ये तो समझ में आ रहा है। तो इसका मतलब क्या, देखा जाए तो मैं राजीव को फाइनेंशियल एसेट्स बेच ही नहीं रहा, ये लौट के मेरे पास ही आएगा। मैं देखा जाए तो फाइनेंशियल एसेट्स को गिरवी रख रहा हूँ, ऐसे कोलेटरल उसे दे रहा हूँ और उससे आज 50,000 रुपीज ले रहा हूँ और बाद में 50,000 प्लस इंटरेस्ट उससे चुकाऊंगा मैं। यहाँ पर तो कोलेटरल की तरह हम यूज करें फाइनेंशियल एसेट्स को। तो इसीलिए आपको ये समझना है यहाँ पर कि जब मैं सेल एंड रीपर्चेस ट्रांजेक्शन कर रहा हूं, वहां पर रीपर्चेस प्राइस अगर फिक्स्ड है और या फिर sale price price plus lenders return है, तो ऐसे सिचुएशन में हम क्या कर रहे हैं, रिटेन कर रहे हैं रिस्क एंड रिवार्ड को, और हम कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज करेंगे फाइनेंशियल एसेट्स को। समझ में आया? कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज होगा फाइनेंशियल एसेट्स। उम्मीद है आपको ये पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गया। मतलब यहां पर कंपैरिजन करा दिया, अगर फेयर वैल्यू में खरीदने वालों आप इसे डी रिकॉग्नाइज कर सकते हो, अगर फिक्स प्राइस और sale price plus lenders return है तो आप इसे कंटिन्यू करोगे रिकॉग्नाइज करना। उम्मीद आपको अच्छे से क्लियर हो गया। अब एक और पॉइंट है, काफी इंटरेस्टिंग है, एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट अब मैं आपको डिस्कस करा देता हूं। देखिए, A sale of a financial assets together with a put or call option that is deeply out of the money.
That is an option that is so far out of the money, it is highly unlikely to go, go into the money before expiry. इसका भी मैं मतलब समझा रहा हूँ आपको मैं। मान लीजिए फिर इससे मैं राजीव का एग्जांपल लेता हूँ। मैंने क्या किया, मैंने मुझे आपसे पैसे मिलने, ये जो पैसे मिलने मेरा फाइनेंशियल एसेट्स है, ये फाइनेंशियल एसेट्स मैंने क्या किया, राजीव को बेच दिया, सेल कर दिया मैंने राजीव को, है ना, बेच दिया। लेकिन राजीव को बेचने के साथ साथ मैंने राजीव को पुट ऑप्शन दे दिया। पुट ऑप्शन का मतलब क्या होता है कि राजीव चाहे तो पुट बैक कर सकता है। जो फाइनेंशियल एसेट्स एक इंस्ट्रूमेंट है, जो एक इंस्ट्रूमेंट मैंने राजीव को बेचा है, दिया है उसे और पैसे ले लिए उसे बेच के, तो वो इंस्ट्रूमेंट को वो चाहे तो मेरे मुंह पे फेंक सकता है, पुट बैक कर सकता है, है ना। तो पुट ऑप्शन हमेशा किसके पास होगा, जिसको हमने बेचा है, जो होल्ड कर रहा है। अगर फाइनेंशियल एसेट्स बेच दूंगा तो वही तो होल्ड करेगा, इसलिए होल्डर के पास हमेशा पुट ऑप्शन होता है। तो जो राजीव अभी होल्डर है क्योंकि उसको मैंने बेच दिया है, अब उसके पास पुट ऑप्शन है कि वो चाहे तो मुझे बेच सकता है। पर कभी-कभी ऐसा सिचुएशन आता है जहां पर दिख रहा है कि राजीव के पास पुट ऑप्शन तो है मेरे को बेचने का, पर वो कभी ऐसा करेगा नहीं, लग नहीं रहा वो ऐसा करेगा नहीं। क्यों नहीं करेगा, समझा रहा हूं मैं। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल राजीव के पास मौका है कि वो चाहे तो मुझे एट्टी रुपीज में मेरे मुंह पे फेंक सकता है और मुझे उसे एट्टी रुपीज देना पड़ेगा। मतलब मैंने राजीव को कह दिया कि तेरे पास ऑप्शन है तो मुझे अपना फाइनेंशियल एसेट्स को पुट बैक कर देना, मैं तुझे एट्टी रुपीज ही दूंगा। एक्सरसाइज प्राइस कितने का, एट्टी रुपीज मैं उसे दूंगा। लेकिन मार्केट प्राइस आज के डेट में उसका हंड्रेड है और तीन महीना छह महीने का जो भी मैंने उसे पुट ऑप्शन दिया है, हाईली अनलाइकली है कि मार्केट प्राइस एट्टी से बिलो जाएगा। नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं। देखिए ना, राजीव मुझे कितने में बेच सकता है, एट्टी रुपीज में बेच सकता है। मैंने तो बेच दिया उसे, राजीव फ्यूचर में पुट बैक कर सकता है मुझे और मुझे उसका इंस्ट्रूमेंट लेना होगा और उसे एट्टी रुपीज देना पड़ेगा। अब अगर मार्केट में हंड्रेड रुपीज चल रहा है तो क्या राजीव गधा है, क्या राजीव बेवकूफ है जो मुझे बेचेगा? वो तो मार्केट में बेचेगा ना हंड्रेड रुपीज में। वो तो कब मुझे बेचेगा, जब इसका इंस्ट्रूमेंट का मार्केट प्राइस एट्टी से बिलो जाएगा। मान लीजिए सेवेंटी फाइव जाएगा तो राजीव कभी मार्केट में नहीं बेचेगा, राजीव मुझे ही बेचेगा, कभी मार्केट में नहीं बेचेगा वो, क्योंकि मुझसे ज्यादा पैसे मिलेंगे। पर अगर मान लीजिए एट्टी रुपीज से, अगर मान लीजिए एट्टी रुपीज से ज्यादा रहेगा और चांसेस है ही नहीं कि एट्टी रुपीज से कम आने वाला है, ये तो हमें जजमेंट करना पड़ेगा, एंटिटी को जजमेंट करना पड़ेगा। और एंटिटी को लग रहा है कि हाईली अनलाइकली चांस है कि एट्टी रुपीज से कम आएगा, और अगर एट्टी रुपीज से आपको लग ही रहा है कि हाईली अनलाइकली कि एट्टी रुपीज से कम होने से रहा है, ये एट्टी के ऊपर ही रहेगा, तो डेट मीन्स व्हाट, यहाँ पर राजीव मुझे कभी नहीं बेचेगा, वो हमेशा मार्केट में बेचेगा। एट्टी वन रुपीज भी अगर मार्केट में मिलेगा ना तो भी राजीव मार्केट में बेचेगा, तो एक रुपया उसका स्टिल फायदा रहेगा। तो इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, आउट ऑफ द मनी, मतलब put option out of the money हो गया, मतलब पुट ऑप्शन का कोई आ, कुछ रहा ही नहीं, out of the money lapse ही होगा, ये साफ पता चल रहा है ये लैप्स होगा, साफ पता चल रहा है आउट ऑफ द मनी है, क्योंकि जो इसके पास अधिकार है वो कोई काम करी बर्बाद है, वो अधिकार एकदम बर्बाद है, कोई खरीदेगी भी नहीं उससे अधिकार, क्योंकि सबको दिखेगा कि ये तो पुट ऑप्शन कभी एक्सरसाइज होने से रहा, ये तो लैप्स ही होगा। क्यों? क्योंकि मार्केट प्राइस हंड्रेड चल रहा है और एट्टी में सेल करने का ऑप्शन उसके पास है, वो कभी नहीं करेगा, कतई नहीं करेगा, और एट्टी के नीचे आने से रहा।
तो डेट मीन्स ये कोई काम का नहीं है, आउट ऑफ द मनी है। तो इसलिए ऐसे सिचुएशन में आप मुझे बताइए, क्या राजीव मुझे बेचेगा? मैं तो खुश हो रहा हूं कि राजीव मुझे नहीं बेचेगा। क्यों नहीं बेचेगा? क्योंकि उसका नुकसान है मुझे बेचने पर, वो मार्केट में बेचेगा। तो मतलब यहां पर रीपर्चेज का ऑप्शन ही नहीं, सिर्फ सेल ही है, यानी इसे अनकंडीशनल सेल की तरह मान लेंगे। और ऐसा सिचुएशन में हम क्या करेंगे, ऑब्वियसली बात है हम डी रिकॉग्नाइज कर देंगे, मानेंगे ट्रांसफर हो गया substantially all the risk and reward. लेकिन सोचिए अगर मान लीजिए ऐसा होता, मान लीजिए ऐसा भी तो हो सकता था कि पुट ऑप्शन एटी रुपीज है, राजीव चाहे तो मुझे एटी रुपीज में बेच सकते हैं। अब मार्केट में प्राइस सिक्सटी रुपीज है, मार्केट में प्राइस सिक्सटी रुपीज है, तो आप खुद सोचिए राजीव तो मुझे बेचेगा, मार्केट में सिक्सटी रुपीज में क्यों बेचेगा? राजीव तो मुझे बेचने वाला है एटी रुपीज में, और मुझे लग भी नहीं रहा है कि मैच्योरिटी तक जब पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा तब तक ये एटी के ऊपर जाएगा। यानी अगर सेवेंटी नाइन भी रहा मार्केट प्राइस, मार्केट का प्राइस, तो ये सेवेंटी नाइन में मार्केट में नहीं बेचेगा, ये मुझे एटी रुपीज में बेचेगा। तो ऐसा भी हो सकता है कि deeply in the money, deeply in the money का मतलब क्या पता है कि ये पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होके ही रहे। क्यों? क्योंकि जो एक्सरसाइज प्राइस है वो इतना हेल्दी है, एट्टी रुपीज में ये बेच सकता है मुझे, और मार्केट में उससे कम ही चल रहा प्राइस, और कभी एट्टी को क्रॉस नहीं करेगा, ये चांस ही नहीं, हाईली अनलाइकली है। तो ये हम क्या कहेंगे, पुट ऑप्शन जो है ये डीपली इन द मनी है। तो ऐसा सिचुएशन में मैंने बेचा तो है, पर राजीव मुझे बेचेगा ही, मार्केट में राजीव नहीं बेचेगा, राजीव मुझे ही बेचने वाला है, क्योंकि उसको मुझे बेचने पर फायदा मिलेगा, क्योंकि मार्केट में बहुत कम प्राइस मिल रहा है, मुझे बेचने पर उसे ज्यादा मिलेगा। तो मैं रो रहा हूं, मेरा तो नुकसान होगा क्योंकि मैंने बेचा है पर ये लौट के मेरे पास आएगी, तो मतलब ये सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट नहीं हुआ क्योंकि मेरे पास है रिस्क है, मुझे मिलेगा ही। तो यानी ऐसा सिचुएशन हम कहेंगे रिटेन हम ही करके रखेंगे, तो हम फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे। तो इसलिए आपको समझना है कि जब deeply out of the money होगा तब तो ये मेरे पास लौट के आने से रहा, सिर्फ सेल माना जाएगा। यहाँ पर सेल प्लस पुट ऑप्शन जो है कोई काम का नहीं है, कोई काम का नहीं। कॉल ऑप्शन मतलब मेरे पास कॉल ऑप्शन है, उसमें भी हम देख लेंगे कि मेरे पास कॉल ऑप्शन है पर मैं उसे अधिक यूज ही नहीं करूंगा क्योंकि मार्केट प्राइस से कंपेयर करें तो कोई फायदा ही नहीं। दोनों हो सकता है, उसके पास पुट ऑप्शन या मेरे पास कॉल ऑप्शन। अगर वो deeply out of the money, मतलब हम ये चेक कर लेंगे कि क्या कोई चांस ही नहीं है कि वो एक्सरसाइज करे या मैं एक्सरसाइज करूं, चांस ही नहीं, तब तो फिर हम कहेंगे हाँ आप इसे ट्रांसफर मान लो substantially all the risk and reward, और आप इसे डी रिकॉग्नाइज कर दो। लेकिन अगर नीचे आप देखोगे, नीचे देखोगे ऐसा भी हो सकता है sale of a financial assets together with a deep in the money put और call option, deeply in the money. और इसका एग्जांपल भी वही लिया, देखिए पुट ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस 80 है और मार्केट प्राइस मान लीजिए 55 है, और कोई चांस नहीं कि 80 के ऊपर जाएगा, कोई चांस नहीं कि 80 के ऊपर जाएगा, तो मतलब हमारे पास लौट के आना ही है। तो मतलब ये सेल हुआ है पर वापस से रिपर्चेस हमें करना ही पड़ेगा। तो ऐसा सिचुएशन में हम इसे डी रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, हम क्या करेंगे, कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज। तो थोड़ा सा मेहनत कर रहा हूं मैं, आपको समझ में आ रहा है मुझे लग रहा है, चलिए अच्छी बात है, समझ में आया। तो यहाँ पर आप देखिए अल्टीमेटली मैंने सारे एग्जाम्पल समझा दिए यहाँ पर तीनों, जहां पर सब्सटेंशियली रिस्क एंड रिवार्ड का ट्रांसफर होगा मैंने एग्जाम्पल समझा दिया। पहला अनकंडीशनल सेल भी अच्छे से समझा दिया, सेल प्लस आपका फेयर वैल्यू में अगर रिपर्चेस है तब तो अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसे ट्रांसफर मान लेना। और सेल है plus deeply out of the money, मतलब deeply out of the money कोई काम का नहीं, मतलब यहाँ पर पुट ऑप्शन कोई काम का ही नहीं है, आप चाहो तो इसे ऐसे कट कर देना, कोई काम का नहीं है, तो मतलब सेल ही सिर्फ बचा है ना, सेल प्लस कोई काम का नहीं, तो मतलब सेल ही तो बचा ना, और सेल बचा तो मतलब आप इसे, अ, रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर मानोगे, आप डी रिकॉग्नाइज कर दोगे। लेकिन अब हम कुछ पॉइंट ऐसे पढ़ेंगे।
जहां पर रिटेन हो रहा है, मतलब रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर नहीं हो रहा, हम कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज करेंगे। पहला वाला पॉइंट ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ा दिया कि जहां पर fix price, sale price plus lenders return, ऊपर का डिफरेंस था, ऑलरेडी पढ़ा दिया मैंने। एंड ये दूसरा, ये दो पॉइंट मैंने नहीं पढ़ाया अभी तक। ये वाला पॉइंट ऑलरेडी मैंने आपको पढ़ा दिया, डीपली इन द मनी वाला, ये भी आपको समझ में आ जाएगा। एंड यहाँ पर अब ये वाला, ये वाला एकदम सिंपल है, सिक्योरिटीज लेंडिंग अरेंजमेंट मतलब कोलेटरल। मतलब क्या हुआ, मान लो मैंने किसी को गिरवी रख दिया, सिक्योरिटीज को मैंने कोलेटरल में किसी को दे दिया, बदले में पैसे वगैरह ले लिए और ऐसे कोलेटरल मैंने लेंड कर दिया, बस सिक्योरिटीज को लेंड किया, मतलब बेचा थोड़ी ना है, वो तो लौट के आएगा ही, बस सिक्योरिटीज को मैंने लेंड किया है, उसे दिया है कुछ टाइम के लिए, वापस से मेरे पास से लौट के आने वाला है, तो मतलब ये कहाँ का सेल हुआ, तो रिस्क एंड रिवार्ड यहाँ पर कहाँ से ट्रांसफर हुआ, इसे मैंने कोलेटरल भी लिख दिया यहाँ पर साइड में। तो ऐसे कोलेटरल मान लीजिए मेरे पास बहुत सारे सेट्स पड़े हुए थे और मैंने क्या किया, ऐसे गिरवी रख के पैसे उठा लिए थोड़े बहुत, तो मेरे पास लौट के आना ही है ना, तो इसलिए हम इसे सेल नहीं मानेंगे। ये आपका आ, हाँ बाद में कल को उसने फॉरफिट वगैरह कर लिया तब वो मान लो अलग बात है, पर अदरवाइज ऐसा नहीं मानोगे और आप मानोगे यहाँ पर रिटेन करो रिस्क एंड रिवार्ड। एंड ये वाला पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, समझाऊंगा मैं, इतना भी इंपॉर्टेंट नहीं पर ठीक है, फिर भी हम समझ लेंगे। ये वाला पहले देखते हैं, a sale of short term receivable in which the entity guarantees to compensate. मतलब जैसे मान लीजिए मैंने आपको पता है, मैंने आपको पांच केजी चावल बेचे, राइस चावल बेचे मैंने आपको पांच केजी, और आपसे मुझे पचास रुपए मिलने, फिफ्टी रुपीज ओनली, फिफ्टी रुपीज मिलने हैं मुझे आपसे। अब क्या हुआ, ये रिसीवेबल मेरा, मुझे फिफ्टी रुपीज मिलने हैं। अब मैंने क्या किया, ये फिफ्टी रुपीज का जो मेरा रिसीवेबल है जो आपसे मिलना है, मैंने राजीव को आ, क्या किया, आ, सील कर दिया। मैंने राजीव को कहा कि अब तू ही उठाना उससे पैसा, पचास रुपए उससे उठा लेना। अब राजीव ने कह दिया कि कल को तेरा स्टूडेंट मुझे पैसा नहीं देगा, तो मैंने कहा मैं गारंटी देता हूँ कल को वो स्टूडेंट मेरा डिफॉल्ट करेगा तो मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, मैं पैसा चुकाऊंगा। वो अगर थर्टी रुपीज देगा तो ट्वेंटी मैं दूंगा, वो अगर जीरो देगा तो फिफ्टी पूरा मैं उसे दूंगा। तो आप सोचिए रिस्क एंड रिवार्ड तो ट्रांसफर हुआ ही नहीं यहाँ पर, है ना, क्योंकि यहाँ पर जो रिसीवेबल मुझे पैसे मिलने हैं, यहाँ पर मैंने गारंटी दे दिया राजीव को कि कोई भी क्रेडिट लॉसेस अगर लाइकली टू ओकर जो होगा, कोई भी क्रेडिट लॉसेस है वो होगा तो मैं उसे दूंगा। बस यहाँ पर एक पॉइंट याद रखना, हम यहाँ पर एक, यहाँ पर फिर भी जजमेंट लगाना होता है, मुझे ये जजमेंट लगाना पड़ेगा कि क्या चांसेस है। अगर अनलाइकली चांसेस है, मैं श्योर हूं कि ये पैसे नहीं डूबेंगे, आप बहुत ही नेक दिल के इंसान हो, आप ऐसा करोगे नहीं, कोई चांस ही नहीं कि ऐसा होगा कि आप डिफॉल्ट करोगे, तब तो ठीक है मैं उसे डी रिकॉग्नाइज कर सकता हूँ। हाँ कल को बाद में फिर भी आप डिफॉल्ट करते हैं, क्या भरोसा, तो अलग बात है, आपको फिर से रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा वगैरह वगैरह, पीएल में दिखाओगे अलग बात है, पर अदरवाइज स्टैंडर्ड आपको छूट देता है कि अगर आप श्योर हो कि ऐसा कुछ होने वाला नहीं तो आप डी रिकॉग्नाइज कर दो। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि क्रेडिट लॉसेस लाइकली चांसेस कि ऑकर होंगे, आप पैसे नहीं दोगे, तब तो फिर मैं इसे क्यों ट्रांसफर मानूं सील ना, तो ऐसा सिचुएशन में मैं इसे ट्रांसफर नहीं मानूंगा। मतलब रिसीवेबल बेच दिया लेकिन नुकसान का सारा भार अपने सर पे है ना, तो ऐसे सिचुएशन में हम इसे कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज करेंगे। मतलब कुल मिला के पूरे पॉइंट में आपको एक ही चीज समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं हमें देखना है कि लौट के हमारे पास ये सारी जिम्मेदारी आ रही है, तब तो मतलब कैसे आप बेचोगे, रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर हो रहा है कि नहीं हो रहा, आप लॉजिकली देखिएगा क्लास में, एग्जाम में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो उम्मीद है आपको ये सारे सिंपल सिंपल पॉइंट आपको समझ में आ रहा है, जिससे मैं आपको पढ़ा भी देता हूँ। Sale of short term receivable, receivable है जो मैंने बेच दिया राजीव को, और मैंने राजीव को गारंटी दिया कि मैं कंपनसेट करूंगा, राजीव ट्रांसफर यहाँ पर राजीव हो गया, मैं राजीव को कंपेंसेट करूंगा फॉर क्रेडिट लॉसेस, अगर किसी प्रकार का लॉस होगा तो मैं कंपेंसेट करूंगा, जो कि चांसेस है कि ऑकर होगा, that are likely to occur, chances है कि ऑकर होगा। तो चलिए उम्मीद है समझ में आया। अब यहाँ पर एक ही पॉइंट बचता है, that is what, sale of a financial asset together with a total return swap that transfer the market risk exposure back to the entity. ये आपको मैं समझाता हूँ, मजेदार है, सुनिए मेरी बात। जैसे कि क्या हुआ, मान लीजिए मैंने आपको पैसे लोन पे दे रखे, मैंने आपको हंड्रेड रुपीज, हंड्रेड नहीं लेता हूँ, फाइव हंड्रेड रुपीज लेता हूँ, मैंने आपको फाइव हंड्रेड रुपीज उधार दिए और आप मुझे क्या करोगे, आने वाले पांच साल तक आप मुझे फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट दोगे। यानी मान लीजिए फर्स्ट ईयर में रेट ऑफ इंटरेस्ट है लाइबोर का, मान लीजिए अब जो भी लाइबोर का ले लेते हैं, मान लीजिए लाइबोर का फर्स्ट ईयर में रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट होगा तो मुझे फिफ्टी रुपीज दोगे, टेन परसेंट का ब्याज दोगे आप मुझे। और अगर सेकंड ईयर में मान लीजिए लाइबोर एट परसेंट हुआ तो फाइव हंड्रेड रुपीज का एट परसेंट कितना हुआ, फोर्टी रुपीज, आप मुझे फोर्टी रुपीज देने वाले हैं वहां पर। और थर्ड ईयर में यही, मतलब जो मार्केट का रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वही रेट ऑफ इंटरेस्ट आप मुझे दोगे। यानी आप फ्लोटिंग, आपने फ्लोटिंग बोरोइंग किया, मैंने फ्लोटिंग में इन्वेस्टमेंट किया, यानी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो मुझे दोगे। एग्रीड, समझ में? मतलब मैंने आपको आज पांच सौ रुपए दिए, ये पांच सौ रुपये मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज पांच साल के बाद आपसे मिलेंगे और एवरी ईयर जो मार्केट का रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा, जो लाइबोर का रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो मुझे देने वाले। ठीक है, अब मैंने क्या किया, ये मेरे लिए क्या फाइनेंशियल एसेट्स है, आपके लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी है। मैंने क्या किया, ये फाइनेंशियल एसेट्स मैंने राजीव को बेच दिया। मैंने आज राजीव का नाम याद कर लो, मैंने राजीव को बेच दिया। ये फाइनेंशियल एसेट्स मैंने क्या किया, राजीव को बेच दिया। अब राजीव को जो मैंने फाइनेंशियल एसेट्स बेच दिया है, अब मैंने क्या किया, राजीव के साथ एक और एक्स्ट्रा ट्रांजेक्शन किया। एक तो मैंने फाइनेंशियल एसेट्स राजीव को बेच दिया, तो अब बताइए अब आगे जाके जो भी फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा वो मुझे मिलेगा कि राजीव को मिलेगा? राजीव को मिलेगा। अब आप मुझे नहीं दोगे ये पैसे। अगर कल को फर्स्ट ईयर में एट परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ तो फोर्टी रुपीज आप राजीव को दोगे। अगर कल को फाइव परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ तो फाइव हंड्रेड का फाइव परसेंट कितना होगा, ट्वेंटी फाइव रुपीज होगा। ट्वेंटी फाइव रुपीज आप किसको दोगे, राजीव को दोगे। अगर फाइव हंड्रेड का मान लीजिए टू परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ तो फाइव हंड्रेड का टू परसेंट टेन रुपीज आप राजीव को दोगे। तो यानी जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा आप किसको मिलेगा, राजीव को मिलेगा, मुझे नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने राजीव को बेच दिया। लेकिन मैंने क्या किया पता है, राजीव को ये तो बेचा, पर साथ साथ में मैंने राजीव से क्या किया, एक स्वैपिंग करा लिया, एक स्वैपिंग करा लिया और स्वैपिंग का जो नॉशनल अमाउंट है ना वो भी फाइव हंड्रेड ही रखा। मैंने स्वैपिंग का जो नॉशनल अमाउंट है वो भी क्या रखा, फाइव हंड्रेड ही रखा, स्वैपिंग करा लिया। और स्वैपिंग में मैंने क्या कहा पता है कि राजीव सुन, तू एक काम कर, ये तो मैंने बेच दिया, अब ये पैसे आप उनको ही दोगे, है ना, जो भी फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा। मैंने राजीव को कहा कि एक काम करते, फाइव हंड्रेड के नॉशनल अमाउंट पे हम एक स्वैपिंग करते, जहां पर राजीव मुझे क्या करेगा, फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा और मैं राजीव को फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट दूंगा। तो यहाँ पर कोई खेल समझ में आपको समझे आप? पहले आप मुझे फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट देते, जबकि अब मैंने बेच दिया है तो ये फ्लोटिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे नहीं, किसको मिलेगा, राजीव को मिलेगा। अब ये तो राजीव को मिलेगा, एग्रीड। अब एक और स्वैपिंग मैंने अरेंजमेंट किया, स्वैपिंग अरेंजमेंट में राजीव मुझे क्या करेगा, फ्लोटिंग देगा, मैं राजीव को फिक्स दूंगा। तो सोचिए ना, हर साल फाइव हंड्रेड पे आप राजीव को फ्लोटिंग दोगे, राजीव के पास फ्लोटिंग आया, पर स्वैपिंग अरेंजमेंट के थ्रू वो फ्लोटिंग वाला राजीव मुझे दे देगा। तो कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि पहले तो आप मुझे दे रहे थे, अब बस फर्क इतना है, पहले आप राजीव को दोगे, राजीव से लौट के मेरे पास ही आए स्वैपिंग के थ्रू और मैं राजीव को फिक्स दूंगा। तो आप खुद सोचिए, यहाँ पर यहाँ पर स्वैपिंग तो स्वैपिंग के थ्रू तो जो मेरा रिस्क एक्सपोजर था वो रिस्क एक्सपोजर तो फिर से आ गया। कैसे आ गया? क्योंकि आप राजीव को जो दोगे, राजीव अब स्वैपिंग के थ्रू मुझे दे देगा। क्योंकि अगर मान लो कल को टू परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ तो टू परसेंट फाइव यूनिट का टू परसेंट आप राजीव को दोगे और फिक्स हमने मान लिया टेन परसेंट फिक्स हमने स्वैपिंग करा लिया। अब कल को टू परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हुआ तो फाइव यूनिट का टू परसेंट टेन रुपीज आप राजीव को दोगे। आया किसके पास? टेन रुपीज राजीव के पास है। और मैंने राजीव से एक और स्वैपिंग अरेंजमेंट किया जहां पर ये मुझे फ्लोटिंग देगा, मैं इसको फिक्स दूंगा, वो भी फाइव यूनिट के सेम नॉशनल अमाउंट पे। तो फाइव यूनिट का टू परसेंट टेन रुपीज राजीव मुझे देगा और मैं तो राजीव को फिफ्टी रुपीज दूंगा टेन परसेंट के हिसाब से। तो जो टेन रुपीज कम पैसा आया वो तो अल्टीमेटली मेरे पास ही है ना लौट के। तो इसीलिए यहां पर क्या हो रहा है, अल्टीमेटली रिस्क एक्सपोजर वापस से लौट के मेरे पास ही आ जा रहा है। और इसीलिए ऐसे सिचुएशन में हम इसे कहेंगे कि रिस्क का ट्रांसफर ही नहीं हो रहा है, रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर ही नहीं हो रहा है। तो आप बोलोगे सर अच्छा रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर नहीं हो रहा है, तब तो फिर आप सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट नहीं मानोगे? जी हाँ, नहीं मानेंगे, हम कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज करेंगे। तो आपने जो एक्स्ट्रा से राजीव से पैसे लिए उसका क्या? हम मानेंगे जो हमने राजीव से पैसे लिए ना वो अलग से राजीव से उधार लिए, कोई फाइनेंशियल एसेट्स बेच के पैसा नहीं दिया राजीव ने, राजीव से हमने पैसे उधार लिए और हम राजीव को फिक्स रेट दे रहे हैं। इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर मैं आपको एक समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर मुझे लग रहा है इंपॉर्टेंट है, समझा देता हूँ। आप स्टूडेंट हो, मैं PRATIK JAGATI हूँ और यहाँ पर राजीव है। अब देखिए आप, मैंने आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ दिए, ठीक है, और फ्लोटिंग रेट पे मान लेते हैं, पहले से समझाने के लिए फर्स्ट ईयर में रेट हो गया टू परसेंट, सेकेंड ईयर में ये बाद में पता चलेगा पर फिर भी समझाने के लिए ले हूँ, सेकेंड ईयर में थ्री परसेंट हो गया और थर्ड ईयर में मान लीजिए एट परसेंटेज हो गया, फिफ्टीन परसेंट हो गया मान लीजिए। तो मैंने क्या किया, ये जो है ना, ये जो मेरा आपसे मिलना है, ये फाइनेंशियल एसेट्स मैंने बेच डाला, सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स मैंने बेच डाला, मैंने बेच डाला ये। तो अब बताइए, अगर मैंने सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स बेच डाला, अगर मैं नहीं बेचता तो मुझे आपसे फर्स्ट ईयर में कितने मिलते हैं? टेन रुपीज़ मिलता, फाइव यूनिट का टू परसेंट है ना। मुझे अगर मैं नहीं बेचता तो मुझे टेन रुपीज़ मिलता। सेकेंड ईयर में थ्री परसेंट यानी फिफ्टीन रुपीज़ मुझे मिलता आपसे, मैं आप मुझे देते। और थर्ड ईयर में आप फिफ्टीन परसेंट यानी फाइव हंड्रेड का फिफ्टीन परसेंट सेवेंटी फाइव आप मुझे देते हैं। तो ये सारे कैश फ्लोस मेरे पास आते हैं, एक्सपोजर मेरा है। देखिए कल को कम ज़्यादा हुआ तो मेरे पास एक्सपोजर आएगा। अब जबकि मैंने बेच डाला किसको, राजीव को, तो बेचने पर अब राजीव को मिलेगा टेन रुपीज़, फिफ्टीन रुपीज़ और आ, कितना सेवेंटी फाइव रुपीज़।
मुझे नहीं मिलेगा, मुझे मिलता पर मैंने बेच डाला इसलिए मुझे नहीं मिलेगा, राजीव को मिलेगा टेन, फिफ्टीन और सेवेंटी फाइव। मैंने क्या किया, राजीव के साथ स्वैपिंग किया एक, जहां पर मैं उसे फ्लोटिंग लूंगा और फिक्स्ड आउटफ्लो दे दूंगा मैं। तो सोचिए अब फर्स्ट ईयर में क्या हुआ, मुझे उसे फ्लोटिंग लेना है, तो फ्लोटिंग कितना है फाइव हंड्रेड, सेम नोशनल अमाउंट पे, सेम नोशनल अमाउंट पे, यानी जो आपका फाइव हंड्रेड का जो हमारा ओरिजिनल वाला है उसी का नोशनल अमाउंट हमने लिया। तो फाइव हंड्रेड का टू परसेंट, टेन रुपीज क्या होगा, राजीव मुझे देगा, तो टेन रुपीज मेरे पास आ गया, स्वैपिंग के थ्रू टेन रुपीज मेरे पास आ गया, है ना। और मैं राजीव को क्या दूंगा, फिक्स दूंगा, फिफ्टी रुपीज दूंगा। राजीव के पास कितना है, फिफ्टी रुपीज है टेन परसेंट के हिसाब से। फिर नेक्स्ट ईयर पे भी फिफ्टीन राजीव मुझे देगा, मैं राजीव को कितना दूंगा, फिफ्टी दूंगा। फिर नेक्स्ट ईयर राजीव मुझे सेवेंटी फाइव देगा, मैं राजीव को कितना दूंगा, फिफ्टी दूंगा। तो देखिए ना, जो मेरे पास आना था बेचने के बाद आया किसके पास, राजीव के पास आया, पर राजीव ने ये वापस से मुझे लौटा दिया स्वैपिंग में और मेरे पास ही आ गया अल्टीमेटली। तो जो रिस्क एक्सपोजर था वापस से लौट के किसके पास आया, मेरे पास आ गया। और मैं राजीव को अल्टीमेटली दे कितना रहा हूँ, फिफ्टी रुपीज, फिफ्टी रुपीज दे रहा हूँ। तो देखिए ना, जब मैंने राजीव को फाइनेंशियल एसेट्स बेचा, मान लीजिए फाइव हंड्रेड रुपीज में बेचा होगा, तो फाइव हंड्रेड रुपीज में बेचा तो बदले में मैं उसे हर साल फिफ्टी रुपीज दे रहा हूँ ना, देखा जाए तो, क्योंकि ये जो टेन फिफ्टीन सेवेंटी फाइव दे रहा है ये तो इसे स्टूडेंट से मिल रहा है तो मुझे दे रहा है। तो अल्टीमेटली देखा जाए तो ये अपनी पॉकेट से नहीं दे रहा है, ये स्टूडेंट से मिला हुआ दे रहा है, बस ट्रांसफर करे, घूम के आ रहा है, मतलब समझिए वाया होके आ रहा है। मतलब आपको दिल्ली से बॉम्बे जाना है, आप दिल्ली से बॉम्बे डायरेक्ट नहीं जाके वाया होके जा रहे हो, ये वाली बात होगी यहाँ पर। और इसलिए ये फिफ्टी रुपीज अल्टीमेटली देखा जाए तो मैं यहाँ पर राजीव से जो फाइव हंड्रेड रुपीज उधार ले रहा हूँ ना, उसी का ब्याज इंटरेस्ट में फिफ्टी रुपीज उसे हर साल दे रहा हूँ। तो इसे इसे सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट मानते हुए सेपरेट लोन अरेंजमेंट मानेंगे और उसका सेपरेट अकाउंटिंग होगा, हम इसे सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट नहीं मानेंगे। मुझे उम्मीद है आपको समझ में नहीं आया तो मैं कुछ नहीं कर सकता, एग्जाम के लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, इतना टफ वो पूछेगा नहीं, और मैं श्योर हूँ जनरली कोई ये पढ़ाता भी नहीं होगा, मैं, मैं, मैं श्योर हूँ यहाँ पर। आप देखिए, पर फिर भी मैंने कोशिश किया, मेरा मन भी कम था, मैंने तो सोचा इसे काट दूं, इसे पढ़ाऊं नहीं, सच बता रहा हूँ, मैंने सोचा इसे हटा दूं, फिर सोचा नहीं चलो पांच मिनट लगेगा पढ़ाई दूंगा, जिसको समझना होगा समझ जाएगा, जिसको नहीं समझ में आया तो भी मैं कहता हूँ कि एग्जाम के लिए बिल्कुल चांस कम है कि आएगा। इसका बस एक क्वेश्चन है, उसका ऑडियो क्लिप मिल जाएगा आपको कहाँ पर, हमारे Jagati Digital Education के एप्लीकेशन में जाएगा, फ्री लेक्चर में, वहां पर इसका ऑडियो क्लिप मिल जाएगा सारे क्वेश्चन का, वहां पर आप बस इसका ऑडियो सुन लीजिएगा एक क्वेश्चन के लिए, आप उतना कर सकते हो। हाँ, आपको थोड़ा सा तो इसका नॉलेज होना पड़ेगा तब वो समझ में आएगा, वो अलग बात है। चलिए, तो उम्मीद है मैंने सारे पॉइंट्स आपको समझा दिए यहाँ पर। हाँ, सारे के सारे पॉइंट्स मैंने आपको समझा दिए। यहाँ पर बस ये स्टार दिया था और ये भी आपका डीपली इन द मनी, या deeply in the money, deeply out of the money exam के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, आप इस पे ध्यान दीजिएगा। तो चलिए ना, उम्मीद है आपको ये सारी चीजें समझ आ गई है। तो हमने ये वाला पॉइंट भी अच्छे से डिस्कस कर लिया, ये दोनों पॉइंट हमने डिस्कस कर लिया। अब कितने बार ये होता है पता है क्या, कितने बार हमें ऐसा पता चलता है कि एंटिटी ने ना ही रिस्क एंड रिवार्ड रिटेन किया सब्सटेंशियली और ना ही ट्रांसफर किया, यानी मान लीजिए फिफ्टी फिफ्टी और है, मतलब सब्सटेंशियली मतलब ninety percent risk and reward transfer है ना, और सब्सटेंशियली कब नहीं, मान लीजिए सिर्फ ten percent risk and reward transfer किया, पूरा का पूरा भार मेरे पे ही है, लेकिन सोचिए फिफ्टी फिफ्टी हो रहा है, fifty percent risk and reward transfer किया, फिफ्टी नहीं भी किया, मतलब ऐसा सिचुएशन आ जाता है कितने बार पता ही नहीं चलता कि रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर हुआ भी या नहीं हुआ, ऐसा सिचुएशन आ जाता है। तो जहां पर मान लीजिए जब कभी भी आपको लग रहा है कि आप जस्टिफाई नहीं कर पा रहे हो, आपको समझ नहीं आ रहा है कि रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर हुआ नहीं हुआ, तो आप मान लीजिएगा चलो ठीक है, neither retain no transfer risk and reward. तो ऐसा सिचुएशन में आप ये देखोगे कि क्या मैं PRATIK JAGATI मैं एसेट पे कंट्रोल कर रहा हूँ। अगर मैं एसेट पे कंट्रोल कर रहा हूं तो मतलब मैंने फाइनेंशियल एसेट्स को ट्रांसफर नहीं किया है, क्योंकि देखिए ना फाइनेंशियल एसेट्स अल्टीमेटली बेचना कब माना जाएगा, जब कंट्रोल मैंने ट्रांसफर कर दिया, और कंट्रोल ट्रांसफर कर दिया कब माना जाता है पता है, जब पास वाला पार्टी के पास अधिकार है कि वो उसके साथ जो चाहे कर सकता है। जैसे मान लीजिए मैंने आईपैड राजीव को बेचा, मैंने आईपैड राजीव को बेचा, अब यहां पर ऐसा हो रहा है कि आईपैड लग रहा है लौट के भी आ सकता है, लौट के नहीं भी आ सकता, ऐसा फीलिंग आ रहा है। तो मैं मान रहा हूं कि आईपैड में रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर हुआ नहीं हुआ मुझे नहीं पता, नहीं जानता मैं, लौट के आ भी सकता नहीं आ सकता, कुछ नहीं पता, सब्सटेंशियली वगैरह कुछ नहीं पता। तो अब मैं देखूंगा कि क्या राजीव के पास यूनिलेटरल पावर है कि वो चाहे तो इस आईपैड को किसी और को बाहर मार्केट में बेच सकते हैं। अगर उसके पास यूनिलेटरल पावर है कि वो इस आईपैड को मार्केट में जब चाहे बेच सकता है, तो मतलब कंट्रोल मेरे पास कहाँ है, मैं तो उस आईपैड को रोक ही नहीं सकता जाकर भी, क्योंकि राजीव चाहेगा तो बेच देगा। लेकिन अगर मुझे दिख रहा है नहीं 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 राजीव बेच ही नहीं सकता इसे मेरे से परमिशन लिए बगैर, कैसे ऐसे कैसे बेच देगा वो, तो ऐसा सिचुएशन में कंट्रोल ट्रांसफर नहीं हुआ। यानी कंट्रोल ट्रांसफर होने का मतलब क्या है कि राजीव के पास राइट है कि वो इस एसेट को बेच सकता बिना मेरे से अप्रूवल लिए, तो मतलब मैंने कंट्रोल ट्रांसफर कर दिया, कंट्रोल उसके पास है, क्योंकि उसके पास कंट्रोल होगा तभी तो मार्केट में बेच पाएगा, नहीं तो मार्केट में कैसे बेच पाएगा। एग्रीड, समझ में आया? तो चलिए ये हमें समझ में आया यहाँ पर। तो अल्टीमेटली मैं इसे थोड़ा सा डिस्कशन कर लूंगा, पर मैं वापस आपको एक बार रिकैप दे दे रहा हूँ मैंने क्या समझाया। मैंने आपको समझाया कि right to cash flow expire हो जाता है, जैसे पेमेंट कर दिया, लीगल रिलीज हो गया, तब हम डी रिकॉग्नाइज करते हैं। कितनी बार हम राइट तो ट्रांसफर करते हैं पर रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर नहीं करते। अगर रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर किया तो डी रिकॉग्नाइज करो, अगर ट्रांसफर नहीं किया रिस्क एंड रिवार्ड तो आप कंटिन्यू टू रिकॉग्नाइज करोगे। कभी कभी ऐसा होता है पता ही नहीं चलता कि रिस्क एंड रिवार्ड ट्रांसफर किया कि नहीं किया। तो आप देखिएगा क्या, जिस ट्रांसफर को मैंने ट्रांसफर किया, राजीव को अगर मैंने ट्रांसफर किया तो क्या उसके पास पावर है कि वो बेच सकता है उसे? क्या कंट्रोल मैंने ट्रांसफर कर दिया? कंट्रोल ट्रांसफर करने का मतलब है कि उसके पास पावर की वो चाहे तो बेच सकता है, प्रैक्टिकल एबिलिटी है कि वो चाहे तो बेच सकता है। प्रैक्टिकल एबिलिटी मैं समझाऊंगा अभी आपको कि उसके पास प्रैक्टिकल एबिलिटी वो चाहे तो बेच सकता है, और अगर वो बेच सकता है दैट मींस व्हाट, कंट्रोल उसके पास है। हम क्या करेंगे, हम मान लेंगे सेल ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स और डी रिकॉग्नाइज कर देंगे फाइनेंशियल एसेट्स को, बात खत्म। तो यहां पर आप देखिए, देखिए यहां पर अब हम ये बात करेंगे whether the entity has retained control of the transfer asset depends on the transferee's ability to sell the asset. मैंने कहा ना कि उसके पास बेचने का एबिलिटी अगर ट्रांसफरी के पास है, राजीव के पास बेचने का एबिलिटी है, तो मतलब मैं मानूंगा मैंने कंट्रोल ट्रांसफर कर दिया। जैसे if the transferee has the practical ability to sell in its entirety to an unrelated third party, वो जिसको चाहे बेच सकता है, and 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 is able to exercise that ability unilaterally.
मतलब वो मेरे से परमिशन नहीं मांगेगा, without needing to impose additional restriction on the transfer, मतलब कोई रेस्ट्रिक्शन वगैरह नहीं है, ये बिंदास ये चाहे तो बिना मेरे से अप्रूवल लिए बेच सकता है। तो मतलब ऐसा सिचुएशन में एंटिटी ने रिटेन नहीं किया कंट्रोल, राजीव के पास ही सारा पावर है, ट्रांसफर के पास सारा पावर है, वो बेच पा रहा है, प्रैक्टिकल एबिलिटी के वो बेच पा रहा है, तो मानेंगे कंट्रोल ट्रांसफर हो गया। चलिए समझ में आया, अच्छे से समझ में आया। तो बाकी सारे केसेस में हम मानेंगे कि रिटेन हो रहा है कंट्रोल, है ना। तो ऐसा सिचुएशन में मानेंगे कि हाँ कंट्रोल ट्रांसफर हुआ है, और अगर बेच नहीं पा रहा है तो मतलब उसके पास कंट्रोल नहीं है, मानेंगे हमारे पास ही कंट्रोल। तो ये देख लेना बेच पा रहा है, बेचने का उसके पास अधिकार है या नहीं है। अब यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल है इस प्रैक्टिकल एबिलिटी। मैं सोचा था कि छोड़ दूं ना पढ़ाऊं, मैंने पहले सोचा था कि छोड़ दूं ना पढ़ाऊं, फिर मैंने सोचा कि नहीं चलो ना पढ़ा देते हैं, दो मिनट लगी है क्या दिक्कत है, फटाफट से पढ़ा देते हैं। तो एग्जाम्पल कुछ कुछ है जहां पर आपको situation when transferee has the practical ability to sell the financial asset. जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैंने राजीव को एक फाइनेंशियल एसेट बेचा है और मैंने राजीव से अधिकार लिया कि मैं वापस से इसे ले लूं, मेरे पास राइट है कि मैं रीपर्चेज कर सकता हूँ। सुनिए मेरी बात, मेरे transferred asset is subject to an option that allows the entity to repurchase. मेरे पास रीपर्चेज करने का ऑप्शन है, मतलब मैंने राजीव को बेच दिया है और मेरे पास अधिकार है कि मैं उसे रीपर्चेज कर सकता हूँ। अब बोलोगे सर यहाँ पर तो सिंपल सी बात है, कंट्रोल ट्रांसफर नहीं हो रहा क्योंकि मैं जब चाहे इसे खरीद सकता हूँ, रीपर्चेज करने का मेरे पास अधिकार है। मैं राजीव को कहूंगा तू मैं तेरे से खरीद सकता हूँ, तू बेचू मत। अब आपको पता है जो फाइनेंशियल एसेट मैंने राजीव को बेचा है ये मार्केट में एक्टिवली ट्रेड हो रहा है, ये मार्केट में एक्टिवली ट्रेड हो रहा है, और मैंने राजीव को कहा कि बेचना मत, देख मेरी बात सुन बेचना मत, तो राजीव ने कहा नहीं बेचूंगा। मैंने कहा बेचना मत, उसने कहा नहीं बेचूंगा। अब क्या हुआ, राजीव ने बेच दिया, <laughs> राजीव ने बेच दिया उसे। पता है क्यों बेच दिया राजीव ने? राजीव ने बोला मार्केट में तो ये एक्टिवली ट्रेड हो रहा है, अभी बेच देते हैं, कल को बाद में जरूरत पड़ेगी तो खरीद के वापस दे देंगे, क्या फर्क पड़ता है। तो अच्छी कही उसने, खरीद के वापस दे देगा मुझे। तो यहाँ पर आप सोचिए, यहाँ पर प्रैक्टिकल एबिलिटी है, मतलब उसके पास वो, मतलब मैं उसे रोक रहा हूँ बेचना मत, पर फिर भी वो बेच सकता है। क्यों? क्योंकि ये मार्केट में एक्टिवली ट्रेड हो रहा है और ये वापस से चाहे तो खरीद के मुझे दे देगा। तो बोलो कि सर यहाँ पर तो फिर वो फेयर वैल्यू वाला कंसेप्ट आ गया। नहीं, उस फेयर वैल्यू वाले कंसेप्ट में तो हमने ये समझा था कि आपका substantially risk and reward transfer हो रहा है, वो तो सारी कंडीशन को मीट कर रहा था। पर यहाँ पर तो हम ये देख रहे हैं ना कि अगर कंडीशन मीट नहीं हो रहा, ट्रांसफर नहीं हो रहा substantially, neither transfer nor retain, तब हम देखते हैं कि कंट्रोल ट्रांसफर हुआ है कि नहीं हुआ, तब हम देखेंगे। मतलब आपका ये सिचुएशन देखिए आ गया, देखिए जब हमें लगेगा कि एंटिटी ने ट्रांसफर ही नहीं किया, नहीं रिस्क एंड रिवार्ड को रिटेन किया, अगर आप बोलोगे वो वाला पॉइंट, तब तो वहां पर तो पता ही चल रहा है ना, ये वाला पॉइंट अगर आप देखोगे तो अगर मान लीजिए आपको दिख ही रहा है कि आप फेयर वैल्यू में खरीदने के पास आपका अधिकार है, तब तो ट्रांसफर सब्सटेंशियली मान ही लिया जाएगा ना। तो जब ट्रांसफर सब्सटेंशियली नहीं माना जाएगा, जब नहीं पता चल रहा है, तब हम कंट्रोल देखते हैं और उस कंट्रोल में हम देखते हैं प्रैक्टिकल एबिलिटी है या नहीं है। अगर उस कंट्रोल में दिख रहा है कि प्रैक्टिकल एबिलिटी है तो ऐसा सिचुएशन में हम क्या मानेंगे कि हाँ हमने आ, हम हमने कंट्रोल ट्रांसफर कर दिया मान लेंगे। तो देखिए यहाँ पर transferred asset is subject to an option that allows the entity to repurchase it and it is traded in the active market. ये एक्टिव मार्केट में ट्रेड हो रहा है, उससे लिंक मत ही करो, आपका दिमाग ज्यादा फ्रेश रहेगा, अच्छा रहेगा। मैं भी क्या भी मतलब उससे लिंक करा रहा था, छोड़ो, आप बस इतना समझिए कंट्रोल ट्रांसफर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये देखोगे। इसके लिए आप ये देखोगे कि क्या ट्रांसफर के पास आ, क्या ये एक्टिवली ट्रेड हो रहा है मार्केट में। अगर एक्टिवली ट्रेड हो रहा है तो मतलब ट्रांसफर ही आज बेच देगा और बाद में खरीद के आपको दे देगा, बात खत्म, है ना। तो मतलब वो बेच सकता है, तो मतलब मानेंगे कंट्रोल ट्रांसफर है, मतलब वो बेचने का उसके पास अधिकार है। और सिचुएशन जब उसके पास प्रैक्टिकल एबिलिटी नहीं रहता, ये कब होगा? जब मान लीजिए मार्केट में ट्रेड ही नहीं हो रहा एक्टिवली, मैंने उससे कहा बेचना मत किसी को, अब ये चाह के भी नहीं बेचेगा, पता है अगर ये बेच देगा क्योंकि मार्केट में तो एक्टिवली ट्रेड ही नहीं हो रहा, तो ये खरीद के कहाँ से देगा मुझे। तो ऐसा सिचुएशन में अगर ये मार्केट में एक्टिवली ट्रेड नहीं हो रहा तो मतलब वो चाहकर भी नहीं बेच पाएगा, और हम इसे मानेंगे कि हाँ ये हमारे पास लौट के आना ही, हम मानेंगे कि कंट्रोल ट्रांसफर मतलब कंट्रोल ट्रांसफर नहीं हुआ, तो मतलब here control transfer, क्योंकि उसका प्रैक्टिकल एबिलिटी है बेचने का, यहाँ पर कंट्रोल नॉट ट्रांसफर। नीचे वाला पॉइंट भी जरूरत नहीं था, पर फिर भी फटाफट से समझा देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर ऐसा हो रहा है कि मैंने आ, सेल किया फाइनेंशियल एसेट्स, मैंने उसे पुट ऑप्शन दिया हुआ, मैंने राजीव को फाइनेंशियल एसेट्स भेज दिया और उसे पुट ऑप्शन दिया कि जब चाहे मुझसे वो वापस लौटा के दे सकते हैं। पर मैंने पुट ऑप्शन जो है ना, उस पुट ऑप्शन में मैंने इतना फायदा दे दिया उसे, मतलब इतना ज्यादा प्रीमियम दे दिया, इतना ज्यादा फायदा दे दिया कि वो सफिशिएंटली वैल्यूएबल हो गया कि अब वो मार्केट में बेचेगा नहीं, वो मुझे ही बेचेगा। तो मतलब प्रैक्टिकल एबिलिटी नहीं है, वो वो मतलब मार्केट में बेचेगा नहीं, वो मार्केट में बेचेगा उसका नुकसान है। मतलब उसके पास प्रैक्टिकल एबिलिटी है मार्केट में बेचने का, पर वो नहीं बेचेगा क्योंकि मैंने इतना प्रीमियम दे दिया उसे, मैंने ऊंचे दाम में खरीदने का वादा कर दिया उसे। तो देखिए यहाँ पर अब a put option or guarantee with respect to the transferred asset, asset which is sufficiently valuable in the sense कि वो कंस्ट्रेन करेगा ट्रांसफरी को from selling the transferred asset। इतना वैल्यूएबल है कि वो किसी और को बेचेगा नहीं, वो मेरे पास ही आएगा। मान लीजिए ऐसी बात होगी कि एक एम्प्लॉई है, उस एम्प्लॉई की सैलरी ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार रुपये होनी चाहिए। मैंने उससे कहा तुझे तीस हज़ार रुपये दूंगा, थर्टी थाउजेंड दूंगा, मेरे पास ही रही हो, मुझे पता वो कहीं नहीं जाएगा क्योंकि उसे उसकी औकात से ज़्यादा मैं सैलरी दे रहा हूँ, वो कहीं नहीं जाएगा, समझ रहे हो। तो वही वाला लॉजिक आप यहाँ पर लगा के समझ लीजिए, क्लियर हो जाएगी, बस समझना तो मैं यहाँ पर कुछ कुछ दिमाग लगा के। तो इस तरीके से ऐसा सिचुएशन में एंटिटी क्या करेगा, उसे होल्ड ही करेगा, जो ट्रांसफर ही वो उसे होल्ड ही करेगा, उसे नहीं बेचेगा। एंड इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, ये आप चाहो तो छोड़ सकते हो, इतना ज़्यादा नहीं, बस दिमाग में थोड़ा सा घुसाना था, मैंने घुसा दिया एंड मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पर ओवरऑल हमने फाइनेंशियल एसेट्स लगभग खत्म कर लिया। अब एक छोटा सा डिस्कशन है, ये भी कर लेता हूँ आपके साथ, जहां पर part of the financial assets को भी हम डी रिकॉग्नाइज करते हैं, इसे फटाफट से डिस्कस कर लेंगे। इसका भी कुछ कुछ क्वेश्चंस जिसका ऑडियो क्लिप आपको वहां पर मिल जाएगा एंड फिर हम आगे प्रोसीड करेंगे। चलिए तो डिस्कस करते हैं to de recognise that is part of a financial assets. कितने बार हम पूरा एंटायर फाइनेंशियल एसेट्स को डी रिकॉग्नाइज नहीं करते, उसका एक प्रोपोर्शनेट पार्ट को भी डी रिकॉग्नाइज करते हैं। जैसे कि आ, ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए मुझे आपसे फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलना है, है ना, मेरा फाइनेंशियल एसेट्स आपका फाइनेंशियल लायबिलिटी है, तो मैं ऐसा कर सकता हूं कि मैंने क्या किया, पूरा का पूरा फाइनेंशियल एसेट ट्रांसफर नहीं किया, उसका part of the financial asset transfer कर दिया। कैसे हो सकता है part of the financial assets? जैसे कि मुझे पता है कि अगर मान लीजिए मैंने आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ उधार दिए तो आप क्या करोगे, फाइव इयर्स का मैच्योरिटी के लिए मैंने आपको उधार दिया, या फिर मान लीजिए आपसे मैंने बॉन्ड खरीदना भी तो उधार देना ही हुआ। मैंने आपसे बॉन्ड खरीदा, आपने मुझे इंस्ट्रूमेंट दिया बॉन्ड, मैंने आपको पैसे दिए, वो उधार देना ही हुआ। तो मान लीजिए मैंने आपसे बॉन्ड खरीदा फाइव ईयर्स की मैच्योरिटी का और आपको मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ आज दिया। अब क्या होगा, first year, second year, third year, fourth year, fifth year, मान लीजिए आप मुझे टेन परसेंट का इंटरेस्ट दोगे, कितना, फाइव हंड्रेड का टेन परसेंट होता है फिफ्टी रुपीज़। तो फर्स्ट ईयर फिफ्टी रुपीज़ दोगे, सेकंड ईयर फिफ्टी रुपीज़ दोगे, थर्ड ईयर फिफ्टी रुपीज़ दोगे, फोर्थ ईयर फिफ्टी रुपीज़ दोगे, फिफ्थ ईयर में फिफ्टी रुपीज़ दोगे, फिर एंड में फाइव हंड्रेड रुपीज़ आप मुझे दे दोगे। तो कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब मैं साफ ये कहना चाहता हूँ आपको, मान लीजिए जीरो ईयर है, first year, second year, third year, इसी का स्विच दे देना, फोर्थ ईयर, फिफ्थ ईयर। तो यहाँ पर ये देखो, अब यहाँ पर हर साल फिफ्टी, हर साल फिफ्टी रुपीज़, फिफ्टी रुपीज़ आप मुझे दोगे और एंड में आप मुझे फाइव हंड्रेड रुपीज़ दोगे। अब सुनिए, हमने जैसे पढ़ा हुआ है कि हम क्या करते हैं, आज अगर हम जो फाइनेंशियल एसेट्स में दिखाऊंगा वो मेरा प्रेजेंट वैल्यू में तो दिखाऊंगा, फ्यूचर में जो पैसा आएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू तो दिखाऊंगा। तो इन सबको क्या करूंगा, प्रेजेंट वैल्यू में पुल करूंगा मैं, और इसको भी प्रेजेंट वैल्यू में पुल करूंगा। तो कहने का मतलब ये है, यहाँ पर मैं साफ ये कहना चाहता हूँ कि ये जो fifty rupees, fifty rupees, fifty rupees है, ये क्या है, ये इंटरेस्ट स्ट्रिप है, इंटरेस्ट का पार्ट है। स्ट्रिप मतलब पार्ट, इंटरेस्ट का स्ट्रिप है, मतलब ये आप इंटरेस्ट दे रहे हो मुझे, है ना, और ये मुझे आप क्या दे रहे हो, प्रिंसिपल दे रहे हो, ये प्रिंसिपल का पार्ट है। तो यहाँ पर बहुत सारा ऐसा सिचुएशन हो सकता है कि मैंने क्या कहा आपसे, मुझे ये कैश फ्लोज मिलने हैं हर साल। मैंने क्या किया, फिर से राजीव को पकड़ा, राजीव को मैंने क्या कहा कि एक काम कर, ये जो मेरा फाइनेंशियल एसेट से जो मेरा कैश फ्लो आएगा ना, एक काम करना तू इसका थर्टी परसेंट ले जा, मतलब थर्टी परसेंट उसका अधिकार हो जाएगा। तो मतलब फर्स्ट ईयर जो फिफ्टी रुपीज मिलेगा उसका थर्टी परसेंट राजीव का होगा, फिफ्टी रुपीज का थर्टी परसेंट कितना, fifteen, one five, fifteen rupees Rajiv का होगा, थर्टी फाइव मेरा होगा। नेक्स्ट फिफ्टी रुपीज का भी थर्टी परसेंट यानी फिफ्टीन रुपीज राजीव का होगा और बाकी मेरा होगा। इसका भी थर्टी परसेंट राजीव का होगा, बाकी मेरा होगा। थर्टी परसेंट यानी fifteen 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 every year Rajiv का होगा, और इसका भी थर्टी परसेंट कितना होता है, वन फिफ्टी रुपीज राजीव का होगा। तो चलिए ना एक काम करते हैं, मैं लिखता हूँ यहाँ पर फिफ्टीन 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 मैंने राजीव को ट्रांसफर कर दिया, और इसका फाइव हंड्रेड का थर्टी परसेंट वन फिफ्टी मैंने राजीव को ट्रांसफर कर दिया यहाँ पर। एंड कैलकुलेटर एक बार यहाँ पर जो मैंने ट्रांसफर किया तो आप देखिए कि यहाँ पर फिफ्टीन फिफ्टीन रुपीज़ अब मुझे नहीं मिलेगा, मतलब मुझे तो thirty five thirty five thirty five मिलेगा। ये फिफ्टीन किसे मिलेगा, ये फिफ्टीन राजीव को मिलेगा, ये सारा फिफ्टीन राजीव को मिलेगा, एंड में वन फिफ्टी भी राजीव को मिलेगा। तो मैं ये देखना चाहूंगा कि राजीव को जो ये मिलेगा कैश फ्लोज, इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या है। मान लीजिए मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है, मान लेते दूसरा लेते ट्वेल्व परसेंट लेते, market rate of interest twelve percent. Obvious सी बात है, यहाँ पर अगर हम इसको खींचेंगे भी तो ट्वेल्व परसेंट से खींचेंगे, वही हमारा फाइनेंशियल एसेट्स होगा। मैं मान लेता हूँ मार्केट रेट ट्वेल्व परसेंट चल रहा है, और बाकी जो आपको मैंने सिखाया हुआ, बाकी एक्स्ट्रा आप एक्सपेंडिचर, प्रीपेड एक्सपेंस जो भी दिखाते हो वो अलग बात है। तो twelve percent market rate of interest है। तो मैं ये देखना चाहूंगा कि ये सारे फिफ्टीन के जो कैश फ्लोस राजीव को मिलेंगे और ये वन फिफ्टी रुपीज जो राजीव को मिलेगा, इसका प्रेजेंट वैल्यू क्या है, कैसे करेंगे। मैं करूंगा fifteen divided one point one two equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus, पांच बार किया, एम आर सी कर दिया मैंने, यानी फिफ्टीन का प्रेजेंट वैल्यू कितना आ रहा है, fifty four point जीरो सेवन आ रहा है। ये जो फिफ्टीन करके पांच बार मिलेगा ना सेवेंटी फाइव रुपीज़ का प्रेजेंट वैल्यू fifty four point zero seven आ रहा है। दूसरा वन फिफ्टी को भी प्रेजेंट वैल्यू में पुल करता हूँ मैं, one fifty divided one point one two equal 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 M plus मत करना, पर एक सिंगल वैल्यू है, पांच बार कर दिया, eighty five point triple one आ रहा है। और इसका टोटल कितना हो जाएगा, plus fifty four point zero seven, one thirty nine point one eight. यानी देखा जाए तो मैंने क्या क्या पता है, देखिए टोटल फाइनेंशियल एसेट्स का वैल्यू ऐसा नहीं कि फाइव हंड्रेड ही आएगा, पर वो डिपेंड करेगा मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से डिपेंड करेगा ये। तो यहाँ पर मेरा कहना ये, वो समझाने का मेरा मुद्दा है भी नहीं, मेरा समझाने का मुद्दा जो वो आप समझिए। कहने का मतलब ये कि one thirty nine point eight rupees देखा जाए तो मैंने ट्रांसफर कर दिया ना, ये one thirty nine point eight rupees तो मुझे मिलेगा नहीं, तो ये one thirty nine point one eight rupees अब मुझे नहीं मिलेगा, अब ये राजीव को मिलेगा। तो ये मेरा फाइनेंशियल एसेट्स मैंने सेल कर दिया, ये part of the financial assets मैं क्या करूंगा, डी रिकॉग्नाइज करूंगा। अब ये one thirty nine point one eight का जो मैंने सेल किया है, इसके बदले मुझे कितने पैसे मिले, इसके बदले मुझे कितने पैसे मिले उसके हिसाब से मैं देखूंगा। मान लो ऐसा भी हो सकता है कि मेरा जो कैरिंग अमाउंट है वो इस रेट पे नहीं, क्योंकि मैं तो पहले से एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड अप्लाई कर रहा हूँ और एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड अप्लाई कर रहा हूँ, शुरुआत में मान लीजिए फिफ्टीन परसेंट ही था, तो उसके हिसाब से मेरा जो कैरिंग अमाउंट था, था अब पता नहीं कितना कैरिंग अमाउंट था, वो भी आप निकालना चाहते हो चलो ठीक है वो भी निकाल लेते हैं, ठीक है कर लेता हूँ आपकी खातिर। Fifty divided one point one five ही मानते पुराना वाला, equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus equal M plus, ये वन सिक्सटी सेवन पॉइंट सिक्स। और फाइव हंड्रेड का भी कर लेते हैं। अच्छा फिफ्टीन कर दिया, गलत हो गया, ये पूरा लेना ना मुझे। Fifty divided one point one five equal M plus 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 M R C. हाँ ठीक है, तो वन सिक्सटी सेवन पॉइंट सिक्स की तो आया था, सही किया था। और लास्ट में फाइव हंड्रेड है, divided one point one five equal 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 पाँच बार two forty eight point five eight. Obviously बात है फिफ्टीन से पुल करूंगा फाइव हंड्रेड ही आएगा ये, sixty seven point six three forty eight नहीं आया क्या? अच्छा कैसे आएगा, फिफ्टीन मैंने टेन परसेंट है ना, तो मैं टेन फिफ्टीन परसेंट लिया तो कैसे आएगा, फिफ्टी रुपीज़ तो टेन परसेंट पार्ट है, तो नहीं आने वाला। चलो फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से था पहले तो फोर हंड्रेड सिक्सटीन था, तो यहाँ पर फोर हंड्रेड सिक्सटीन था। अब क्या होगा, फोर हंड्रेड सिक्सटीन का थर्टी परसेंट देखा जाए तो मेरा यहाँ पर ये चला जाएगा। तो इसका जो कैरिंग अमाउंट जितना मेरा गया इतना मैं डी रिकॉग्नाइज करूंगा और इतना का फेयर वैल्यू अगर मैं पेमेंट करूंगा तो जो भी डिफरेंस है मेरा वो डिफरेंस मैं क्या करूंगा, आपका प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा दूंगा। यानी कहने का मतलब ये है, मुझे आपको ये समझाना था, अल्टीमेटली मुद्दा ये था कि आपको ये देखना है कि कैरिंग अमाउंट कितना है। अगर थर्टी परसेंट डिस्पोज करोगे तो कैरिंग अमाउंट का थर्टी परसेंट आपका डी रिकॉग्नाइज हो जाएगा। आपको देखना है आपको पैसे कितने के फेयर वैल्यू ट्रांसफर हो रहा है उतना आपको पैसा मिल जाएगा, और जितना आपको पैसा मिला उसके अकॉर्डिंगली जो भी डिफरेंस है वो पीएल में जाएगा। तो यहाँ पर अल्टीमेटली देखिए छोटा सा पार्ट है, आपको बस इतना समझना भी यहाँ पर कि हम चाहे तो part of the cash flows भी किसी को बेच सकते हैं। तो ऐसा सिचुएशन में part of the financial asset de recognise होगा। ऐसा हो सकता है कि एंटायर कैश फ्लो का मैंने thirty percent, forty percent, fifty percent बेच दिया होगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि सिर्फ इंटरेस्ट स्ट्रिप का, जो इंटरेस्ट स्ट्रिप है हमारा फिफ्टी रुपीज, इसका मैंने फोर्टी परसेंट या थर्टी परसेंट जो भी है बेच दिया, या फिर सिर्फ और सिर्फ प्रिंसिपल का थर्टी परसेंट मैंने बेच दिया, ऐसा पॉसिबिलिटी है। हाँ, ऐसा नहीं चलेगा कि आप first third year first three years का आप बेच दोगे तो फिर आइडेंटिफाई करने में मुश्किल होता है, तब हम ये नहीं कह सकते पार्ट ऑफ दैट, क्योंकि एंटायर का पहला तीन साल का बेच दे रहे हो तो आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कितना परसेंटेज आपने बेचा है। पर हाँ, मैं आपको बस ये तीन बातें बताना चाहता हूँ। अगर तीन पॉइंट में से कोई भी पॉइंट आपका मैच करता है तो आप समझ जाइए कि आपने part of the financial assets बेचे है और पार्टली वो डी रिकॉग्नाइज हो जाएगा। पहला मैंने ये कहा कि एंटायर कैश फ्लो का थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट जो भी आपने बेच दिया, यानी जितने फ्यूचर कैश फ्लो से उसका प्रेजेंट वैल्यू आपने निकाल के देखेंगे, आप उतना बेच दिया आपने थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट। या फिर आपने इंटरेस्ट का जो पोर्शन है, इंटरेस्ट स्ट्रिप जो है, इसका आपने कुछ पोर्शन बेच दिया, या फिर जो प्रिंसिपल स्ट्रिप है, प्रिंसिपल स्ट्रिप का कुछ पोर्शन आपने बेच दिया। तो ऐसे सिचुएशन में हम part of the financial assets को डी रिकॉग्नाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए पहला पॉइंट में a part comprises only specifically identified cash flows from a financial assets, मतलब ये जो कैश फ्लोस है ना, इसका आपने आ, कुछ पोर्शन बेच डाला, ये सारे कैश फ्लोस का, ये जो सारे कैश फ्लोस है इसका आपने कुछ पोर्शन बेच डाला, यानी राइट टू, हाँ कुछ पोर्शन बेच डाला, या फिर आपने इंटरेस्ट पार्ट को पूरा बेच डाला, पूरा ये थर्टी परसेंट जो भी चलेगा। तो यहाँ पर आप देखिए क्या लिखा हुआ है, entity transfer the right to interest strip cash flows. हाँ, ऐसा हो सकता है कि मैं पूरा का पूरा इंटरेस्ट बेच दूंगा, इंटरेस्ट का प्रेजेंट वैल्यू मैं बेच दूंगा, प्रिंसिपल मैं अपने पास ही रखूंगा, ऐसा पॉसिबिलिटी है। और जैसे मैंने कहा कि इसके अलावा और भी पॉसिबिलिटी है कि मैंने प्रिंसिपल बेच दिया और इंटरेस्ट अपने पास रख लिया तो भी चलेगा। और या फिर ऐसा पॉसिबिलिटी कि मैंने क्या किया, इंटरेस्ट का कुछ पोर्शन बेच दिया या पूरे एंटायर कैश फ्लो का कुछ पोर्शन बेच दिया। आप देखिए यहाँ पर हमने एट्टी परसेंट बेच दिया सारे कैश फ्लो का, फिफ्टी का एट्टी परसेंट, फिफ्टी का एट्टी परसेंट, फिफ्टी का एट्टी परसेंट, फाइव हंड्रेड का एट्टी परसेंट, ऐसा भी हो सकता है हमने बेच दिया। और या फिर यहाँ पर आप नीचे देखोगे तो यहाँ पर क्या कहा, हाँ एंटायर कैश फ्लो का आपने एट्टी परसेंट बेच दिया। अलग अलग सिचुएशन हो सकता है यहाँ पर आपका, अलग अलग सिचुएशन कैसे भी आप करोगे, यानी ये पूरा का पूरा आपको देखने की जरूरत ही नहीं, जो मैंने आपको नीचे समझाया, इंटरेस्ट स्ट्रिप पूरा बेच दिया या इंटरेस्ट स्ट्रिप का कुछ पोर्शन बेच दिया, फोर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट जो भी है। प्रिंसिपल स्ट्रिप पूरा बेच दिया या प्रिंसिपल स्ट्रिप का कुछ पोर्शन बेच दिया, थर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट जो भी है, या पूरा एंटायर कैश फ्लो का आपने पूरा बेच दिया तब तो पूरे रिकॉग्नाइज हो जाएगा, आपने उसका कुछ पोर्शन बेच दिया फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट जो भी आपने बेच दिया। तो ऐसा सिचुएशन में part of the financial assets हम क्या करते हैं, डी रिकॉग्नाइज करते हैं। ऑब्वियसली बात है हमारे बुक्स में आज की डेट में कैरिंग अमाउंट क्या है और हम देखेंगे तो ऑब्वियसली बात है थर्टी परसेंट बेचोगे तो थर्टी परसेंट डी रिकॉग्नाइज होगा एंड अकॉर्डिंगली आप उसका आ, कि या फिर आपको अगर दिख रहा है कि नहीं हमने सिर्फ इंटरेस्ट कैश फ्लो बेचा तो हम सीधा थर्टी परसेंट तो माइनस कर नहीं सकते, ऐसा भी होगा सिर्फ फिफ्टी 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 बेचा हमने, ये नहीं बेचा, तो हम कैसे हम वहां पर हम कह सकते हैं कि परसेंटेज है, तो हम ओल्ड से हम निकालेंगे फिफ्टी ओल्ड वाला जो आपका इंटरेस्ट रेट है उसके बेसिस में आप प्रेजेंट वैल्यू में निकाल के पता कर लोगे कि कैरिंग अमाउंट के अंदर कितना छिपा हुआ है। तो जितना कैरिंग अमाउंट के अंदर आपका छिपा हुआ है और कितना पैसा आपके पास आ रहा है और उसका डिफरेंस जो है वो कहाँ चला जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। हालांकि इससे रिलेटेड ज़्यादा कुछ एग्जाम्स में आपका कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन इतना कुछ फ्रेम हुआ भी नहीं, नहीं होगा। एग्जाम में आपको पूछेंगे तो डायरेक्टली थ्योरी टाइप का क्वेश्चन पूछेंगे और वो बोलेंगे कि इस तरीके से आपका कैश फ्लोज का कुछ पोर्शन बेचा जा रहा है, तो आप बताइए हमें कि हम यहाँ पर इसको क्या करें, डी रिकॉग्नाइज कर सकते कि नहीं कर सकते फाइनेंशियल एसेट्स को, ऐसा पूछा जाएगा। और जबकि रिविजन अभी हम कर रहे हैं, है ना, तो यहाँ पर हम इसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे एंड यहाँ पर मैं इतना ही रखूंगा। और साथ ही साथ जो इसके क्वेश्चंस है, जो इसके क्वेश्चन एकदम थ्योरी टाइप के कुछ कुछ क्वेश्चन है, वो एग्जाम पर्पस के लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं, पर फिर भी एक बार देख लीजिएगा, सुन लीजिएगा, जो हमारा ऑडियो क्लिप है वो सुन लीजिएगा, आपका क्लियर हो जाएगा। तो उम्मीद है आपको समझ आ गया जो मैं समझाना चाहता था, आपको अच्छी तरीके से समझ आ चुका है यहाँ तक। तो यहाँ तक हमने फाइनेंशियल एसेट्स को ओवरऑल कंप्लीट कर लिया, इसका डी रिकॉग्निशन कैसे हुआ हमने समझ लिया। अब हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे de recognition of financial liability. चलिए नेक्स्ट डिस्कशन करते हैं de recognition of financial liability. ये फटाफट हो जाएगा हमारा, दैट इज फाइनेंशियल एसेट्स मैंने समझा दिया। अभी डी रिकॉग्निशन कब करेंगे फाइनेंशियल लायबिलिटी, रिकॉग्नाइज कैसे करना होता है हमें पता है। फाइनेंशियल लायबिलिटी के केस में आप दो ही मेथड से रिकॉग्नाइज करते हो, दैट इज व्हाट, एक आपका हो गया एफ बी टी पी अकाउंटिंग, एक हो गया हमारा एमोर्टाइज कॉस्ट, है ना, ये मेथड हमारा हो गया। इसी दो मेथड में हम अकाउंटिंग करते हैं। एफ बी टी यू सी इसमें कभी भी नहीं लगता, और एफ बी टी पी भी आप तब करते हो जब आप मान लीजिए क्या या तो फिर contingent consideration as per Ind AS 103 या फिर आप ट्रेडिंग पर्पस के लिए हेल्ड कर रखे हो तब, अदरवाइज हम हमेशा मैक्सिमम केसेस में एमोर्टाइज कॉस्ट मेथड ही लगता है। हाँ, और अगर मिसमैच है तो ऐसा सिचुएशन में भी मान लीजिए आपने एक फाइनेंशियल लायबिलिटी का दूसरे फाइनेंशियल एसेट से लिंक है, दोनों क्लोजली रिलेटेड है, दोनों का लिंक है अगर, तो ऐसा सिचुएशन में अगर आपको दिख रहा है कि एक वाले पे एफ बी टी ओ सी लगा रहे हो, दूसरे में एमोर्टाइज लगा रहे हो, तो यहाँ पर दोनों का लिंक है, तो ऐसा सिचुएशन में दोनों को ही एफ बी टी पे लगा सकते हैं, मिसमैच अगर हो रहा हो तो ऐसा सिचुएशन में वो सारा डिस्कशन हमने करा था। अभी जिसे हम de recognition of financial liability की बात करेंगे कि कब हम अपने बैलेंस शीट से फाइनेंशियल लायबिलिटी को रिमूव करेंगे, है ना, फाइनेंशियल लायबिलिटी को कब हम अपने बैलेंस शीट से रिमूव करेंगे या part of the financial liability को अपने बैलेंस शीट से रिमूव करेंगे। पार्ट भी हो सकता है, पार्टली पेड होता है तो भी तो हम रिमूव करते ही है, तो और या फिर मान लीजिए पार्टली अपने किसी और को ट्रांसफर कर दिया, बहुत सारी बातें हो सकती है। तो यहाँ पर बेसिकली कहने का मतलब ये कि आप बैलेंस शीट में से अपने फाइनेंशियल लायबिलिटी को तब रिमूव करते हो जब वो एक्सटिंग्विश होते हैं। एक्सटिंग्विश का मतलब आपने डिस्चार्ज कर दिया, फिर एक्सपायर हो गया, आपको पैसे नहीं देने और आपको लीगल रिलीज मिल चुका है, है ना। जो क्रेडिटर है, मैं डेटर हूँ, मतलब इस बार आपको मुझसे पैसे मिलने हैं, आपको मुझसे पैसे मिलने हैं, मैं आपका डेटर हूँ और आप मेरे क्रेडिटर हो, तो मुझे पैसे देने हैं, आपका मैं क्या हो गया, डेटर हो गया, और आप मेरे क्या हो गए, क्रेडिटर हो गए, है ना। तो इस बार मैं डेटर हूँ आपका, डेटर की पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, मैं डेटर हूँ क्योंकि मुझे पैसे देने हैं, मेरे लिए लाइबिलिटी। तो यहाँ पर आपको ये समझना है कि कब एक्सटिंग्विश होगा, जब ऑब्वियसली बात है मैं लाइबिलिटी को डिस्चार्ज कर दूंगा। अब मैं लाइबिलिटी को कैसे डिस्चार्ज कर सकता हूँ, मान लीजिए आपको मुझसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मिलना है, आपको मुझसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मिलना है, मेरी लाइबिलिटी है, मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ को कैश में भी डिस्चार्ज कर सकता हूँ। हाँ, ऐसा पॉसिबिलिटी कि मैंने डिस्चार्ज किया फिफ्टी थाउजेंड नहीं फोर्टी फाइव थाउजेंड का डिस्चार्ज किया, फाइव थाउजेंड आपने माफ कर दिया तो भी पूरा हटा दूंगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि फिफ्टी थाउजेंड में फोर्टी फाइव थाउजेंड मैंने डिस्चार्ज किया, फाइव थाउजेंड स्टिल आपको देना है, तब तो पार्टली मैं डी रिकॉग्नाइज करूंगा फोर्टी फाइव थाउजेंड। पर कितने बार ऐसा होता है ना, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल लिया था उससे पहले वाला नेट सेटलमेंट वाला, तो यहाँ पर आपने मुझे लीगल रिलीज दे दिया फोर्टी फाइव थाउजेंड में, नेट सेटलमेंट कर दिया, कहा कि और देने की जरूरत नहीं। तो ऐसा सिचुएशन में फाइव थाउजेंड मेरा फायदा हो गया जो कि मेरा पीएल में चला जाएगा। तो यहाँ पर बेसिकली ये होगा कि एदर मैं आपको कैश पेमेंट करके डिस्चार्ज कर दूंगा, या फिर मैंने आपको कैश पेमेंट नहीं किया, मैंने दूसरा कोई अनदर फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट दे दिया, कोई अनदर फाइनेंशियल एसेट दे दिया, मैंने आपको कंपनी कंपनी के शेयर दे दिए, बदले में पैसे देने थे आपको, बदले में शेयर दे दिया, तो कोई अनदर फाइनेंशियल एसेट्स देके मैंने आपको डिस्चार्ज कर दिया। और या फिर मान लीजिए मैंने, मेरे शॉप है, आप, आप, आपको मुझसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मिलना है, मैं आपको पैसे नहीं दे रहा, आप आए मेरे शॉप में और सामान उठा के लेके चले गए, कहा फिफ्टी थाउजेंड का ये वो कुछ कुछ सामान उठा लिया, फिफ्टी थाउजेंड का गुड्स एंड सर्विसेज मेरे से ले ले। कितने बार होता है ना, आप देखिएगा कि कोई बंदे से आपको पैसे मिलना है, देख रहे हो पैसा नहीं दे रहा है, तो आप सोच रहे हो ठीक है गुड्स एंड सर्विसेज से उठा लेते, एटलीस्ट पैसे आ जाएंगे, तो गुड्स एंड सर्विसेज से भी आप पैसे की रिकवरी कर सकते हो। तो कहने का मतलब ये कि मैं बीइंग अ डेटर आपको कैश भी दे सकता हूँ, फाइनेंशियल एसेट्स भी दे सकता हूँ, या फिर गुड्स एंड सर्विसेज भी दे सकता हूँ। अब आपके दिमाग में शायद शायद एक ख्याल आ रहा होगा कि सर आपने इनिशियली समझाया था कि जब हम मान लीजिए, अगर मान लीजिए मुझे आपको पैसे अ, अ, मैं डिस्चार्ज कर रहा हूँ या फिर मुझे आपसे कोई गुड्स एंड सर्विसेज मिल रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में उसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं मानते। I agree. मान लीजिए ऐसा हुआ है जहां पर आपने मुझे पैसे दिए हैं और मेरा ऑब्लिगेशन आपको पैसे देने का नहीं, मेरा ऑब्लिगेशन आपको सिर्फ गुड्स एंड सर्विसेज देने का है, तब वो मेरे लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी नहीं है, क्योंकि मेरा ऑब्लिगेशन आपको पैसे देने का नहीं है, मेरा ऑब्लिगेशन मतलब आप मांग भी नहीं सकते मेरे से पैसा, है ना। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैं कोचिंग कराता हूँ और मैंने आपने मुझे टेन थाउजेंड रुपीज़ दे दिया, तो मेरा ऑब्लिगेशन यहाँ पर आपको कोर्स प्रोवाइड कराना, मेरा ऑब्लिगेशन पैसे देने का नहीं है, तो वो सिंपल सी बात है मेरे लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी नहीं होगा, है ना, और आपके लिए भी फाइनेंशियल एसेट नहीं होगा। समझ में आया मैं ये चीज़। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि यहाँ पर मान लीजिए आपको मुझे पैसे ही देना है पर मैं गुड्स एंड सर्विसेज के थ्रू सेटल करूँ, यानी कहने का मतलब दोनों में डिफरेंस ये कि जब स्टार्टिंग से कॉन्ट्रैक्ट ही ऐसा है कि जहां पर मुझे आपको पैसे देने नहीं है, नहीं मुझे फाइनेंशियल एसेट देने हैं, मुझे आपको गुड्स एंड सर्विसेज ही देना, तब तो वो फाइनेंशियल एसेट नहीं है, मेरे लिए फाइनेंशियल लायबिलिटी नहीं है। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आपको मुझे पैसे ही देने हैं, आपको मुझे कोई गुड्स एंड सर्विसेज नहीं देना है, पर वो पैसे का सेटलमेंट मैं कर रहा हूं थ्रू गुड्स एंड सर्विसेज, तो अलग बात है, आप मान रहे हो तभी मैं कर रहा हूं। तो यहाँ पर ये सेटलमेंट करने से पहले, मतलब कहने का मतलब गुड्स एंड सर्विसेज देने से पहले वो फाइनेंशियल एसेट ही था, मुझे आपको पैसे ही चुकाने थे। अब पैसे के बिहाफ में मैं आपको गुड्स एंड सर्विसेज दे रहा हूँ और आप एग्री कर रहे हो, है ना, कोई आप पे कोई बाउंडेशन नहीं कि आपको गुड्स एंड सर्विसेज लेना पड़ेगा, है ना। मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि गुड्स एंड सर्विसेज ले लो, आप मान गए तो अलग बात है, इसलिए उससे पहले तक तो ये फाइनेंशियल एसेट था और अब तो ये डिस्चार्ज ही हो जाएगा, तब तो फिर बात ही खत्म। तो ये आप समझिएगा इनिशियल से, ये शुरुआत से ये गुड्स एंड सर्विसेज देने का नहीं था, ये बाद में हम देख के सेटल कर रहे हैं। तो ये डिफरेंस मुझे आपको समझाना था। यानी कहने का मतलब आप ये समझ चुके होंगे कि हम किसी भी फॉर्म में हम डिस्चार्ज कर देंगे, ऑब्वियसली बात है वो फॉर्म आपके लिए भी एग्रीएबल होना पड़ेगा, वो फॉर्म आपके लिए भी एग्रीएबल होना पड़ेगा। जबरदस्ती ऐसा भी नहीं कि मैं आपको शेयर्स पकड़ा दूं, आपको अल्टीमेटली मिलना पैसे ही है या फिर कोई फाइनेंशियल एसेट्स मिलना है और मैंने उसको किसी भी फॉर्म में सेटल किया जिसमें आप भी एग्री हो और मैंने इस तरीके से अपना लाइबिलिटी को डिस्चार्ज कर दिया। और या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर आपने मुझे लीगली रिलीज कर दिया, कम पैसा दिया मैंने आपको या फिर पैसे नहीं दिए और आपने मुझे अपनी मेरी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आपको पैसा देने की उससे आपने मुझे रिलीज कर दिया, तो मेरा लाइबिलिटी डिस्चार्ज हो गया। इन्हें लाइबिलिटी डिस्चार्ज दो तरीके से कर सकते हो, या तो पेमेंट वगैरह कर दिया, सेटल कर दिया, या फिर आपने मुझे लीगली छोड़ दिया, बोला जा अपनी जिंदगी जी ले, पैसे देने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे सिचुएशन में हम लाइबिलिटी को डी रिकॉग्नाइज करते हैं। अब आगे मैं एक और कहानी आपको सुनाना चाहता हूँ, ये आप ध्यान से सुनिएगा। कितनी बार ऐसा होता है कि मुझे आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज देने, मैंने क्या किया, किसी दूसरे बंदे को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज दे दिया और आपसे कहा कि उससे ले लेना, मान जाओगे क्या आप? सोचिए मेरी बात। मान लीजिए फिर से मैं राजीव को बीच में ला रहा हूँ, मैंने राजीव, मैंने आपको क्या कहा कि आपको मुझसे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलना है, मैंने आपसे कहा कि मैं राजीव को फिफ्टी थाउजेंड दे चुका हूं, आप उनसे ले लीजिएगा, और राजीव ने भी हाँ भर दिया, ठीक है वो आपको दे देगा। तो आप बताइए क्या अब आप मान जाओगे क्या मैं अपना ऑब्लिगेशन डिस्चार्ज कर दूं? नहीं, आपको क्या पता उस पर ट्रस्ट ही नहीं है, आपको उस पर ट्रस्ट ही नहीं है, आपने कहा कि नहीं चलेगा ऐसा, आप मान ही नहीं रहो, तो मैं आपको बाउंड नहीं कर सकता ना, तब मैं अपनी लाइबिलिटी को डिस्चार्ज नहीं करूंगा, मैं नहीं मानूंगा मेरी लाइबिलिटी एक्सटिंग्विश हो रही है, है ना। तो यहां पर कहने का मतलब ये कि अगर मैं थर्ड पार्टी को लाइबिलिटी ट्रांसफर कर दे रहा हूं, उसमें आपकी भी रजामंदी होनी पड़ेगी। आपकी अगर उसमें रजामंदी नहीं है तो डेट मीन्स व्हाट, मैं अपनी लाइबिलिटी को डिस्चार्ज नहीं कर सकता, क्योंकि आप वहां पर मान ही नहीं रहे हो। आप बोलोगे मैं तो तुझे जानता हूं, मैं तो PRATIK JAGATI को जानता हूं, मैं तो PRATIK JAGATI को पकड़ूंगा, है ना, मैं दूसरे को नहीं जानता, मैं राजीव को नहीं जानता, ऐसा बोल सकता हूँ। तो ऐसा सिचुएशन में मैं लाइबिलिटी को एक्सटिंग्विश नहीं करूंगा। हाँ, ऐसा हो सकता है कि मैंने राजीव को पेमेंट कर दिया और आपने भी मुझे लीगली रिलीज कर दिया, आप मान गए कि ठीक है आप उससे पैसे ले लोगे, आपने रजामंदी दे दी, तब मैं अपनी लाइबिलिटी को डिस्चार्ज कर सकता हूं। यानी सिर्फ और सिर्फ मैं अपनी लाइबिलिटी दूसरे थर्ड पार्टी को ट्रांसफर कर दूं, इससे मैं कभी भी अपनी लाइबिलिटी, अ, डिस्चार्ज कर रहा हूं माना नहीं जाएगा। प्रोवाइडेड ये तभी माना जाएगा जब आप मुझे लीगली रिलीज करोगे और आप एक्सेप्ट कर लोगे कि आप उससे पैसे लोगे, मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है, अब आप जाने वो जाने, तो अलग बात, ये समझ में आया। हाँ, और ऐसा भी सिचुएशन आ सकता है कि मान लीजिए मैंने राजीव को पेमेंट ही नहीं किया, मैंने राजीव से कहा कि मैं तुझे पेमेंट कर दूंगा, तू एक काम करना, तू उससे पेमेंट कर दे, और आप मान भी गए, तो ठीक है आप मान गए, अब आपका तो ऑब्लिगेशन मेरे सर से गया क्योंकि मैंने कह दिया आप राजीव से ले लेना, आप मान गए, तो मैं लाइबिलिटी डिस्चार्ज कर दूंगा, पर अभी तक मैंने राजीव को पैसे तो नहीं दी, उसे तो देने, तो मेरा नया डेट ऑब्लिगेशन आ जाएगा, है ना। क्योंकि अब मैं ये नहीं कहूंगा कि पेएबल टू स्टूडेंट, है ना, जो भी आपका नाम पेएबल टू स्टूडेंट हो जाएगा, उसकी जगह में मैं लिख दूंगा पेएबल टू स्टूडेंट, तो मैं डिस्चार्ज कर दूंगा, मैं लिखूंगा पेएबल टू राजीव। तो ये सारी बातें आपको समझना है, वही सारी बातें यहाँ पर थ्योरेटिकली लिखा हुआ है, मैं आपको समझा दे रहा हूँ, मैंने आपको समझा दिया सारी चीजें, बस एक बार रीड कराऊंगा देखिए ताकि आपको और क्लियर हो जाए। A debtor pays a third party to assume an obligation, मतलब मैं डेटर हूं, थर्ड पार्टी कौन होगी यहाँ पर, राजीव, ठीक है, मैं डेटर हूं, ये कौन है, PRATIK JAGATI है। PRATIK JAGATI ने थर्ड पार्टी यानी राजीव को पैसे दे दिए, पेमेंट कर दिया, देखिए, है ना, to assume an obligation and notify its creditor, notify कर दिया गया किसे, क्रेडिटर को, यानी ये क्रेडिटर कौन हो गया, स्टूडेंट हो गया।
That the third party has assumed, यानी राजीव ने अज्यूम कर लिया अपना obligation, the debtor does not de recognise it. तो यहाँ पर PRATIK JAGATI इसे डी रिकॉग्नाइज नहीं कर सके अनलेस आप अप्रूवल दे दो। और यहाँ पर क्या लिखा हुआ, unless the condition is met, और ये कंडीशन कौन सा है, ये वाला। देखिए यहाँ पर ये जो मैंने एरो दिया है ना, ये वाला कंडीशन मीट होना चाहिए, और ये कंडीशन के जहां पर आप लीगली रिलीज कर दोगे मुझे तब माना जाएगा। समझ में आया? ठीक है, पूरा समझ में आया जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। और यहां पर अगर मान लीजिए लीगल रिलीज मिला तो ही डेटर को एक्सटिंग्विश करेगा, अदरवाइज एक्सटिंग्विश नहीं करेगा। ये सारी बातें मैंने आपको समझा दी अच्छे तरीके से। दूसरा एक और पॉइंट, अब ऐसा भी तो सिचुएशन हो सकता है कि जहां पर मैंने राजीव को पैसे दूंगा कहा है पर दिया नहीं राजीव को, राजीव को पैसे दूंगा कहां पर दिया नहीं है, और आपको भी मैंने मेंशन कर दिया कि अब उनसे ले लेना और आप मान गए कि हाँ ले लोगे, तो आपका लायबिलिटी तो डिस्चार्ज होगा, पर नया डेट ऑब्लिगेशन राजीव का मुझे दिखाना पड़ेगा। तो डेटर क्या करेगा, नया debt obligation to the third party, यानी जो राजीव को पैसे देने हैं उसका नया डेट ऑब्लिगेशन दिखाया जाएगा। यही चीज मैं आपको चिल्ला चिल्ला के समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो उम्मीद है मैंने जो आपको समझा पूरा लॉजिकल बातें मैंने आपको कही, और उम्मीद है आपको ये सारी बातें अच्छी तरीके से समझ आ गई। मतलब मैं एरे गहरे किसी को भी थर्ड पार्टी को ट्रांसफर नहीं कर सकता, मुझे आपकी रजामंदी मिलेगी तभी मैं लायबिलिटी डिस्चार्ज क्या माना जाएगा। अगर पेमेंट कर दिया तो अच्छी बात है, नहीं पेमेंट किया तो नया डेट ऑब्लिगेशन आपका आ जाएगा। ये सारी बातें मैंने आपको समझाई और मुझे उम्मीद आपको समझ में आ गया। अब अगर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की बात करें तो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट यहाँ पर देखिए सिंपल सी बात है, मैं आपको समझा रहा हूं। मान लीजिए मेरा फाइनेंशियल लायबिलिटी का कैरिंग अमाउंट 50 करोड़ है, एग्जांपल से समझा दे रहा हूं। मेरा कैरिंग अमाउंट 50 करोड़ रुपीस है, मैंने क्या किया, आपको 30 करोड़ रुपीस कैश दे दिया और आपको डिबेंचर इशू कर दिया 15 करोड़ के, यानी कुछ पैसे मैंने कैश दे दिए और कुछ कंसीडरेशन मैंने नॉन कैश दे दिया, है ना। तो यहां पर 50 करोड़ था, 30 करोड़ और 15 करोड़ मैंने आपको दे दिया, तो 45 करोड़ का तो मैंने आपको दे दिया। अब 45 करोड़ का सेटलमेंट हो गया और आपको स्टिल मुझे 5 करोड़ देना था, तो 5 करोड़ का लायबिलिटी स्टिल देखेगा। पर मान लीजिए आपने सेटल कर दिया, अब मुझे आपको और कुछ नहीं देना, मैंने ये दो दे के पूरा का पूरा 100% सेटलमेंट कर दिया, तो कहने का मतलब 50 करोड़ का लायबिलिटी को डिस्चार्ज किया मैंने, कितने रुपए देके, 45 45 करोड़ देके डिस्चार्ज किया, तो 5 करोड़ क्या हो गया फायदा, और ये 5 करोड़ फायदा प्रॉफिट में दिखाया जाएगा। तो यही मैंने एग्जांपल यहाँ पर बना दिया। आप देखिए the difference between the carrying amount of a financial asset extinguish और ट्रांसफर्ड, यानी जो भी कैरिंग अमाउंट इतने का हमारा ट्रांसफर हो रहा है और कंसीडरेशन हमने जो पे किया इंक्लूडिंग नॉन कैश, यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज भी हो सकता है इसके जगह पे। मान लीजिए मैंने 15 करोड़ का नहीं 10 करोड़ का डिबेंचर दिया और 5 करोड़ का गुड्स एंड सर्विसेज दिया, तो कैसे भी आप कैश नॉन कैश मिला के आपने जितने पैसे दिए जो डिफरेंस है घाटा या फायदा प्रॉफिट या लॉस में चला जाएगा। ऐसा भी हो सकता है मैंने 55 करोड़ का कंसीडरेशन दे दिया कैश नॉन कैश मिला के और 50 करोड़ का लाइबिलिटी था, तो 5 करोड़ लॉस हो जाएगा मेरा, पीएल में डेबिट हो जाएगा। सिंपल सी बात है, उम्मीद है समझ में आ गया। बाकी नोट्स तो आपको ये टेलीग्राम में मिल ही जाएगा। अब आगे एक और बात है, यहाँ पर एक गारंटी से रिलेटेड बात है, एकदम सिंपल सी बात है कि क्रेडिटर ने रिलीज कर दिया डेटर को, आप क्रेडिटर हो मैं डेटर हूं, आपने मुझे रिलीज कर दिया और मैंने आपको गारंटी दिया कि अगर मान लीजिए राजीव पैसा नहीं देता तो मैं दूंगा, मैंने आपको गारंटी दिया किसी चीज का, तो उस गारंटी का हमें फेयर वैल्यू देखना होता है।
मतलब गारंटी देने का मतलब ये नहीं कि आप, मतलब मैंने ट्रांसफर कर दिया, मैंने बस एक गारंटी दिया है, तो मैं देखूंगा अगर गारंटी का फेयर वैल्यू पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट, तो मैं हंड्रेड परसेंट ही लाइबिलिटी अपना फिर से रिकॉग्नाइज करूंगा, डी रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा। तो ऐसा सिचुएशन में मुझे गारंटी देखना होता है। और यहाँ पर भी एक लाइन लिखा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा कि गारंटी अगर दिया जा रहा है, अगर मैं कोई गारंटी दे रहा हूँ तो फिर भी आपका माना जाएगा कि लाइबिलिटी मैं डी रिकॉग्नाइज कर रहा हूँ माना जाएगा। आपको बस ये समझना है गारंटी, क्योंकि देखिए गारंटी देना एक अलग चीज हो गया। गारंटी तो ऐसे इंश्योरेंस कंपनी भी देती है, देती है ना इंश्योरेंस कंपनी, आप बीमार हो जाओ हम आपको पैसे देंगे, वैसे मैंने गारंटी दे दी तो एक अलग है, उसका एक अलग प्रीमियम टाइप का चीज होता है, अलग चीज हो गया है ना। इंश्योरेंस कंपनी ने कहा आप, आप मर जाओगे हम आपको एक करोड़ रुपया देंगे, गारंटी दे दिया, हम उसे प्रीमियम देते हैं, थोड़ा आज एक करोड़ रुपया देते हैं। तो वैसे गारंटी जो है उसका प्रीमियम, उसका फेयर वैल्यू देखा जाता है। तो यहाँ पर आप समझिए मेरी बातों को कि कभी भी गारंटी से रिलेटेड कोई बात आएगी तो आपको कैसे क्या करना है, पहले आपको अकाउंटिंग समझा देता हूँ। मान लीजिए आपको मुझे एट्टी लाख रुपीज देना है, आपको मुझे कितना देना है, एट्टी लाख रुपीज देना है, और मैंने आपको सिक्सटी फाइव लाख रुपीज तो कैश में पैसे दे दिए और मैंने आपको फाइव लाख तक का हद का गारंटी दे दिया। फाइव लाख का कुछ भी हो सकता था, मैंने फाइव लाख का आपको गारंटी दे दिया। अब आप बोलो कि अच्छा सर एट्टी लाख रुपीस देना था, सिक्सटी फाइव लाख रुपीस पेमेंट कर दिया, फाइव लाख रुपीस का गारंटी दे दिया, मतलब सेवेंटी लाख दिया है और एट्टी लाख आपका टेन लाख आएगा। गलत। हम इस गारंटी का प्रीमियम देखते हैं, आज का डेट का फेयर वैल्यू देखते हैं। मतलब हम ये देखेंगे कि अगर ये गारंटी हम किसी और को देते तो उससे हम आज प्रीमियम कितना लेते हैं। जैसे इंश्योरेंस कंपनी अगर हमें किसी चीज का गारंटी दे रहा है, है ना, जैसे मोबाइल वगैरह चोरी होने पर हमें गारंटी मिलता है ना, वो प्रीमियम हमें देना पड़ता है। तो हम ये देखते हैं कि ये जो मैं आज गारंटी दे रहा हूँ उसका प्रोबेबिलिटी कितना है कि आपका ये एक्सरसाइज होगा, मतलब मुझ मेरा पैसा जा सकता है, उसका मैं फेयर वैल्यू देखते हुए उतना प्रीमियम लेता हूँ। तो मैंने पता किया कि इसका फेयर वैल्यू, ये Ind as 103 में भी हमने समझाया था कि किसी भी प्रकार का कंटिंजेंट कंसिडरेशन होता है तो उसका हम फेयर वैल्यू, कंटिंजेंट कंसिडरेशन भी एक प्रकार का गारंटी है कि फ्यूचर में कुछ कुछ ऐसा वैसा हुआ तो पैसा दिया। तो यहाँ पर भी तो ऐसा है, फ्यूचर में कुछ ऐसा वैसा हुआ मतलब फ्यूचर में थर्ड पार्टी डिफॉल्ट करेगा तभी तो आपको देना है, थोड़ा ना हंड्रेड परसेंट फाइव लाख देना ही है, वो तो थर्ड पार्टी डिफॉल्ट करेगा तो मुझे आपको देना है, नहीं करेगा तो नहीं दूंगा। तो वहां पर थर्ड पार्टी का डिफॉल्ट का क्या प्रोबेबिलिटी है वगैरह वगैरह, वो सारी चीजें देखते हुए हम आज का इस फाइव लाख का फेयर वैल्यू निकालेंगे। हाँ, माइट भी ऐसा हो सकता है कि इस फाइव लाख का फेयर वैल्यू भी फाइव लाख हो, माइट भी ऐसा हो सकता है। तो ये एग्जाम में आपको दिया हुआ रहेगा और बाकी ये रियल लाइफ में आपको जजमेंट करना होता है कि कितना इसका प्रीमियम, कितना इसका फेयर वैल्यू होगा। तो यहाँ पर अब देखिए मैंने लिखा हुआ फेयर वैल्यू कितना थ्री लाख है। तो कहने का मतलब ये है कि देखा जाए तो अगर ये गारंटी मैं किसी और को देता तो मुझे थ्री लाख रुपये मिलते आज, पर मुझे थ्री लाख रुपये क्यों नहीं मिल रहा, क्योंकि मैं आपका लाइबिलिटी डिस्चार्ज कर रहा हूँ। तो देखा जाए तो एट्टी लाख रुपीस में आपका लाइबिलिटी मेरा था ऑब्लिगेशन, इसको मैंने डिस्चार्ज क्या किया by paying cash sixty five lakh rupees, और बाकी थ्री लाख का मैंने आपको गारंटी दिया जिसका मेरा प्रीमियम का नुकसान हो रहा है। यानी देखा जाए तो सिक्सटी एट लाख रुपीस का मेरा नुकसान है और एट्टी लाख रुपीस मैंने लाइबिलिटी डिस्चार्ज किया। तो अल्टीमेटली फायदा कितना हुआ मेरा, ट्वेल्व लाख का मेरा फायदा हो गया। और इसको मैं बैलेंस शीट में अगर आपको समझाऊं तो देखिए बैलेंस शीट में क्या हुआ, मैंने आपको लाइबिलिटी 80 लाख देना था, इसे डी रिकॉग्नाइज कर दिया, ब्रैकेट मतलब लाइबिलिटी को खत्म कर दिया मैंने। कैसे खत्म किया, 65 लाख रुपए पेमेंट किया और गारंटी जो दिया ना इसका आज का फेयर वैल्यू में लाइबिलिटी दिखाऊंगा। हाँ बाद में ये बदल सकता है, बाद में बदलेगा तो उसे हम बदलेंगे, एवरी रिपोर्टिंग पीरियड में रीमेजर करेंगे, जब बदलेगा तो हम बदलेंगे ऐसे, और जो भी डिफरेंस आएगा वो पीएल में जाएगा।
सिंपल सी बात है, गारंटी को हमेशा फेयर वैल्यू में मेजर करोगे। यानी रिपोर्टिंग पीरियड एंड तक मान लीजिए स्टिल आपको पैसे मिलने थर्ड पार्टी से और इसका फेयर वैल्यू फोर लाख रुपीस हो गया, तो वन लाख का लाइबिलिटी बढ़ाएंगे, वन लाख पीएल में चार्ज करेंगे बाद में, पर फिलहाल तो तीन लाख है ना, तो फिलहाल थ्री लाख यानी ओवरऑल आपको दिख रहा है कि ट्वेल्व लाख का आपका फायदा हो रहा है यहाँ पर, तो ट्वेल्व लाख का प्रॉफिट दिखा दोगे यहाँ पर, बात खत्म। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया, ये एग्जाम्पल से आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। और वही बात यहाँ पर थ्योरी में लिखी हुई है, जैसे further in some cases creditor release debtor, अभी खुद पढ़ लीजिएगा, मैं नहीं पढ़ाऊंगा, मैंने आपको एग्जाम्पल से पूरा समझा ही दिया अल्टीमेटली। तो ओवरऑल मैंने आपको है ना पूरा समझा दिया कि डी रिकॉग्निशन हम कैसे फाइनेंशियल लायबिलिटी का करते हैं। इसके रिलेटेड क्वेश्चन ज्यादा ऐसा नहीं है, क्वेश्चन है तो मॉडिफिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है, डेट इज extinguishement accounting का क्वेश्चन है, मॉडिफिकेशन अकाउंटिंग का क्वेश्चन है, और एक स्वैप से रिलेटेड एक कंसेप्ट है उसका क्वेश्चन है। तो उस क्वेश्चन का एक सेपरेट वीडियो आएगा, वो सेपरेट वीडियो आपको मिल जाएगा। चांसेस पूरा है कि ये वीडियो यूट्यूब में नहीं आएगा, ठीक है, एप्लीकेशन में रहेगा, तो आप एप्लीकेशन में चेक कर लीजिएगा। Application Jagati digital education play store में सर्च करोगे मिल जाएगा, हमारे काफ़ी यूट्यूब चैनल में भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आप कितने जनों को कंफ्यूजन रहता है सुन लीजिए अभी आप दो मिनट, फिर आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा। वहां पर आप माई कोर्सेज में, सॉरी स्टोर सेक्शन में जाओगे, स्टोर सेक्शन में जाके फ्री लेक्चर खरीदना नहीं आपको, फ्री लेक्चर के अंदर जाओगे, वहां पर कंटेंट क्लिक करना, अंदर आपको फ्री मिलेगा, अनलॉक मिलेगा, आप वहां पर देख सकते हो। तो यहाँ पर ये टॉपिक एक बस बचा हुआ है, इसका अकाउंटिंग प्रैक्टिकल होना, कुछ थ्योरी ऐसी बात करनी नहीं है, प्रैक्टिकल बातें होगी यहाँ पर, और उससे आपको ये पूरा का पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए, जिसे हम स्ट्रेटेजिक डेट रिस्ट्रक्चरिंग कहते हैं। तो ओवरऑल हमने अभी ओवरऑल मैं ये कह सकता हूं कि मैंने आपको यूनिट फाइव जो है recognition and de recognition of financial assets and financial liability, हम कह सकते हैं हमने पूरा का पूरा कवर अप कर लिया अच्छी तरीके से। एंड जैसे कि पहला फर्स्ट वाला वीडियो था जो रिवीजन का वीडियो था, वहां पर हमने यूनिट वन से यूनिट फोर तक कवर अप किया था, यहाँ पर यूनिट फाइव भी हमारा कवर अप हो चुका है। तो ओवरऑल देखा जाए तो हमारा सब कुछ कवर अप हो गया। मेरे ख्याल से क्या बचा है हमारा, इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट बचा है। कम इच्छा है मेरा वो अब बनाने का, क्योंकि उसमें दो तीन क्वेश्चन आप वो प्रैक्टिस कर लीजिए, हो जाएगा। बाकी अगर आपको इंटरेस्ट है तो थ्री आवर्स का एक लेक्चर यूट्यूब में अपलोडेड है, फुल लेक्चर, जहाँ पर मैंने डिटेल में समझाया। और अभी अगर मैं समझाऊंगा तो देखिए मेरा तो इच्छा करता है थोड़ा डिटेल में जाना, मैं उसे समझाने जाऊंगा लंबा पहुंच जाएगा वो, और वो मैं चाहता नहीं हूँ। आप इंपेयरमेंट ऑफ फाइनेंशियल एसेट्स या तो एग्जाम के लिए जो क्वेश्चन है वो कर लीजिए, बात खत्म होती, इतना इंपॉर्टेंट नहीं लगता मुझे, और या फिर आप वो थ्री आवर्स का देखना चाहते हो देख सकते हो। बाकी अब बच्चा की एक हेज अकाउंटिंग, ये हेज अकाउंटिंग में भी बता रहा हूँ आपको एग्जाम के लिए एक बहुत रेयर रेयर चांस है क्या आएगा। एक ही क्वेश्चन है जो आईसीए ने अभी तक दिया हुआ है कैश फ्लो हेज के रिगार्डिंग, उसका क्वेश्चन ऐसा मैंने सॉल्व करा है, यूट्यूब में उसका वीडियो अपलोडेड है, आप वो देखोगे आपको बेस से सबको समझ में आएगा। मैंने टाइम लिया 45 मिनट समथिंग लिया मैंने, और उसे एकदम खोल के रख दिया, अच्छी तरीके से समझाया मैंने। तो वो अगर आप देख लोगे आपका काम बन जाएगा। हालांकि फिर भी मैं देखूंगा अगर पॉसिबिलिटी हुआ तो एक छोटा सा हेज अकाउंटिंग का वीडियो बना दूंगा, पर मैं श्योर नहीं कहूंगा। और अदरवाइज अब हम कह सकते हैं अगर हम इंपेयरमेंट को छोड़ दें, हेज अकाउंटिंग को छोड़ दें, इंपेयरमेंट का मैंने आपको रास्ता बता दिया, हेज अकाउंटिंग का मैंने क्वेश्चन बता दिया, तो हमने कह सकते हैं कि हमने फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट पूरा कवर अप कर लिया। अब आगे एक और दो बातें आपको बतानी है।
एक जो आपका कंप्रहेंसिव इलस्ट्रेशंस और टेस्ट योर नॉलेज का पूरा वीडियो है, करीबन दो घंटे का है, पूरा अच्छे से सारी इलेवन क्वेश्चन है टोटल, बड़े बड़े क्वेश्चन है, अच्छे से कराया। वो इधर आपको यूट्यूब या एप्लीकेशन में मिल जाएगा, एक दो दिन में ही मिल जाएगा, साथ ही साथ ही अपलोड हो जाएगा, मिल जाएगा आपको। वो एक आपको देख लेना है। और ये एक्सटिंग्विशमेंट का तो आपको मिलेगा, बस ये देख लीजिए, सारे कवर अप हो गया। बाकी आपका फ्री लेक्चर में जाओगे वहाँ पर ऑडियो क्लिप्स तो मिलेगा आपको Financial Instruments का। तो इस तरीके से ओवरऑल हम कह सकते हैं हमने Financial Instruments को अपने हाथों में कर लिया है और इसके जो मार्क्स है वो हमारे हाथों में रहेंगे। बस अच्छी तरीके से पढ़ाई कीजिए। एंड अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाइए यूट्यूब में हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.